चलिए शुरू करते हैं अपने इस सेशन को, इस क्लास को। सबसे पहले नमस्कार सभी को, सभी को नमस्कार। जैसा कि हम सभी लोगों को पता है कि लास्ट ईयर यानी कि 2023 में स्टाफ सिलेक्शन कमीशन SSC ने अपने पैटर्न को चेंज कर दिया। ये पैटर्न हम सभी को पता है, बहुत सारी जानकारी हम पहले ही ले चुके हैं इस बारे में। और हमें ये भी पता चला कि अब प्री और मेंस में जो चेंज या बदलाव हुए हैं उसमें मेंस वाले सेक्शन में एक और बड़ा चेंज हमें देखने को मिल गया। और वो चेंज हमें ये देखने को मिला कि कंप्यूटर को कंपलसरी कर दिया गया है। कंप्यूटर वाले सेक्शन में अगर आप क्वालिफाई क्वालिफाइंग मार्क्स नहीं ला पाते हैं तो दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। ठीक है जी, तो एक इंपॉर्टेंस है कंप्यूटर की आपके मेंस वाले एग्जाम में। बाकी मैं आपको ये भी बता दूं कि ऐसा नहीं है कि प्री में आ, कोई इंपॉर्टेंस नहीं थी कंप्यूटर की पहले या अभी भी। जो प्री वाले पेपर होते हैं उसमें भी जीएस वाले सेक्शन में ना एक दो एक दो क्वेश्चन कंप्यूटर के हमेशा से पूछे ही जाते थे पहले से। और अभी भी है ना एग्जाम जो होता है प्री वाला, उसमें जीएस वाले सेक्शन में एक दो क्वेश्चन कंप्यूटर के हमें जरूर देखने को मिलते हैं। बट जो चेंज या बदलाव हमें सबसे ज़्यादा देखने को मिला वो ये है, मेंस वाले सेक्शन में अलग से कंप्यूटर का एक सेक्शन दे दिया गया है जिसे आपको क्वालिफाई करना ज़रूरी है। ठीक है जी, तो बहुत सारे लोगों ने ये बोला कि सर जो कंप्यूटर ऐड किया गया है मेंस के एग्जाम में उसकी तैयारी हम कैसे करें। बहुत सारे लोग परेशान थे क्योंकि कंप्यूटर पहले से वो लोग नहीं पढ़ रहे थे, है ना। मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश, जीएस सब पढ़ रहे थे, बट कंप्यूटर की अलग से तैयारी नहीं कर रहे थे वो लोग जो SSC की तैयारी करने वाले कैंडिडेट्स हैं। तो अब आपकी जो चिंता है, परेशानी है, वो दूर होने वाली है क्योंकि मैं यतेंद्र निगम आपके लिए लेके आया हूं कंप्यूटर का एक कंप्लीट सोल्यूशन। और इस सोल्यूशन के बाद आपको मैं डेफिनेटली बोल रहा हूं कि आपको कहीं और जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जितना गाइडेंस मैं आप सभी लोगों को दूं, उस गाइडेंस को अगर आप फॉलो कर लेते हैं तो डेफिनेटली आप अपने कंप्यूटर वाले सेक्शन को जरूर क्वालिफाई करेंगे। एक बात और बता दूं मैं आपको कि अगर आपने SSC के नोटिफिकेशन को सही से पढ़ा है तो आपने ये भी पढ़ा होगा कि जब पोस्ट प्रेफरेंसेस भरवाई जाती हैं, जब आप एग्जाम क्लियर करते हैं तो उसके बाद आपको पद यानी पोस्ट की प्रेफरेंसेस डालनी पड़ती है। तो उसमें कई सारी पोस्ट ऐसी हैं जिन पर उन लोगों को प्रेफरेंसेस मिलेगी जिनके कंप्यूटर में मार्क्स ज़्यादा होंगे। अब आप बोलेंगे सर मार्क्स जुड़ेंगे नहीं, मार्क्स जुड़ने नहीं है, बट जैसे जो सेक्शन कंप्यूटर का आपसे पूछा जाएगा ना, उसमें ऐसा थोड़ी है कि सारे के सारे स्टूडेंट्स केवल क्वालिफाइंग मार्क्स ही लेके आएंगे या क्वालिफाइंग क्वेश्चन ही केवल ठीक करेंगे। कुछ लोग पूरे में से पूरे क्वेश्चन भी ठीक कर देंगे। तो टोटल SSC की जितनी भी पोस्टें हैं उनमें कुछ पर्टिकुलर पोस्ट ऐसी हैं जिनके लिए कंप्यूटर के मार्क्स वैल्यू करेंगे। समझ पा रहे हैं? मतलब जिनके कंप्यूटर वाले सेक्शन में मार्क्स ज़्यादा होंगे उनको वो पोस्ट या पद पहले प्रीफर किया जाएगा। तो इस वजह से भी कंप्यूटर एक इंपॉर्टेंस रखता है SSC CGL mains के एग्जाम में। ठीक है, जैसे मैंने बताया प्री के एग्जाम में भी एक दो क्वेश्चन जरूर पूछे जा रहे थे पहले से और आज भी पूछे जा रहे हैं। इसके अलावा सीएचएसएल के एग्जाम की हम बात करते हैं। अभी हम बात कर रहे थे सीजीएल की, अब हम बात कर रहे हैं सीएचएसएल एग्जाम की। तो सीएचएसएल एग्जाम में भी है ना कंप्यूटर को कंपलसरी कर दिया है। यानी जो मोटा मोटा जो सबसे बड़ा चेंज या बदलाव हमें देखने को मिला वो यही था कि कंप्यूटर को एक अलग से सेक्शन बनाकर ऐड कर दिया गया है। ठीक है, ये हम सभी लोगों को अभी तक पता चल गया है।
तो मैं डेफिनेटली आप सभी लोगों को बोल रहा हूं कि आपको कंप्यूटर के लिए अब कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मैं आपको प्रॉपर तरीके से क्लासेस प्रोवाइड कराऊंगा, जिसको देखने के बाद आप कंप्यूटर में क्वालिफाइंग जो मार्क्स लाने वो तो लाएंगे ही लाएंगे, आप फुल में से फुल मार्क्स भी ले आओगे। ठीक है जी। दूसरी बात यह है कि मैं जो आपको कंटेंट प्रोवाइड कराऊंगा उसमें क्लासेस होंगी और उसमें MCQs, multiple choice questions, practice, ये सब प्रोवाइड कराऊंगा आपको, कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको। सही है। और इसीलिए आज के सेशन में मैं आपके सामने लेके आया हूं ssc में जो लास्ट ईयर 2023 में अलग से सेक्शन बनाकर कंप्यूटर पूछा गया, उन सारे शिफ्ट के क्वेश्चंस को एक ही क्लास में, एक ही सेशन में मैं आपको समझाऊंगा, जिससे आपको एटलीस्ट ये तो आइडिया लग ही जाए कि जब हम पेपर देने जाएंगे ssc का, चाहे वो सीजीएल का एग्जाम हो, चाहे वो सीएचएसएल का एग्जाम हो, हमें उस एग्जाम में किस लेवल के, किस इस, आ, स्तर के क्वेश्चन हमें वहां पर देखने को मिलेंगे। देखो एक एक नॉर्मल सी बात मैं आपको बताता हूँ कि देखो थोड़ा बहुत कंप्यूटर है ना सबको पता होता है, थोड़ा बहुत बेसिक कंप्यूटर की नॉलेज है ना सभी व्यक्ति को होती है, सभी कैंडिडेट्स को होती है ना, बट उस बेसिक कंप्यूटर में भी जो बेसिक पॉइंट्स हैं क्या वो आपको पता है? और उसी से ही अगर क्वेश्चन पूछा जा रहा हो तो शायद आप वहां पर आंसर न कर पाएं, क्योंकि वो बेसिक्स आपको क्लियर नहीं है या उसके बारे में जानकारी नहीं है। इसका एक सिंपल सा उदाहरण मैं आपको बताता हूं कि अगर आप समझना इस बात को, अगर आप है ना प्रॉपर हिंदी भाषी व्यक्ति हैं या अपनी अपनी कोई रीजनल लैंग्वेज को आप जानते हैं, उसी को बोलते हैं, पढ़ते हैं, सुनते हैं, इसी के साथ साथ अगर आपको कोई दूसरी भाषा समझाना शुरू कर दिया जाए, पढ़ाना शुरू कर दिया जाए, जैसे आपको अंग्रेजी सिखाई जाए और आपको अंग्रेजी का एबीसीडी भी नहीं पता, आपको केवल अपनी रीजनल लैंग्वेज पता है, तो आपको अंग्रेजी यानी इंग्लिश की एबीसीडी भी क्या लगेगी, टफ लगेगी। जबकि किसी इंग्लिश जानने वाले व्यक्ति से अगर कहा जाए कि एबीसीडी क्या होता है तो वो तो यही बोलेगा बहुत बेसिक चीज है, इसमें क्या पूछ रहे हो। तो किसी व्यक्ति के लिए एक कोई सब्जेक्ट जो उसने नहीं पढ़ा पहले से, उसका बेसिक भी क्लियर नहीं है ना, तो वो भी टफ लगने लगता है। जैसे लास्ट ईयर जब पेपर हुआ ssc का, तो जो क्वेश्चन पूछे गए ना, वो क्वेश्चन बहुत टफ लेवल के नहीं थे, ऐसे नहीं थे कि बीटेक लेवल का क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, वो क्वेश्चन बहुत सिंपल से बेसिक फंडामेंटल के क्वेश्चन थे, बट जिसको फंडामेंटल क्लियर नहीं है उसको दिक्कत हुई और उन्हें लगा कि कंप्यूटर बहुत टफ पूछा गया है। तो इसी समस्या का समाधान आपको कहाँ मिलेगा, यहां मिलेगा। ठीक है जी, अब आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। मैं यतेंद्र निगम आपको कंप्यूटर की तैयारी कराऊंगा, आप मेरे साथ बने रहिए, आप मेरे गाइडेंस को फॉलो कीजिए और देखिए कंप्यूटर वाला सेक्शन क्वालिफाई भी होगा और आप उसमें फुल में से फुल मार्क्स भी लेकर आएंगे। ठीक है जी, इस सेशन का सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन में बोल रहा है कि ए या N is an organisation that connects its subscribers computer using modem to the internet. Hindi में कहा जाएगा ए या एन, इसका मतलब एक या एक से ज्यादा भी हो सकता है। एक ऐसा संगठन है जो अपने ग्राहकों के कंप्यूटर को मॉडेम का उपयोग करके इंटरनेट से जोड़ता है। ऑप्शन में लिखा हुआ है uniform resource locator, web browser, web server और इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर।
पहले तो मैं आपको इस क्वेश्चन को ईजी करके समझा दूं, आसान करके समझा दूं, ताकि आपको समझ में आए कि ये क्या पूछना चाह रहा है। क्वेश्चन की भाषा में लिखा हुआ है कि एक ऑर्गेनाइजेशन का नाम बताइए जो कि है ना सब्सक्राइबर्स के कंप्यूटर को इंटरनेट से कनेक्ट करता है, जिसमें मॉडेम का इस्तेमाल होता है। अब इसका मीनिंग क्या है, देखो ये सब्सक्राइबर शब्द है ना, बेसिकली हम और आप जैसे लोगों को ही कहा जा रहा होता है जिन्हें इंटरनेट की सर्विस मिलती है, ठीक है जी। और मॉडेम क्या होता है? मॉडेम बेसिकली एक नेटवर्किंग डिवाइस है जिसका इस्तेमाल किया जाता है इंटरनेट चलाने के लिए। बट मॉडेम का यूज पता है कब करते थे या कब किया जाता है? जब आप किसी टेलीफोन लाइन से इंटरनेट कनेक्ट करना चाहते हैं। जैसे आपको याद होगा कि पहले है ना पुराने समय में, अब तो खैर जनरली यूज़ नहीं होता, पहले पुराने समय में एक इंटरनेट कनेक्शन चलता था जिसे डीएसएल ब्रॉडबैंड कहते थे, digital subscriber line broadband internet connection. उसमें हमारे टेलीफोन ऑपरेटर से ही हमें इंटरनेट की सर्विस मिल जाती थी। जैसे सपोज that कि बीएसएनएल कंपनी का हमारे घर में एक लैंडलाइन फोन लगा हुआ है, ठीक। अब बीएसएनएल वालों का एक फ़ोन आया कि सर आपके घर टेलीफोन कनेक्शन तो है ही, आप इंटरनेट कनेक्शन भी लेंगे? हमने कहा ले लेंगे भाई। तो फिर है ना उसने एक एक बात बोली हमसे कि हम एक छोटा सा चेंज या बदलाव करेंगे और फिर आपके घर में ना इंटरनेट कनेक्शन चल जाएगा। तो वो हमारे घर में ना एक मॉडेम नाम की डिवाइस लगा के गए जिसको डीएसएल मॉडेम कहा जाता है, डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन मॉडेम। और एक है ना व्हाइट कलर की डिब्बी भी लगा के गए थे जिसे स्प्लिटर कहा जाता है। तो बेसिकली उस स्प्लिटर नाम की डिब्बी या बॉक्स है ना, जो वायर या तार के अंदर सिग्नल आ रहे होते हैं टेलीफोन के और इंटरनेट दोनों के, उन सिग्नल को अलग अलग कर दिया जाता है, इसलिए इसको स्प्लिटर कहते हैं। तो एक स्प्लिटर से वायर को टेलीफोन में लगा देते थे और एक वायर यानी तार को स्प्लिटर के थ्रू मॉडेम में लगाया जाता था, फिर मॉडेम से पीसी में लगाते थे। तो इस तरीके से है ना मॉडेम के थ्रू इंटरनेट कनेक्शन यूज किया जाता था। अब आ जाते हैं क्वेश्चन पर एक बार फिर से लौटकर, जिसमें केवल ये पूछा गया है कि एक ऐसा संगठन जो अपने ग्राहकों के कंप्यूटर को मॉडेम का उपयोग करके इंटरनेट से जोड़ता है। तो देखो यहाँ पर सिंपल सी बात चल रही है कि एक ऐसे संगठन, एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन, एक ऐसी कंपनी का नाम बताओ, ये मतलब उनको किस नाम से जाना जाता है जो आपको इंटरनेट की सुविधा दे रही है, इंटरनेट की सर्विस प्रोवाइड करा रही है। तो बेटा इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा दैट इज ऑप्शन डी. समझ आ गया सभी को? इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर इसे कहा जाता है। एक सिंपल भाषा में अगर समझना है तो फिर से समझ लो कि जो कंपनी आपको इंटरनेट की सर्विस प्रोवाइड कर दे, चाहे वो कोई भी कंपनी हो, चाहे वो आपकी टेलीफोन कंपनी हो, चाहे कोई नॉर्मल कंपनी जो इंटरनेट की सर्विस दे रही हो, वो सभी कंपनियों को आईएसपी कहा जाता है, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर कहा जाता है। ठीक है जी, चलिए तो ये बात समझ में आ गई ना कि एक ऑर्गेनाइजेशन का नाम जो आपको इंटरनेट की सर्विस प्रोवाइड कर रही है तो उसको हम आईएसपी यानी कि इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर कह देते हैं। एक बात और मैं यहाँ पर आपको क्लियर कर देना चाहूंगा कि अगर आज के समय, समझना इस बात को कि अगर आज के समय मॉडेम का इस्तेमाल नहीं हो रहा, आप राउटर जैसे डिवाइस का इस्तेमाल कर रहे हैं इंटरनेट चलाने के लिए, तो भी जो आपकी कंपनी है जो इंटरनेट की सर्विस दे रही है उसको आईएसपी ही कहेंगे, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर।
चूंकि यहाँ पर मॉडेम के थ्रू है ना क्वेश्चन बनाने की कोशिश की गई है, तो उस समय भी या उस केस में भी है ना जो कंपनी आपको इंटरनेट सर्विस देगी उसको भी आईएसपी कहेंगे, और आज के समय जो भी कंपनी आपको इंटरनेट की सर्विस दे रही होती है तो उनको भी आईएसपी ही कहा जाता है। ठीक है बेटा, चलिए अगले क्वेश्चन पे आइए। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोल रहा है कि which of the following is an example of GUI based user agent in email. Hindi में कहा जाएगा निम्नलिखित में से कौन सा ईमेल में एक जीयूआई आधारित उपयोगकर्ता एजेंट का उदाहरण है। ऑप्शन दिए हुए हैं एल्म, मेल, देवदार यानी पाइन। वैसे देवदार शब्द नहीं होगा यहाँ पर क्योंकि इंग्लिश में पाइन शब्द है ना, उसका हिंदी में हिंदी ट्रांसलेशन देवदार लिख दिया गया है जो कि नहीं होना चाहिए था, वो टाइपिंग में हो गया होगा। इंग्लिश वाले शब्दों को देख लीजिए, एल्म, मेल, पाइन और नेटस्केप, ये चार ऑप्शन दे रखे हैं। अब पहली बात तो ये समझिए कि ये ईमेल वाले आ, मतलब ईमेल का जो पूरा कॉन्सेप्ट होता है वहां से ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। ठीक है जी, पहले आंसर बता देता हूं फिर इसका एक्सप्लेनेशन बताऊंगा मैं आपको। इस क्वेश्चन का सही आंसर है बेटा ऑप्शन डी यानी कि नेटस्केप। अब ये होता क्या है, देखो नेटस्केप है ना बेसिकली एक सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट कह सकते हैं जो आपको परमिशन देता है कि आप इंटरनेट के थ्रू ईमेल वगैरह भेज सकते हो और उस ईमेल भेजने के टाइम पर है ना आप कीबोर्ड और माउस जैसी डिवाइसेस का इस्तेमाल कर सकें। समझ में आ रहे हैं? मतलब अगर आप किसी को ईमेल भेजना चाहते हैं, इलेक्ट्रॉनिक मेल जिसे कहा जाता है, इलेक्ट्रॉनिक पत्राचार जिन्हें कहा जाता है, वो अगर आप भेजना चाहते हैं तो उस केस में आप कीबोर्ड और माउस जैसी डिवाइसेस का इस्तेमाल कर पाएं। भाई कीबोर्ड का इस्तेमाल इसलिए करेंगे ताकि टाइपिंग हो पाए, ईमेल मैसेज टाइप कर पाएं, और माउस का इस्तेमाल हम जनरली टैब पर या किसी टूल पर क्लिक करने के लिए कर लेते हैं, है ना। तो माउस और कीबोर्ड जैसी डिवाइसेस को अलाउ करने के लिए एक सॉफ्टवेयर पैकेज बनाया जाता है, है ना, और उसी सॉफ्टवेयर पैकेज को यहाँ पर बेसिकली नेटस्केप के नाम से बोला जा रहा है, जिसको हम यहाँ पर जीयूआई बेस्ड यूजर एजेंट भी कह सकते हैं। समझ में आ रहे हैं? ये शब्द लिखा है ना जीयूआई आधारित उपयोगकर्ता एजेंट, तो इसका सिंपल सा मीनिंग यही है कि आप है ना अपने सामने, अच्छा जीयूआई का फुल फॉर्म भी मैं आपको बता देता हूँ, इसका फुल फॉर्म होता है ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। इसका सिंपल सा मीनिंग ये है, इसका सिंपल सा मीनिंग ये है कि आपको जो चीजें दिखाई जा रही हैं वो ग्राफिक्स के रूप में होंगी, चित्रों के रूप में होंगी, और जहां चित्रों के रूप में, ग्राफिक्स के रूप में आपको चीजें दिखाई जाएंगी वहां पर आप कीबोर्ड, माउस जैसी डिवाइसेस का इस्तेमाल तो करेंगे करेंगे। चलो कीबोर्ड का एक बार को नहीं मानते कि है ना किसी ग्राफिक्स को देखने या यूज करने के लिए कीबोर्ड का यूज किया जा रहा है, माउस का इस्तेमाल तो करते ही है ना। जब चीजें मुझे कंप्यूटर स्क्रीन पर ग्राफिक्स के रूप में, चित्रों के रूप में दिखाई देंगे तो मैं माउस से क्लिक क्लिक करके उन पर काम कर लूंगा। समझ पा रहे हैं? तो सिंपल सा मीनिंग यहाँ पर ये इस क्वेश्चन में पूछा गया कि ईमेल में जीयूआई आधारित उपयोगकर्ता एजेंट का उदाहरण क्या है, तो आंसर है नेटस्केप। इस बात को ध्यान रखना, नेटस्केप एक बेसिकली सॉफ्टवेयर पैकेज है जो हमें अलाउ करता है कि हम कीबोर्ड और माउस जैसी डिवाइसेस का इस्तेमाल करके ईमेल मैसेज लिख पाएं, किसी को भेज पाएं। ठीक है बेटा, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है कि इन एम एस ऑफिस 365, पहले तो बेटा मैं आपको ये बता दूं कि M S office 365 M S office का लेटेस्ट वर्जन है और ज़्यादातर एग्जाम जितने भी हो रहे हैं उसमें माइक्रोसॉफ्ट 365 या एम एस ऑफिस 365 वाले वर्जन से ही, संस्करण से ही क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ठीक है। तो लेटेस्ट वाले एम एस ऑफिस को हमेशा पढ़ना चाहिए। ये कह रहा है कि M S office 365 the page setup dialog box, ये क्या लिखा है? Page setup dialog box can be found under the which of the following tab. M S office 365 में पेज सेटअप डायलॉग बॉक्स निम्नलिखित में से किस टैब के अंतर्गत पाया जाता है? होम के अंदर, ड्रॉ के अंदर, लेआउट के अंदर या इंसर्ट के अंदर? पहली बात तो ये आती है कि जब हम एम एस वर्ड एप्लीकेशन में काम करते हैं तो हमें है ना एम एस वर्ड एप्लीकेशन में एक बार दिखाई देता है, एक हमें पट्टी दिखाई देती है ऐसे सीधी सी, और उस पट्टी को बेसिकली मेन्यू बार कहा जाता है। और उस मेन्यू बार पर जितने भी शब्द लिखे हुए होते हैं उनको मेन्यू कह दीजिए या टैब कह दीजिए, ठीक है ना। और उन्हीं मेन्यू या टैब के अंदर बेसिकली कमांड्स या टूल्स होते हैं। जितने भी टूल्स या कमांड आप यूज करते हैं एम एस वर्ड में काम करने के लिए, है ना, या एम एस ऑफिस में काम करने के लिए, वो सब है ना टूल्स या कमांड्स है ना किसी ना किसी मेन्यू या टैब के अंदर दिए होते हैं। समझ में आ रही है बात? ठीक है। अब देखो यहां पर जैसे एम एस ऑफिस लिखा है ना, इस एम एस ऑफिस की जगह बेसिकली आप एम एस वर्ड भी लिख सकते हो। ऐसा क्यों? क्योंकि बेसिकली एम एस ऑफिस तो पूरा एक सॉफ्टवेयर पैकेज है जिसके अंदर वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट तीनों चीजें मिलती हैं और भी एप्लीकेशन मिलती हैं। बट यहाँ जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है ना, इसमें एम एस वर्ड शब्द होना चाहिए। हो सकता है बाई मिस्टेक हो गया हो, इस ऑफिस की जगह ना वर्ड शब्द होना चाहिए कि एम एस वर्ड 365 में पेज सेटअप डायलॉग बॉक्स निम्नलिखित में से किस टैब के अंतर्गत पाया जाता है। तो देखिए मैं अब आपको बताता हूँ। देखो जब आप एम एस वर्ड में मेन्यू बार को देखेंगे तो वहां पर आपको कौन कौन से टैब दिखाई देंगे। सबसे पहला टैब दिखता है फाइल के नाम से, इसके बाद होता है बेटा होम के नाम से, इसके बाद होता है इंसर्ट के नाम से, इसके बाद होता है ड्रॉ के नाम से, ड्रॉ के बाद आता है बेटा डिजाइन, डिजाइन के बाद आता है, मैं आगे जगह नहीं है तो यहाँ लिख दे रहा हूँ, that is layout. ठीक है, लेआउट को है ना जो पुराने वर्जन हुआ करते थे, पुराने संस्करण, उनमें पेज लेआउट के नाम से आ, बोला जाता था, लिखा हुआ आता था। अभी लेआउट आता है केवल। लेआउट के बाद है ना आपको यहाँ पर मिल जाएगा बेटा रेफरेंसेस, रेफरेंसेस के बाद मिलेगा आपको बेटा मेलिंग, मेलिंग्स के बाद मिलेगा रिव्यू, रिव्यू के बाद मिलता है बेटा व्यू, और व्यू के बाद मिलता है बेटा हेल्प। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा कि सर ये सारे शब्द जो आपने लिखे हैं, file, home, insert, draw, design, layout, references, mailings, review, व्यू और हेल्प, इन सभी को ही मेन्यू या टैब कहा जाता है? तो आंसर है जी हाँ, इन्हीं को मेन्यू या टैब कहा जाता है मेन्यू बार में, मेन्यू बार नाम की जो पट्टी आती है उसमें। और इन्हीं सारे मेन्यू किसी पर भी क्लिक कर दो आप, इसके अंदर है ना टूल्स या कमांड्स होते हैं, जो इस मेन्यू बार के नीचे एक मोटी सी पट्टी भी आती है जिसे रिबन कहते हैं, वहां पर दिखाई देते हैं। या फिर सिंपल सी भाषा में ये कह दो कि किसी भी मेन्यू या टैब पर आप क्लिक करोगे तो इनके कमांड्स या टूल इन्हीं के नीचे एक मोटी सी पट्टी होती है रिबन, वहां पर दिखाई देते हैं। समझ में आ गया? ये याद करना जरूरी है, वरना फिर क्वेश्चन के आंसर नहीं दे पाएंगे। ठीक है, तो देखिए क्वेश्चन में ये कह रहा है कि पेज सेटअप ये चीज है ना, ये ये टूल आपको कहाँ मिलेगा? तो इसका सही आंसर है बेटा लेआउट में। क्या लेआउट नाम का हमारा कोई मेन्यू या टैब है? हाँ ये रहा। ठीक है जी, तो इसका सही आंसर हो जाएगा that is layout. अब देखो मैं आपको एक बात और बता दूं कि जब आप लेआउट वाले मेन्यू या टैब में जाओगे ना, तो जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो उसी के अंदर आपको ना पेज सेटअप नाम का एक टूल मिलता है। अब उस पेज सेटअप नाम के टूल पर जैसे क्लिक करोगे ना तो आपके सामने एक छोटी सी विंडो खुल के आती है और उस छोटी सी विंडो को डायलॉग बॉक्स के नाम से बोल दिया जाता है। ये बात आप नॉलेज के लिए याद रख लीजिएगा कि M S Word, Excel, PowerPoint में बहुत बार बहुत जगह पर ये डायलॉग बॉक्स शब्द का इस्तेमाल किया जाता है और इसका सिंपल सा मीनिंग होता है कि एक ऐसी छोटी सी विंडो जिसको फुल स्क्रीन पर ना किया जा सके उसी को डायलॉग बॉक्स बोलते हैं। जैसे उदाहरण के लिए अगर आप किसी फाइल को डिलीट करते हैं तो डिलीट करते समय एक मैसेज आता है ना कि do you want to delete this file, yes और नो। तो वो जो छोटी सी विंडो जिसमें एक मैसेज लिखा हुआ आता है कि do you want to delete this file, yes और no, that is also the dialog box. इस तरीके के कई सारे डायलॉग बॉक्स है ना MS Word, Excel, PowerPoint में हमें देखने को मिलेंगे। बस पहचान इसकी ये है कि कोई भी डायलॉग बॉक्स है ना उसको फुल स्क्रीन पर, यानी कंप्यूटर की जो पूरी स्क्रीन है, मॉनिटर स्क्रीन है, उस पर आप फुल स्क्रीन नहीं कर सकते। ये छोटी छोटी विंडो को ही डायलॉग बॉक्स कहा जाता है। तो बताओ बेटा ये बात समझ में आ गई या नहीं? ठीक है, तो correct answer of this question is layout. अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। ये कह रहा है कि when the sender and receiver of an email are on the same system we need only, यहां पर है ना एक छोटा सा पॉइंट हम जोड़ लेंगे, वी नीड ओनली या वी नीड यूजर एजेंट, ये और जोड़ लीजिए, यूजर एजेंट शब्द यहां पर और आप ऐड कर लीजिए। अब इसका मीनिंग क्या है मैं समझाता हूं, पहले हिंदी में पढ़ते हैं। ये कह रहा है जब किसी ईमेल का प्रेषक और प्राप्तकर्ता एक ही सिस्टम पर होते हैं तो हमें केवल इसकी आवश्यकता होती है, हमें इसकी आवश्यकता होती है, किसकी आवश्यकता होती है? तो बेसिकली यूजर एजेंट की यहाँ पर बात चल रही है। और यूजर एजेंट में भी कितने यूजर एजेंट की आवश्यकता होती है, दो, तीन, चार या छह। तो पहले समझेंगे इस क्वेश्चन का मीनिंग क्या है। देखो भाई, एक्चुअली है ना, जब हम किसी को ईमेल वगैरह करते हैं ना तो इसके दो कंडीशन हो सकती हैं। एक कंडीशन तो ये हो सकती है कि ईमेल मैसेज भेजा जाएगा और रिसीव किया जाएगा, वो एक ही कंप्यूटर हो सकता है। इस बात को आप ऐसा समझिए कि ये कोई कंप्यूटर सिस्टम है, इसी ईमेल इसी सिस्टम से यानी इसी कंप्यूटर से ईमेल मैसेज है ना भेजा जा रहा है, ऐसे बना लो, इसी से भेजा जाएगा और इसी कंप्यूटर में प्राप्त भी होगा।
ऐसा भी हो सकता है। और दूसरी कंडीशन, पहली कंडीशन, और दूसरी कंडीशन बेटा ये होती है ईमेल मैसेज के केस में, जब आप किसी को ईमेल वगैरह करते हैं, कि ये दो अलग अलग सिस्टम हो सकते हैं। एक तो नॉर्मल जो हमारा कंप्यूटर जिससे हम ईमेल मैसेज किसी को भेज रहे हैं, और दूसरा ये सर्वर कंप्यूटर होता है। ठीक है जी, सर्वर क्या होता है? सर्वर एक ऐसा कंप्यूटर है जो अपने से जुड़े हुए कंप्यूटर्स को सर्विस प्रदान करता है, डेटा प्रदान करता है, डेटा प्रोवाइड करता है। तो ये मान लीजिए हमारा कोई पीसी है यानी कि कंप्यूटर, तो अगर मैं यहाँ से ईमेल मैसेज भेज रहा हूँ तो वो चली जाएगी सर्वर पे, ठीक है, और इस सर्वर से किसी दूसरे कंप्यूटर पर या इसी सेम कंप्यूटर पर ईमेल मैसेज को प्राप्त भी किया जा सकता है। समझ पा रहे हैं? मान लो अगर आपने किसी व्यक्ति को ईमेल मैसेज भेजा, ठीक है, तो वो ईमेल मैसेज है ना उस व्यक्ति के कंप्यूटर पे नहीं जाता जिसको आपने भेजा है, वो जाता है पहले सर्वर पे। जैसे कि मान लो जीमेल आपने नाम सुना होगा, गूगल मेल, गूगल कंपनी का अपना मैसेजिंग सिस्टम, और उस मैसेजिंग सिस्टम के द्वारा ही आप या मैसेजिंग सिस्टम का यूज़ करके ही आप है ना अपने चिर परिचित जानने वाले व्यक्तियों को ईमेल मैसेज भेज सकते हैं। तो ऐसे मान लीजिए कि ये तो है आपका कंप्यूटर, ठीक है, और ये है मान लीजिए आपका कोई दोस्त, उसका कंप्यूटर। तो आप है ना अपने दोस्त के कंप्यूटर पर सीधे ईमेल मैसेज नहीं भेजते हैं, आपका जो ईमेल मैसेज है वो जाएगा पहले सर्वर कंप्यूटर पे, किसके? जीमेल के, यानी गूगल मेल। और फिर आपका जो दोस्त है उसने भी अपना है ना एक अकाउंट क्रिएट कर रखा होगा जीमेल पे, तो उस वो अपने अकाउंट को ओपन करेगा और वो अकाउंट कहाँ पर होगा? सर्वर कंप्यूटर पे, और सर्वर कंप्यूटर से वो ईमेल आईडी, ईमेल मैसेज को प्राप्त कर सकता है। आप समझ पा रहे हैं? मतलब दो कंडीशन हो सकती है ईमेल को भेजने की और प्राप्त करने की। एक तो कंडीशन है जब सेंडर और रिसीवर दोनों एक ही कंप्यूटर हो, या फिर सेंडर और रिसीवर अलग अलग कंप्यूटर हो। ये बात समझ में आ गई? अब आ जाते हैं क्वेश्चन पर। देखो यहाँ क्या लिखा है, जब सेंडर और रिसीवर ईमेल के केस में एक ही सिस्टम पर हो, यानी सेम सिस्टम पर हो, तब हमें कितने यूजर एजेंट की आवश्यकता पड़ती है। तो बेटा ये ध्यान रखना, इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, यानी कि टू। इसमें हमें दो यूजर एजेंट की आवश्यकता पड़ती है। अभी थोड़ी देर पहले ही है ना हमने एक क्वेश्चन करा था और उसमें भी यूजर एजेंट शब्द का इस्तेमाल किया गया था। तो वहां बस इतना समझ लीजिए कि यूजर है ना जब किसी को ईमेल करता है तो उसको किन किन डिवाइसेस की आवश्यकता पड़ सकती है, किन किन चीज़ों की आवश्यकता पड़ सकती है, तो उनको जनरली यूजर एजेंट के नाम से बोल दिया जाता है। समझ में आ गया सभी को? क्लियर है? ठीक। बट अगर मान लीजिए ये वाली कंडीशन हो तो अगर ये क्वेश्चन ना पूछकर ये वाला क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि ईमेल भेजने के समय पर आ, सेंडर और रिसीवर अलग अलग कंप्यूटर्स हैं, तब कितने यूजर एजेंट की आवश्यकता पड़ती है। यूजर एजेंट को मैं फिर से बता दूं कि वो डिवाइसेस या वो चीजें जो ईमेल मैसेज को भेजने और प्राप्त करने में इस्तेमाल में लाई जा रही हो, उनको यूजर एजेंट कहते हैं। समझ पा रहे हैं?
जैसे उदाहरण के लिए है ना, मैं कीबोर्ड माउस जैसी डिवाइसेस का इस्तेमाल अगर ईमेल भेजने के समय पर कर रहा हूँ तो वो भी एक यूजर एजेंट ही कहलाएंगे, ठीक है। अब यहाँ तो हमें हमें पता चल गया कि अगर एक ही कंप्यूटर है और एक ही कंप्यूटर के अंदर सेंडर और रिसीवर दोनों सेम है तो दो यूजर एजेंट की आवश्यकता पड़ेगी बस। बट अगर ये दोनों अलग अलग होते हैं तब हमें ना दो यूजर एजेंट की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है, और दो एमटीए की आवश्यकता पड़ेगी। ये क्या होता है, इसे मेल ट्रांसफर एजेंट कहा जाता है। अगर सेंडर और रिसीवर दोनों अलग अलग कंप्यूटर हैं तो बेटा ध्यान रखना, क्वेश्चन दोबारा पूछ लिया जाए किसी एग्जाम में, किसी शिफ्ट में, तो ध्यान रखना दो यूजर एजेंट और दो एमटीए जिसको मेल ट्रांसफर एजेंट कहा जाता है, इनकी आवश्यकता पड़ती है। समझ पा रहे हैं? देखिए आपको लग रहा होगा कि ये थोड़े से डिफिकल्ट टाइप के क्वेश्चन है, बट ऐसा नहीं है। जब आप ईमेल मैसेज, ईमेल के कॉन्सेप्ट को ना प्रॉपर तरीके से पढ़ेंगे, क्लासेस में ना इनके बारे में सुनेंगे ना, तो आपको ये सारी बातें क्लियर होती चली जाती हैं। आप एक बार है ना सिलसिलेवार तरीके से इस ईमेल के कॉन्सेप्ट को ना इंटरनेट वाले चैप्टर में पढ़ के देखिए, आपको पूरी सारी बातें क्लियर हो जाएंगी। Is that clear और नॉट? ठीक है, आंसर हमारा आ गया। अब जाएंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये क्या बोल रहे हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव में बोल रहा है कि in file explorer of Windows 11 which of the following tab include the hidden item option. Windows 11 के फाइल एक्सप्लोरर में निम्नलिखित में से किस टैब में छुपे हुए आइटम का विकल्प शामिल होता है या शामिल है? होम में, फाइल, व्यू या शेयर में? ये आपके ऑप्शंस हैं। अब पहली बात तो यहाँ ये आती है कि ये फाइल एक्सप्लोरर क्या चीज होती है। देखो, जब आप अपने कंप्यूटर को ओपन करते हैं ना और उस कंप्यूटर में विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम डला हुआ है, तो आपकी जितने भी फाइल, फोल्डर, ड्राइव, ये सारी चीजें अगर एक ही स्क्रीन पर दिखाई दी जा रही हैं तो उसी को हम फाइल एक्सप्लोरर के नाम से बोल देते हैं। बट ये फाइल एक्सप्लोरर शब्द का इस्तेमाल है ना किया जाता है विंडोज 11 वाले ऑपरेटिंग सिस्टम में। ये बात हम सभी को पता है कि विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम का जो लेटेस्ट वर्जन या संस्करण है वो विंडोज 11 के नाम से है। तो विंडोज 11 में इसको फाइल एक्सप्लोरर कह देते हैं, जबकि इससे पहले पुराने वाले जो वर्जन थे विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम के, उनमें इसे विंडोज एक्सप्लोरर कह दिया जाता था। ठीक है जी, तो फिर से सुन लीजिए, फाइल एक्सप्लोरर या विंडोज एक्सप्लोरर बेसिकली वो विंडो होती है जिसके अंदर सारी फाइल, फोल्डर, ड्राइव्स, ये सारी चीजें आपको देखने को मिलेंगी। आपके कंप्यूटर में कौन कौन सी फाइलें हैं, फोल्डर हैं, ड्राइव कितनी है, सी डी ई एफ, ये सब एक ही स्क्रीन पर आ जाते हैं, उसी को फाइल एक्सप्लोरर कह दिया जाता है। तो अब क्वेश्चन में ये कह रहा है कि विंडोज 11 के फाइल एक्सप्लोरर में निम्नलिखित में से किस टैब में छिपे हुए आइटम विकल्प होते हैं। तो पहली बात तो ये नहीं पता होनी चाहिए हमें, बताओ कि कौन कौन से है ना टैब होते हैं? बिल्कुल पता होना चाहिए। तो बेटा पहले तो ये लिख लो, देखो एक होम नाम का टैब होता है, एक व्यू नाम का टैब होगा, इसके बाद फाइल हो गया और एक डिटेल्स के नाम से भी टैब होता है, ये भी मिल जाएगा आपको। तो होम, व्यू, फाइल, डिटेल्स, ये सारे टैब है ना आपको देखने को मिलेंगे फाइल एक्सप्लोरर में, जिसमें जो हिडन फाइलें हैं हमारी, है ना, हिडन फाइलों का मतलब होता है छुपी हुई फाइलें। ऐसा हो सकता है कि हमने अपने कंप्यूटर में कुछ फाइलों को छुपा रखा हो, है ना, जो हम किसी से के साथ शेयर नहीं करना चाहते, किसी को दिखाना नहीं चाहते, हम नहीं चाहते कि हमारे अलावा जैसे कोई व्यक्ति हमारे कंप्यूटर को ओपन करे उसे ये फाइलें दिखें, तो हम उन्हें हाइड कर सकते हैं, हिडन कर सकते हैं, छुपा सकते हैं। तो इसके लिए आपको जाना पड़ेगा बेटा व्यू वाले टैब के अंदर, ठीक है जी। तो व्यू वाले टैब में जैसे ही आप जाएंगे ना तो आपको वहां पर हिडन फाइल का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। ये यहाँ पर है ना फिल्टर है बेटा, इसको चेंज कर लेना। ये तो हो गया होम, ये व्यू हो गया, ये फिल्टर है, फाइल नहीं है, फिल्टर है ये, और इसके बाद डिटेल्स, ठीक है जी। तो option C is the right answer. आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़ते हैं। कह रहा है what is the primary purpose of RAM, what is the primary purpose of RAM. RAM यानी कि random access memory in the computer. Computer में रैम यानी रैंडम एक्सेस मेमोरी का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? ऑप्शन को पढ़ने से पहले कुछ बातें मैं आपको बता दूं कि रैंडम एक्सेस मेमोरी रैम हमारे कंप्यूटर की मुख्य मेमोरी होती है। इसका होना बेहद ज़रूरी है क्योंकि यही वो मेमोरी है जो हमारे कंप्यूटर के दिमाग यानी कि सीपीयू को डाटा प्रोवाइड कराती है। तो सीपीयू के थ्रू ही तो कंप्यूटर में सारे काम होंगे। सीपीयू यानी कंप्यूटर का दिमाग नहीं तो फिर कुछ भी नहीं। और उसी सीपीयू को, उसी कंप्यूटर के दिमाग को डाटा देने वाली जो मेमोरी है उसे रैम यानी रैंडम एक्सेस मेमोरी के नाम से बोला जाता है, ठीक है जी। अब ऑप्शन पढ़ते हैं। ए ऑप्शन पे कह रहा है कि storing the permanent data in file, तो बेटा ये तो बिल्कुल ही गलत हो जाएगा, है ना, क्योंकि क्वेश्चन में पूछा ना what is the primary purpose of RAM, तो क्या रैम के अंदर डाटा और फाइलों को परमानेंट तरीके से स्टोर किया जाता है, है ना। तो बेटा ये है गलत, ये सही नहीं है, क्योंकि रैम के अंदर जो भी डेटा स्टोर किया जाता है वो परमानेंट नहीं होता, टेम्पररी होता है। टेम्पररी का मतलब क्या है? टेम्पररी का मीनिंग ये होता है बेसिकली कि जब तक आपका कंप्यूटर ऑन है तभी तक केवल रैम अपने पास डाटा को रखती है, जैसे ही कंप्यूटर को आप ऑफ कर देंगे, शट डाउन कर देंगे, ये अपना डाटा लॉस कर देगी। तो परमानेंट तो हो ही नहीं सकता। फिर ये कह रहा है providing the long term storage for program, यानी कि स्थायी डाटा और फाइलें संग्रहित करता है लंबे समय के लिए। क्या रैम के अंदर बहुत लंबे समय तक डाटा या फाइलें रखी जाती हैं? तो बेटा नहीं। मैंने बताया ना, अगर मान लो आपने कंप्यूटर चलाया और उसे एक दो मिनट में ही बंद कर दिया, तो रैम के अंदर जितना डाटा आता है ना वो सारा कंप्यूटर के बंद होते ही तुरंत डिलीट हो जाता है, खत्म हो जाता है।
समझ में आ रहे हैं? तो ऑप्शन बी भी क्या हो जाएगा, सही नहीं होगा। लॉन्ग टर्म के लिए हम डाटा को स्टोर करने के लिए या प्रोग्राम्स को स्टोर करने के लिए रैम का इस्तेमाल नहीं करते। ऑप्शन सी पे कह रहा है providing temporary storage for data that the CPU is currently processing. चौथा ऑप्शन भी पढ़ लेते हैं, मैनेजिंग पेरिफेरल डिवाइसेस, यानी कि पेरिफेरल डिवाइसेस का प्रबंधन करना। ठीक है, नहीं ये भी नहीं होगा। पेरिफेरल डिवाइसेस है ना, इनको कहा जाता है जैसे जो कंप्यूटर में इनपुट आउटपुट डिवाइसेस होती हैं, जैसे कीबोर्ड, माउस, मॉनिटर, प्रिंटर, ये सभी जो इनपुट आउटपुट डिवाइसेस हैं इनको पेरिफेरल डिवाइस कहते हैं। तो इनको मैनेज करने की जिम्मेदारी रैम की थोड़ी है। तो बेटा सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी, यानी providing the temporary storage for data and that the CPU is currently processing. इसको है ना हिंदी में ये कहा जाएगा कि डाटा को है ना अस्थायी समय के लिए स्टोर करके रखना और उन्हें सीपीयू को भेजते रहना जब सीपीयू की प्रोसेसिंग चल रही है, सीपीयू के द्वारा प्रोसेसिंग चल रही हो। भाई सीपीयू का काम होता है ना इनपुट लेकर आउटपुट जनरेट करना, तो सीपीयू का इनपुट लेकर आउटपुट जनरेट करने की प्रक्रिया को, प्रोसेस को प्रोसेसिंग कहा जाता है। और उस टाइम पर जो डाटा प्रोवाइड करा रहा है सीपीयू को वो कौन होता है, रैम होती है। तो यही सही ऑप्शन होगा, यानी कि providing the temporary storage for data that the CPU is currently processing. ठीक है, यानी सीपीयू की प्रोसेसिंग के दौरान डाटा को सीपीयू को प्रोवाइड कराना और टेम्पररी टाइम के लिए डाटा को स्टोर करके रखना। आगे देखो, ये कह रहा है what is the what is a cell in a Microsoft Excel, यानी कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में सेल क्या चीज होती है। देखो ये बात हमने सभी को हमने सभी ने पढ़ी है कि जब हम एम एस एक्सेल जैसे एप्लीकेशन पर काम करते हैं तो वहां हमें रो एंड कॉलम जैसा स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। ऐसा मिलता है ना, एक शीट दिखाई देगी हमको जिसमें कॉलम्स होते हैं यानी कि स्तंभ होंगे और उसके बाद यहाँ पर पंक्तियां दिखाई दे रही होंगी। और ये भी हमें पता है कि रो और कॉलम के इंटरसेक्शन से जो डब्बे डब्बे बने हुए हमें दिखाई देते हैं उनको सेल कहा जाता है। तो ये जो बॉक्सेस आपको दिखाई दे रहा है ना, ये वाले बॉक्सेस, इन्हीं को बेटा सेल कहते हैं। तो पहली बात तो ये समझ में आ गई कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में सेल का स्ट्रक्चर क्या होता है, सेल दिखता कैसे है। ठीक है, अब ऑप्शन पे आते हैं। ये कह रहा है कि a separate file use to store data, यानी कि डाटा को स्टोर करने के लिए एक सेपरेट फाइल को सेल कहते हैं। नहीं, बिल्कुल गलत। फिर कह रहा है single worksheet within a workbook, यानी कि अच्छा वर्कबुक क्या चीज होती है ये भी समझ लो बेटा। वर्कबुक है ना एक्सेल की फाइल को ही कहा जाता है। अगर आप एक्सेल में फाइल बना रहे हैं तो उसको वर्कबुक कहते हैं, और एक्सेल की फाइल यानी वर्कबुक के अंदर जो शीट होती है उनको वर्कशीट कह देते हैं। जैसे वो शीट मैंने बना के दिखाई है, तो इसे आप शीट कह दीजिए या फिर आप इसको वर्कशीट भी कह सकते हैं। तो ये भी दिमाग में रखना है आपको कि एक्सेल की फाइल को वर्कबुक कहा जाता है और इसके अंदर की शीट को वर्कशीट कहा जाता है। तो क्या कह रहा है, एक single worksheet within a workbook, यानी वर्कबुक के अंदर एक सिंगल वर्कशीट को सेल कहते हैं, तो ये भी गलत है।
फिर कह रहा है the intersection of the row and column in the worksheet, यानी कि रो और कॉलम को अगर आपस में मिलान कर दिया जाए, प्रतिच्छेदन कर दिया जाए, तो उनके इंटरसेक्शन से बनने वाले स्ट्रक्चर को क्या सेल कहा जाता है? यस, यही तो मैंने आपको समझाया। Option C is the right answer, the intersection of the row and column in the worksheet, यानी वर्कशीट के अंदर रो और कॉलम के इंटरसेक्शन से बनने वाली जगह को सेल कहा जाता है। फिर भी है ना, हम यहाँ पर ऑप्शन डी को एक बार पढ़ लेते हैं। ए स्मॉल डायग्राम और चार्ट, नहीं, डायग्राम और चार्ट होते जरूर हैं एक्सेल के अंदर, बट इसको सेल नहीं कहा जाता। समझ में आ गया सभी को? चलिए अगले क्वेश्चन पर जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये बोल रहा है कि which networking device operate at layer two of the OSI model and forwards data based on the MAC addresses. कौन सा नेटवर्किंग डिवाइस ओएसआई मॉडल के लेयर टू पर काम करता है और मैक पते के आधार पर डाटा अग्रेषित करता है? देखो, जब हम नेटवर्किंग वाले चैप्टर को पढ़ते हैं ना, तो वहां पर हमें एक मॉडल पढ़ना पड़ता है जिसे ओएसआई मॉडल कहते हैं। और इस ओएसआई मॉडल का नाम है या फुल फॉर्म है open system interconnection model. Basically आप इस बात को ऐसे समझ लीजिए कि जब इंटरनेट नेटवर्किंग पॉसिबल हुई तब एक मॉडल बनाकर ये समझाया गया पूरी दुनिया को कि कैसे नेटवर्किंग काम करती है। तो उसी मॉडल को है ना ओएसआई मॉडल के नाम से बोला जाता है, जिसमें टोटल सेवन लेयर का कॉन्सेप्ट होता है। इन लेयर को लेयर नहीं बोलना, आप तो स्टेप्स बोल दीजिए, तो लेयर बोलिए या स्टेप्स बोलिए एक ही बात है, बट मीनिंग यही है कि अगर कोई डाटा है ना एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर तक भेजा जा रहा है तो वो कितने स्टेप फॉलो करके आगे जा रहा है, तो सेवन स्टेप फॉलो कर रहा है, तो उन्हीं को सेवन लेयर कह देता है। उनमें से सेकंड लेयर का नाम होता है डेटा लिंक लेयर। ठीक है बेटा, ठीक है, यहाँ लिखा नहीं है, बाकी लिख लीजिए डेटा लिंक लेयर, ये नाम होता है सेकंड लेयर का। ठीक है जी। और उस सेकंड लेयर पर जो डिवाइसेस इस्तेमाल में लाई जाती हैं वो दो होती हैं, एक स्विच और एक ब्रिज। ठीक है जी। डेटा लिंक लेयर पर जो डिवाइसेस का इस्तेमाल किया जाता है वो होती है बेटा स्विच और दूसरी का नाम है ब्रिज। ठीक है जी। इतनी बेसिक नॉलेज है ना हमें पहले से पता होना ज़रूरी है, और ये नॉलेज है ना बेटा तभी आएगी जब आप किसी चैप्टर को शिद्दत के साथ समझ के पढ़ेंगे, पूरा पढ़ेंगे, तभी आपको ये नॉलेज है ना मिल जाएगी। तो डेटा लिंक लेयर जो कि सेकंड लेयर होती है ओएसआई मॉडल की, वहां पर दो नेटवर्किंग डिवाइसेस का जिक्र होता है जिन्हें स्विच और ब्रिज कहा जाता है। ठीक है, अब क्वेश्चन को एक बार फिर से और ऑप्शन को एक बार फिर से देखते हैं। ये कह रहा है कि which networking device operate at the second layer. अब सेकंड लेयर पर जो डिवाइसेस ऑपरेट होती हैं वो कौन सी हैं, या तो स्विच या ब्रिज। तो इतनी बात तो कंफर्म हो गई। आगे और पढ़ लेते हैं। And forward data based on the MAC addresses, यानी कि ये उस डिवाइस की बात चल रही है जो मैक एड्रेस को देखकर डाटा को आगे भेजती है। अब ये भी जान लेते हैं कि ये मैक एड्रेस क्या होता है, ये भी लिख लीजिए। देखो, मैक एड्रेस है ना, बेसिकली ऐसे मान सकते हो जैसे हमारे फोन का I M E I number. हमारे फोन में एक हार्डवेयर नंबर होता है ना, हार्डवेयर, फोन हार्डवेयर का नंबर, जिसको इंटरनेशनल मोबाइल इक्विपमेंट आइडेंटिटी कहा जाता है, इसको I M E I number कहते हैं। तो जैसे हमारे फोन का I M E I number होता है जो कि एक परमानेंट नंबर है, ठीक, जो कि पूरी दुनिया में किसी दूसरे फोन का नहीं हो सकता, वैसे ही आप समझ लीजिए कि हमारे कंप्यूटर का, कंप्यूटर हार्डवेयर का भी एक परमानेंट नंबर होता है जिसे मैक एड्रेस कहते हैं। ये ये और किसी कंप्यूटर का नहीं हो सकता जो आपके कंप्यूटर का है, ठीक है ना। तो उसी के आधार पर डाटा को भेजने का काम कर रहा है, ये बोल रहा है ये क्वेश्चन। तो बेटा इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि स्विच। तो फिर से सुन लीजिए, ये पूरा एक्सप्लेनेशन दे देता हूं मैं, या पूरा कंक्लूजन एक बार में बता देता हूं कि स्विच नाम की device basically data link layer पर काम करती है और मैक एड्रेसेस को चेक करते हुए, कंप्यूटर्स के मैक एड्रेसेस को चेक करते हुए डाटा को फॉरवर्ड करती है। यानी अगर मान लो स्विच नाम की डिवाइस को कोई डाटा मिला, उस डाटा के साथ है ना जो मैक एड्रेस लिखा होगा, उसी मैक एड्रेस वाले कंप्यूटर को वो डाटा देगी, बस। जैसे स्विच नाम की डिवाइस से मान लीजिए दस कंप्यूटर कनेक्टेड हैं, तो डाटा के साथ जो मैक एड्रेस होगा ना उसी कंप्यूटर को डाटा देगी, बस ये इसका मीनिंग है। बाकी देखो ब्रिज के बारे में भी थोड़ी सी जानकारी दे देता हूँ। ब्रिज बेसिकली एक नेटवर्किंग डिवाइस होती है जिसका इस्तेमाल दो अलग अलग नेटवर्क्स को आपस में कनेक्ट करने के लिए किया जाता है। बट ये ध्यान रखना है कि जो दो अलग अलग नेटवर्क्स होते हैं वो सेम प्रोटोकॉल्स पर काम करने वाले होने चाहिए, सेम प्रोटोकॉल पर वर्क कर रहे हो, तभी उन दोनों नेट अलग अलग नेटवर्क्स को हम ब्रिज नाम की डिवाइस से जोड़ सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि which backup device provide the convenient way to create system images and complete backups but may require the lengthy restoration process. कौन सा बैकअप डिवाइस सिस्टम इमेज बनाने, बैकअप पूरा करने का सुविधाजनक तरीका प्रदान करता है, लेकिन इसके लिए लंबी पुनर्स्थापना प्रक्रिया की आवश्यकता हो सकती है। इस क्वेश्चन को सिंपल और साधारण भाषा में समझाता हूं। देखो बेसिकली यहाँ पर बात डाटा को स्टोर करने की चल रही है, यानी मुद्दे की बात है कि डाटा स्टोरेज डिवाइस की बात चल रही है, यानी हम एक ऐसे डिवाइस की बात कर रहे हैं जो डाटा को स्टोर करेगी, ठीक है। बट उस डाटा को जब स्टोर कर दिया जाता है स्टोरेज डिवाइस में, और फिर जब वहां से निकाला जाएगा, उसको रिस्टोरेशन किया जाएगा, तब एक ज्यादा लंबा समय लग जाता है। समझ रहे नहीं? जैसे किसी पर्टिकुलर जगह पर आपने कोई सामान रख दिया, अब उस सामान को है ना आप वापस ले रहे हैं, तो वहां पर आपको बहुत सारी फॉर्मेलिटी अपनानी पड़ रही है उस सामान को लेने के लिए बाद में, तो लंबा समय लगेगा ना, एक लंबा समय आप देंगे तब जाके वो सामान आपको मिलेगा। तो यही ऐसा ही कुछ क्वेश्चन बोल रहा है। तो बेटा इस क्वेश्चन का सही आंसर है मैं बता देता हूँ, दैट इज टेप ड्राइव. इसको है ना मैग्नेटिक टेप भी कह सकते हैं। टेप ड्राइव शब्द लिखा हुआ आ जाए या फिर मैग्नेटिक टेप लिखा हुआ आ जाए, एक ही बात है। चुंबकीय टेप भी कहा जाता है। इसमें डेटा आपने स्टोर कर दिया, ठीक है, बट इस डेटा को जब आ, निकाला जा रहा होता है या डेटा को जब प्राप्त किया जा रहा होता है तब ज़्यादा समय लगता है। तो ये स्लोएस्ट मेमोरी एक्सेस डिवाइस कह सकते हो आप इसको, यानी डाटा तो स्टोर कर लेगी है, पर जब डाटा को आप इसमें से निकालेंगे तो उसमें ज़्यादा समय लगता है। तो इसलिए ना आप देखते होंगे कि आज के समय कहीं पर भी मैग्नेटिक टेप्स का इस्तेमाल नहीं किया जाता डाटा को स्टोर करने के लिए। अगर आप इसका एक रियल एग्जाम्पल देखना या सुनना चाहते हैं तो मैं आपको बता दूं कि पहले ऑडियो कैसेट्स चलते थे, टी सीरीज वाली, गुलशन कुमार वाली, वो कैसेट्स के अंदर जो रील लगी होती थी वो रील बेसिकली मैग्नेटिक टेप ही होती थी। तो ऐसी रील है ना, ऐसी ही मैग्नेटिक टेप का इस्तेमाल हम कंप्यूटर के साथ करते थे डाटा को स्टोर करने के लिए, जो कि समय के साथ पीछे छूट गया, क्योंकि इसमें से डाटा को प्राप्त करने का जो समय है वो बहुत लेंदी हो जाता है। आगे देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहे हैं MS Excel 2019 what does the sum function do, यानी एमएस एक्सेल 2019 में सम फंक्शन क्या काम करता है। It multiplies, बिल्कुल नहीं हो सकता भाई, सम की बात कर रहे हो मल्टीप्लाई कैसे आ जाएगा। It add up the values of the range, add up, add का मतलब मतलब जोड़ना, यह मानव को एक श्रेणी में जोड़ता है। चलो आगे देखते हैं। It count the number of cells in the range, यानी जो सेल रेंज होती है उसमें नंबर ऑफ सेल्स को काउंट करना, नहीं ये भी नहीं है, वो काउंट नाम के फंक्शंस होते हैं। It find the average of the value, यानी किसी श्रेणी में मानव का औसत मान ज्ञात करना, नहीं एवरेज भी नहीं निकालना। तो सिंपल सा क्वेश्चन था ये तो, अगर थोड़ा बहुत कॉमन सेंस लगाएंगे तो उससे भी आंसर दे सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी it adds up the value in the range, यानी यह मानव को एक श्रेणी में जोड़ता है। अब बेटा यहाँ पर थोड़ा सा ये भी समझ लो, ये रेंज शब्द का मीनिंग क्या है। देखो रेंज शब्द का मीनिंग होता है, रेंज कह दो या सेल रेंज कह दो। जैसे मान लीजिए ए वन सेल एड्रेस है या A two cell address, A three cell address, A four cell address. अगर आपने एक्सेल पे काम किया है तो आपको पता होगा ये सेल एड्रेसेस बोले जाते हैं, A one, A two, A three, A four, है ना। तो अगर आप है ना पहला वाला सेल एड्रेस ए वन को लिखकर फिर कोलन लगा दो और इसके बाद ए फोर लिख दो और इन्हें ब्रैकेट में बंद कर दो, तो इसी को है ना सेल रेंज के नाम से बोल दिया जाता है। तो जो सेलेक्टेड सेल रेंज है उसमें जो सेल एड्रेस दिए गए हैं और उन पे जो वैल्यू दी गई है उनको ऐड कर देगा, उनको जोड़ देगा। कौन? सम नाम का फंक्शन। जैसे मान लीजिए ए वन पर है ना टेन लिखा हुआ है, ए टू पर ट्वेंटी लिखा हुआ है, ए थ्री पर है ना थर्टी लिखा हुआ है और ए फोर पर फोर्टी लिखा हुआ है, तो इन सबको जोड़कर है ना सम फंक्शन आंसर बता देगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि which of the following is not an example of web browser. Simple सा क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा वेब ब्राउजर का उदाहरण नहीं है। ये बात हम सभी लोगों को पता है कि अगर हमें इंटरनेट यूज करना है, वेबसाइट वेब पेजेस को खोलना है, तो वेब ब्राउजर नाम के एक सॉफ्टवेयर की आवश्यकता पड़ेगी ही। और इन वेब ब्राउजर के सॉफ्टवेयर्स में कुछ कॉमन नाम हम सभी को पता है, जैसे कि गूगल क्रोम एक वेब ब्राउजर है, माइक्रोसॉफ्ट एज एक वेब ब्राउजर है, एप्पल सफारी भी एक वेब ब्राउजर है। तो बस यहाँ ये पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा वेब ब्राउजर का उदाहरण नहीं है। तो देखो एप्पल सफारी होता है, हाँ होता है।
ठीक है, गूगल क्रोम मैंने अभी बोला ये भी होता है, और ओपेरा, ओपेरा के नाम से भी एक वेब ब्राउजर है। फेसबुक के नाम से कोई वेब ब्राउजर नहीं होता। ये बात हम सभी लोगों को पता है कि फेसबुक एक वेब ब्राउजर नहीं है, एक सोशल नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म है जो कि लोगों को अपने प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा करता है, आपस में जोड़ने का काम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन में ये बोल रहा है कि what is the function of the cache memory in the computer memory hierarchy. Computer की मेमोरी पदानुक्रम में कैश मेमोरी का क्या काम होता है। पहले तो बेटा कैश मेमोरी के बारे में थोड़ा सा जान लीजिए। देखो, कैश मेमोरी हमारे कंप्यूटर की सबसे फास्टेस्ट मेमोरी कंसीडर की जाती है। कैश मेमोरी का, या कैशे कह दीजिए, कैशे मेमोरी का इस्तेमाल बेटा तब होता है जब हमारे कंप्यूटर में सीपीयू को जिस डाटा की आवश्यकता पड़े और वो डाटा हमारे कंप्यूटर की मुख्य मेमोरी रैम में ना मिले, क्योंकि ये बात अभी मैंने बताई थी थोड़ी देर पहले कि सीपीयू को डाटा कौन भेजता है, रैम। तो सीपीयू जिस डेटा की डिमांड करता है वो डाटा अगर रैम में ना मिले तब वो डाटा है ना कैशे मेमोरी में जरूर मिलेगा। फिर से सुन लो, सीपीयू को जिस डाटा की आवश्यकता है वो डाटा रैम में अगर ना मिले, क्योंकि सीपीयू डाटा रैम से उठाता है, वो ना मिले तो उस डाटा को वो ढूँढने फिर कैशे मेमोरी में जाता है और वहां उसे मिल जाता है। इसका एक पूरा प्रोसेस होता है, वो फिर कभी और समझेंगे, बट फिलहाल ये समझ लीजिए कि अगर सीपीयू को डाटा रैम में ना मिले तो उसे वहां कहाँ मिलेगा, कैशे मेमोरी में मिलेगा ही मिलेगा। और ये हंड्रेड परसेंट श्योर है, हंड्रेड परसेंट ट्रू है कि मिलेगा ही मिलेगा। इसलिए एक शब्द भी इस्तेमाल करते हैं कैशे मेमोरी के लिए कि कैशे मेमोरी ऑलवेज हिट हो जाती है। हिट होने का मतलब ये नहीं है कि कोई मूवी हिट हो गई, हिट होने का मतलब ये है कि सीपीयू को जिस डाटा की आवश्यकता है उस कैशे मेमोरी में फिर जरूर मिलेगा, अगर रैम में नहीं मिला तो। समझ में आ गया? अब आ जाओ ऑप्शंस पे। कह रहा है कि to provide the permanent storage for data and file. देखो ये बात ध्यान रखना कि जैसे रैम है ना, डाटा को टेम्पररी स्टोर करती है अपने पास। टेम्पररी स्टोर का मतलब होता है ना, जैसे कंप्यूटर की पावर बंद कर दी तो डाटा लॉस हो गया, है ना। ऐसी कैशे मेमोरी में भी होता है। कैशे मेमोरी में भी अगर अगर इसको पावर सप्लाई देना बंद कर दो, यानी कि कंप्यूटर को शट डाउन कर दो, तो ये भी डाटा लॉस कर देती है। तो क्या कैशे मेमोरी में डाटा परमानेंट स्टोर होगा? नहीं, टेम्पररी स्टोर होता है। फिर कह रहा है to store frequently use data for faster faster access by the CPU. To store frequently use data for faster access by the CPU, यानी कि सीपीयू द्वारा तेजी से पहुंच के लिए अक्सर उपयोग किए जाने वाले डाटा को संग्रहित करता है। कुछ कुछ बात लग रही है जैसा कि अभी हमने एक्सप्लेनेशन दिया था, है ना। और पढ़ लेते हैं, to control the flow of data between CPU and memory. CPU और मेमोरी के बीच में, ये जो मेमोरी शब्द लिखा है ना बेटा, ये मेमोरी मेन मेमोरी है। आप बोलेंगे सर लिखना भूल गए, नहीं लिखना नहीं भूल गए। देखो अगर है ना कभी केवल मेमोरी शब्द लिखा हुआ आ जाए आपके सामने, केवल मेमोरी शब्द, तो अपने मन से भी है ना ये बात आप वहां लिख सकते हो कि वो मेन मेमोरी की बात चल रही होगी, यानी कंप्यूटर की मुख्य मेमोरी यानी कि रैम की। तो रैम और सीपीयू के बीच में डेटा फ्लो को कंट्रोल करता है नहीं।
वो तो ये है कि सीपीयू को डाटा रैम में या मेन मेमोरी में ना मिले तब वो कैशे मेमोरी में जाएगा। To manage the allocation of memory resources to different program, नहीं ये भी नहीं, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी to store frequently used data for faster access by the CPU. यानी अगर सीपीयू को डाटा चाहिए, जल्दी जल्दी डाटा चाहिए प्रोसेसिंग के लिए, और वो डाटा है ना अगर मान लो रैम में नहीं मिले तो वो उसे कैशे मेमोरी में मिल जाएगा, ये इसका मीनिंग है। कह रहा है ना to store frequently use data for faster access by the CPU. समझ में आ रहा है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा बेटा option B is the right answer. अगला क्वेश्चन पे जाते हैं। ये कह रहा है कि what is the keyboard shortcut key for copy in the in most Windows applications. अधिकांश विंडोज एप्लीकेशन में या अनुप्रयोगों में कॉपी के लिए कीबोर्ड शॉर्टकट की क्या है? ये वेरी सिंपल क्वेश्चन है, सभी को पता है, option B is the right answer. Control plus C का इस्तेमाल करते हैं हम कॉपी करने के लिए, ठीक है। Next question, what is a firewall in the context of network security? Network सुरक्षा के संदर्भ में फायरवॉल क्या है? देखो बेटा, पहली बात तो फायरवॉल को समझ लो क्या है। फायरवॉल को आप ऐसे समझ लो कि एक दीवार है, एक वॉल है जो हमारे किसी नेटवर्क के चारों ओर बनी होगी, और इसी फायरवॉल के थ्रू है ना एक सिक्योरिटी प्रोवाइड कराई जाएगी ताकि किसी के द्वारा अनऑथराइज एक्सेस ना हो पाए, यानी अनाधिकृत घुसपैठ ना हो पाए, यानी कोई अपनी मर्जी से बिना घुसना हमारे नेटवर्क में एंट्री ना कर ले। हम अपने नेटवर्क में केवल पर्टिकुलर को ही एंट्री करवा रहे हैं या परमिशन दे रहे हैं कि तुम हमारे नेटवर्क को एक्सेस कर लो, वही करें, ऐसा ना हो कि हमारे नेटवर्क को कोई भी एक्सेस कर ले, खराब कर दे, है ना। तो फायरवॉल बेसिकली एक सिक्योरिटी प्रोवाइड करने वाला मेथड है आ, जो नेटवर्क को सिक्योरिटी प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है, ठीक है। अब क्या कह रहा है ऑप्शन में, a software application for managing file and folder, मतलब कंप्यूटर में फाइल और फोल्डर को मैनेज करने के लिए काम में लाया जा रहा है, नहीं ये तो गलत हो गया, ऐसा तो नहीं है। ए टाइप ऑफ मालवेयर, पहली बात ध्यान रखिए कि फायरवॉल सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है, नुकसान नहीं करता। तो मालवेयर क्या होता है? मालवेयर बेसिकली उन प्रोग्राम या सॉफ्टवेयर को कहा जाता है जो कंप्यूटर को नुकसान पहुंचाते हैं, तो ये तो वैसे भी गलत हो गया। ऑप्शन सी पर लिखा है security mechanism that filter and control the network traffic, यानी एक सुरक्षा तंत्र जो नेटवर्क ट्रैफिक को फिल्टर और नियंत्रित करता है। कुछ कुछ लग रहा है, आगे बढ़ता है। ये कह रहा है hardware device use to boost the network performance, नहीं, नेटवर्क परफॉर्मेंस को बूस्ट करने के लिए फायरवॉल इस्तेमाल में नहीं लाई जाती, सिक्योरिटी प्रोवाइड करने के लिए लाई जाती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा बेटा ऑप्शन सी, यानी कि एक सिक्योरिटी मैकेनिज्म है जिसमें that filter and control the network traffic, यानी कि ये नेटवर्क ट्रैफिक को फिल्टर और नियंत्रित करता है, ठीक है भाई। भाई सीधी सी बात है, फिल्टर करना और ट्रैफ नियंत्रित करना ये सिक्योरिटी के ही तो दो तंत्र हैं भाई। जैसे सीधी सी बात है, अगर हमारे पास कोई सामने आ रहा है हमारे, तो हम पहले चेक कर लेंगे ना, हाँ जी हाँ जी तुम जाओ अंदर, तुम आओ हमारे पास, तुम मत आओ, तुम हटो यहाँ से। ये क्या होगा, फिल्टर करना और कंट्रोल करना। भाई बहुत सारे लोग आ जाए हमारे सामने, हम कंट्रोल कर लें, भाई तुम में से सारे लोगों से तुम लोग आओ, तुम वापस जाओ, समझ पा रहे हैं। तो ये सब फायरवॉल के फंक्शंस हैं कि ये किसी भी नेटवर्क में आने वाली एंट्री को कोई भी एंट्री हो सकती है, उसको फिल्टर करे, फिर आने दें और कंट्रोल करे, ठीक है। अगला क्वेश्चन ये कह रहा है high speed memory is placed between the central processing unit and the primary memory known as. एक हाई स्पीड मेमोरी जो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट यानी कि सीपीयू और प्राथमिक मेमोरी के बीच रखी होती है, जिसे मेमोरी के रूप में जाना जाता है। बेटा एक डायग्राम छोटा सा बना रहा हूं, इसे हमेशा ध्यान रखिए। ये है हमारे कंप्यूटर की रैम यानी कि रैंडम एक्सेस मेमोरी, यहाँ पे बना लीजिए that is cache memory, और यहाँ बना लीजिए हमारे कंप्यूटर का दिमाग यानी कि सीपीयू, ठीक है। अब देखो ये बात ध्यान रखना है कि जब सीपीयू को किसी डाटा की आवश्यकता है तो वो डाटा है ना सीपीयू सबसे पहले रैम में ढूँढने जाएगा, अगर नहीं मिलेगा तब फिर कैशे मेमोरी में ढूंढता है और यहाँ उसे मिल जाएगा, हमेशा मिल जाता है, इसलिए कह देते हैं कैशे ऑलवेज हिट हो जाती है, ठीक है जी, समझ आ गया। तो क्या कह रहा है देखो कि सीपीयू और रैम के बीच की मेमोरी बताओ, तो आंसर क्या हो जाएगा, cache memory is the right answer, option C is the right answer. ये रीड ओनली, वर्चुअल, सेकेंडरी, ये सारे ऑप्शन गलत हैं, आंसर is cache memory, ठीक है। अगला क्वेश्चन पढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोल रहा है in computer registers M A R stands for, यानी कि कंप्यूटर रजिस्टरों में एम ए आर का क्या अर्थ होता है, यानी कि फुल फॉर्म पूछी गई है। पहली बात, ये रजिस्टर्स क्या होते हैं, ये बात ध्यान रखना कि सीपीयू यानी कि सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट की जब बात होती है और सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के पार्ट की हम बात करें कि टोटल मिला के सीपीयू के कितने पार्ट होते हैं सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, तो इसके बेटा तीन पार्ट होते हैं, ALU arithmetic logic unit, CU यानी कंट्रोल यूनिट, और तीसरा होता है बेटा एमयू यानी कि मेमोरी यूनिट। ये जो लास्ट वाला पार्ट है ना मेमोरी यूनिट, इसी के अंदर बेटा होते हैं रजिस्टर्स, इसी के अंदर होते हैं रजिस्टर्स। और इन्हीं रजिस्टर्स में ना एक रजिस्टर का नाम होता है that is M A R, और इसकी फुल फॉर्म होती है मेमोरी एड्रेस रजिस्टर। कहाँ लिखा हुआ है, ये रहा, option C is the right answer. Main access register नहीं है, memory access register, memory address register और मेन एड्रेस रजिस्टर, यही सही है। Option C is the right answer, that is memory address register. समझ आ गया? अगर आप शॉर्ट में समझना चाहें तो आप ऐसे समझ सकते हैं कि रजिस्टर बेसिकली सीपीयू के अंदर डेटा को स्टोर करने के लिए, अलग अलग तरीके के डाटा को स्टोर करने के लिए इस्तेमाल में लाए जाते हैं, ठीक है ना। किसी का अलग काम है, किसी का अलग काम होगा। तो ऐसे टोटल है ना सीपीयू के तीसरे पार्ट मेमोरी यूनिट में सात रजिस्टर्स का कॉन्सेप्ट होता है, ठीक है। इन रजिस्टर कौन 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 से होते हैं, चलो ये भी बता देता हूँ आपको। एक रजिस्टर का नाम होता है बेटा एम बी आर, जिसको मेमोरी बफर रजिस्टर कहते हैं, या फिर उसको एम डी आर भी कहते हैं, मेमोरी डाटा रजिस्टर, या फिर उसको आई बी आर भी कहते हैं, इंस्ट्रक्शन बफर रजिस्टर। एक रजिस्टर का नाम होता है बेटा एम ए आर, जो मैंने अभी आपको बताया, मेमोरी एड्रेस रजिस्टर। एक रजिस्टर को कहते हैं पी सी, प्रोग्राम काउंटर। एक रजिस्टर I D, instruction decoder. एक रजिस्टर होता है बेटा I R, या इसको सी I R भी कहते हैं, करंट इंस्ट्रक्शन रजिस्टर या इंस्ट्रक्शन रजिस्टर। एक रजिस्टर का नाम होता है बेटा I O R, input output register, और एक रजिस्टर होता है एक्यूमुलेटर।
ठीक है, कितने हो गए? One two three four five six seven. तो टोटल ना सात रजिस्टर का कॉन्सेप्ट होता है सीपीयू के तीसरे पार्ट में, जिसका नाम है मेमोरी यूनिट। ठीक है, अगला क्वेश्चन कह रहा है what is a Trojan in the context of network security. Network सुरक्षा के संदर्भ में ट्रोजन क्या होता है? बेटा देखो, मैं आपको बता दूं कि ट्रोजन बेसिकली मालवेयर को कहा जाता है, यानी कि एक ऐसा प्रोग्राम जो कंप्यूटर को खराब करने के लिए बनाया गया हो। अब आप बोलेंगे सर कंप्यूटर को खराब करने के लिए तो वायरस भी सुना है हमने, तो बेटा वायरस भी एक मालवेयर होता है। ठीक है, अगर आपसे ये कहा जाए कि कंप्यूटर को खराब करने के लिए बनाए गए सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम को क्या कहा जाता है, तो इनको मालवेयर कहते हैं। ठीक, और मालवेयर में ये सारे एग्जाम्पल आएंगे, वायरस, वॉर्म, ट्रोजन या जिसको ट्रोजन हॉर्स भी कहते हैं, और ब्लेंडेड थ्रेट और लॉजिक बॉम्ब, ये सारे उदाहरण मालवेयर के होते हैं। अब देखो सिंपल सी बात ध्यान रखना जो मैं बता रहा हूं आपको, कभी भी किसी क्वेश्चन में मालवेयर के बारे में पूछा जा रहा हो और उस मालवेयर का नाम है ट्रोजन, तो दिमाग में तुरंत एक बात क्लिक कर जानी चाहिए। पहली बात कि ये ट्रोजन है ना नॉन सेल्फ रेप्लिकेट होता है, यानी इसका मतलब है कि ये अपनी कॉपीज को रिप्रोड्यूस नहीं कर पाता। समझ रहे हैं? मतलब रिप्रोड्यूस करने का मतलब खुद अपनी कॉपी जनरेट कर लेना। वायरस होता है ना, वायरस के अंदर एक प्रॉपर्टी होती है सेल्फ रेप्लिकेशन वाली, यानी वायरस अपनी कॉपी बना लेता है, मल्टीपल कॉपीज। तो ट्रोजन है ना कभी भी मल्टीपल कॉपीज नहीं बना पाता अपने, यानी कि ये नॉन सेल्फ रेप्लिकेट प्रोग्राम होता है, यानी ये कंप्यूटर में आया और इसे जितना कुछ खराब करना है खराब कर देगा, then stop. दूसरी बात कि ये ट्रोजन है ना इजीली पकड़ में भी नहीं आता, ये हमेशा ऐसा दिखाई देगा कि ये कंप्यूटर की कोई फाइल है या कंप्यूटर का कोई प्रोग्राम है, इसलिए आसानी से पकड़े भी नहीं जाते हैं। अब ऑप्शन पे आते हैं, ये कह रहा है एक प्रोटोकॉल है, नहीं, पहला तो वैसे ही गलत हो गया, ट्रोजन कोई प्रोटोकॉल नहीं होता, ट्रोजन एक मालवेयर है। बी ऑप्शन पे कह रहा है program that monitor network traffic for security breaches, एक प्रोग्राम जो नेटवर्क जो प्रोग्राम जो सुरक्षा उल्लंघनों के लिए नेटवर्क ट्रैफिक पर नजर रखता है, नहीं, ऐसा भी कुछ नहीं है। ए टाइप ऑफ फायरवॉल, नहीं, फायरवॉल भी नहीं है, सुरक्षा थोड़ी प्रदान कर रहा है ट्रोजन, है ना, ये तो खराब करने वाला होता है ना कंप्यूटर को। तो देखो आ गया ऑप्शन डी, यानी कि malicious software disguised as legitimate software to gain unauthorised access, यानी अनाधिकृत पहुंच प्राप्त करने के लिए दुर्भावनापूर्ण सॉफ्टवेयर है जो वैध सॉफ्टवेयर के रूप में दिखाई देता है। यही कुछ मैं आपको समझा रहा था कि एक ऐसा सॉफ्टवेयर जो कंप्यूटर को खराब करने के लिए बनाया गया होगा और वो हमेशा ऐसा दिखाई देगा जो एक कंप्यूटर का कोई लेजिटिमेट सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम है, है ना, यही सही ऑप्शन है। अगला क्वेश्चन देखिए, ये कह रहा है in Microsoft Word what is the purpose of the print preview. Microsoft Word में प्रिंट प्रीव्यू फीचर का उद्देश्य क्या होता है? सुनिए इस बात को जरा समझिए। देखो अगर आप है ना प्रिंट कमांड देना चाहें तो दे सकते हैं किसी भी फाइल का, और प्रिंटर के द्वारा उसका प्रिंट आउट निकल आएगा, है ना। बट अगर मान लो जब प्रिंट निकले और आपको लगे कि यार वो तो खराब हो गया, प्रिंट सही नहीं निकला, उसमें कुछ गड़बड़ी आ रही है, है ना, तो क्या कोई मतलब इससे सबसे बड़ा पहली बात तो लॉस क्या है? सबसे पहला लॉस तो ये है बेटा कि अगर आपने बिना ये जज किए कि प्रिंट कैसा निकलेगा आपने प्रिंट कमांड दे दी, तो एक तो टाइम वेस्ट होता है, और दूसरा आपका कागज यानी पेपर भी तो खराब हो जाता है, फिर दोबारा प्रिंट आउट निकालोगे फिर कागज चाहिए आपको। तो सबसे बढ़िया चीज़ है कि आप है ना कागज पर प्रिंट निकालने से पहले ही मॉनिटर की स्क्रीन पर देख लो कि प्रिंट कैसा निकलेगा। तो इसी को बेटा प्रिंट प्रीव्यू के नाम से बोला जाता है, ठीक है। अब ऑप्शन पढ़ते हैं। ये कह रहा है to insert the images and graphics into the document, नहीं ये नहीं होगा। ये कह रहा है to format the font and style of the document, document के फॉन्ट और स्टाइल नहीं, ये भी नहीं है। To check the spelling और ग्रामर, डॉक्यूमेंट की स्पेलिंग ग्रामर चेक करना ना, ये भी नहीं है। To view how the document will appear when printed, यानी यह देखने के लिए कि मुद्रित होने पर दस्तावेज कैसा दिखाई देगा। बिल्कुल यही सही आंसर है, यही तो मैं अभी आपको बता रहा था। क्लियर है, समझ में आ रही है बातें? ठीक है। देखो आगे मैं बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि आपको है ना एक प्रॉपर तरीके से ना एक बार, कम से कम एक बार है ना क्लासेस को जरूर देखना व सुनना चाहिए, क्योंकि अगर आप प्रॉपर तरीके से क्लासेस को देखेंगे नहीं या सुनेंगे नहीं तो आपको ये सारे बेसिक बेसिक पॉइंट कभी क्लियर नहीं होंगे। इसीलिए हम है ना टाइम टू टाइम पर अपना बैच बना देते हैं ताकि आप लेटेस्ट और लाइव क्लासेस को देख पाएँ, सुन पाएँ, पढ़ पाएँ, है ना। तो आपको हमारे लेटेस्ट और लाइव क्लासेस तो मिलते रहते हैं, उनसे उनको ज्वाइन कीजिए, उनको पढ़िए, उनको समझिए और अपने एग्जाम में एक ही बार में कंप्यूटर को पढ़ के ख़त्म कर दीजिए, ठीक है। वैसे तो आपको सारी जानकारी है ना मिलती ही रहती है टाइम टू टाइम पर, फिर भी अगर आपको है ना कोई ऐसा इशू लगे कि है ना हमें कोई बात समझ नहीं आ रही और yatendra sir से हमें ये बात क्लियर करनी है, तो आप मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, eight double four double eight three two nine eight seven, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, आप इसे नोट कर लीजिएगा। कभी भी कोई हेजिटेशन हो, मतलब हेजिटेशन मत रखिएगा, कभी कोई प्रॉब्लम हो तो विदाउट हेजिटेशन है ना मेरे को व्हाट्सएप कर सकते हो आप, और जो भी डाउट हो आप उनमें क्लियर कर सकते हो, ठीक है जी। Eight double four double eight three two nine eight seven ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 19 में कह रहा है कि in file explorer of Windows 10, ठीक है, ये देखो इंग्लिश में लिखा हुआ है, इसका हिंदी वर्जन आगे है, तो आप दोनों ही पढ़ सकते हो जो आपको सही लगे, जो आपकी भाषा हो, ठीक है। इंग्लिश वाला पढ़ लेते हैं। ये कह रहा है फाइल एक्सप्लोरर। अब फाइल एक्सप्लोरर क्या होता है ये तो समझ में आ गया ना, पहले ही हम डिस्कस कर चुके हैं। आगे पढ़ लेते हैं। The keyboard shortcut key num lock और asterisk sign is use to. अच्छा, इसका मीनिंग क्या है समझाता हूँ। देखो, अगर आपने ना विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम कभी यूज किया है, चलाया है, तो आप है ना फाइल एक्सप्लोरर को ओपन करना, ठीक है। और जब आप फाइल एक्सप्लोरर को ओपन करें, मैं समझाता हूँ, विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम में जब आप फाइल एक्सप्लोरर को ओपन करेंगे, फाइल एक्सप्लोरर जिसको विंडो एक्सप्लोरर भी कहा जाता है, इसमें बेसिकली है ना आपको लेफ्ट हैंड साइड पर यहाँ पर है ना फाइल फोल्डर के आइकन दिखाई देते हैं। सारी फाइल फोल्डर आपको यहाँ दिखाई देंगे कि कितने फाइल फोल्डर हैं आपके कंप्यूटर पे।
समझ में आ रहा है? तो इनको है ना अगर आप देखना चाहते हैं कैसे, जैसे मान लो ये कोई फोल्डर है और इसके अंदर भी कई सारे फोल्डर हैं, तो अगर आप है ना किसी फोल्डर के अंदर के फोल्डर जिनको सब फोल्डर कहा जाता है वो देखना चाहते हैं, और अगर आपने देख लिया फिर उसके बाद उसे कोलैप्स करना चाहते हैं यानी हटाना चाहते हैं, तो इसकी शॉर्टकट की भी होती है। आपको करना क्या है, कीबोर्ड पर जाइए आप, आप बेटा जाइए कीबोर्ड पर, और कीबोर्ड पर आपको जाना है नंबर वाले पैड पर, जिसको नम पैड कहते हैं, जहां नंबर्स लिखे होते हैं, ठीक है। तो आपको करना क्या है, नम लॉक वाली जो की होती है, नम लॉक वाली की को नम लॉक, आपको पता है ना कि अगर आप नंबर पैड को एक्टिवेट करना चाहते हैं तो नम लॉक वाली की दबानी पड़ेगी, और हट मतलब एक्टिवेट नहीं करना चाहते तो नम लॉक वाली की फिर दोबारा दबा दो, क्योंकि एक्टिवेट करेंगे नंबर पैड को तो नम लॉक को ऑन करना पड़ेगा, और डीएक्टिवेट करना है तो नम लॉक को ऑफ करना पड़ेगा। तो आप नम लॉक वाली की नंबर पैड पर दबाकर फिर आप दबा दीजिए एस्ट्रिक। एस्ट्रिक मतलब होता है मल्टीप्लिकेशन का सिंबल, समझ में आ गया? यानी पहले आप नम लॉक दबाइए, उसके बाद एस्ट्रिक दबा दीजिए, तो इससे क्या हो जाएगा, जितने भी फोल्डर है ना उनके अंदर के सब फोल्डर आपको डिस्प्ले हो जाएंगे। कहाँ पर? फाइल एक्सप्लोरर में लेफ्ट साइड में। और इसको कोलैप्स करना है यानी हटाना है, पहले जैसा लाना है, तो फिर आप नम लॉक वाली की को दबा दीजिए, ठीक है, और उसके साथ फिर आपको इसी नंबर पैड पर माइनस, जिसको हाइफन भी कहा जाता है, वो वाली की दबानी है आपको। समझ में आ गया? चलो आप क्वेश्चन पे आ जाओ। ये कह रहा था file explorer of window 10 the keyboard shortcut key num lock के साथ एस्ट्रिक दबाने पर क्या होगा? तो ऑप्शन ए पर लिखा है display all sub folder under the selected folder, यही सही आंसर है हमारा। यानी जो भी हमारा सेलेक्टेड फोल्डर होगा उसके अंदर के सारे सब फोल्डर को देखने के लिए हम ये वाली शॉर्टकट की का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। हिंदी में भी देख लीजिए, यही सही आंसर होगा। यानी कि चयनित फोल्डर के अंतर्गत सभी सब फोल्डर प्रदर्शित करने के लिए आप क्या करेंगे, विंडो वो नम लॉक वाली की के साथ एस्ट्रिक वाली की को दबा देंगे नंबर पैड से। अगले क्वेश्चन को पढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़ते हैं। क्या कह रहा है, which of the following is an example of the input device in the computer. निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर में इनपुट डिवाइस का उदाहरण है? Very simple question. Input device में कीबोर्ड, माउस सबसे पहले हमारे दिमाग में आने चाहिए। आउटपुट डिवाइस में मॉनिटर, प्रिंटर, और स्टोरेज डिवाइस में पेन ड्राइव, मेमोरी कार्ड, ये सब आ जाते हैं। तो कह रहा है इनमें से इनपुट डिवाइस का उदाहरण कौन सा है? मॉनिटर एक आउटपुट डिवाइस है, गलत हो गया। स्पीकर एक आउटपुट डिवाइस है, गलत हो गया। प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है, गलत हो गया। ये क्या लिखा है, टच स्क्रीन। बेटा यहाँ पर है ना एक गड़बड़ी है। आप बोलेंगे सर आपने टाइपिंग में मिस्टेक कर दी है या कुछ एग्जाम में गड़बड़ी हुई है, तो बेटा बात यह है कि एग्जाम में गड़बड़ी हुई है। आप बोलेंगे सर SSC के एग्जाम में, हाँ, क्योंकि ये पीवाईक्यू है, प्रीवियस ईयर पेपर में आए हुए क्वेश्चन। तो बेटा ऐसा होता है कि SSC यानी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन है ना, कभी ना कभी क्वेश्चन में, ऑप्शंस में या आंसर की में गड़बड़ी जरूर करता है। ये इतिहास रहा है SSC का पुराना।
फिर बाद में करेक्शन भी होता है। तो ये ध्यान रखना बेटा कि जब ये क्वेश्चन पूछा गया तो मैं समझता हूं कि जिनको मॉनिटर प्रिंटर स्पीकर पता है वो तो आउटपुट डिवाइस उन्हें तो पता ही होता ही है। लोगों ने टच स्क्रीन को है ना टिक कर दिया होगा इनपुट डिवाइस के केस में, बट मैं आपको बता दूं कि जो टच स्क्रीन हमारे लैपटॉप वगैरह में आती हैं या स्मार्टफोन के अंदर लगी हुई आ रही हैं बेटा, वो वो है ना एक्सेप्शन होती है। एक्सेप्शन का मतलब ये अपवाद है, क्योंकि इनको इनपुट आउटपुट बोथ डिवाइस कहा जाता है। जैसे कंप्यूटर में इनपुट डिवाइस अलग होती हैं, आउटपुट डिवाइस अलग होती हैं, है ना, स्टोरेज डिवाइस अलग होती हैं, बट कुछ डिवाइसेस को है ना इनपुट आउटपुट बोथ की कैटेगरी में रखते हैं, उनमें टच स्क्रीन आता है। टच स्क्रीन अकेला एग्जांपल नहीं है, टच स्क्रीन के साथ साथ साउंड कार्ड हो गया, या जैसे डिजिटल कैमरा या हैंडी कैम होते हैं, या मॉडेम है इंटरनेट के केस में, या एक एनआईसी भी आपने नाम सुना हो, ये सब है ना इनपुट आउटपुट बोथ की कैटेगरी में रख दिए जाते हैं। तो यहाँ जो है ना ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से हमारा कोई भी सही आंसर नहीं है, ठीक है, कोई भी सही आंसर नहीं है। टच स्क्रीन भी इनपुट डिवाइस नहीं है बेटा, वो इनपुट आउटपुट बोथ होती है। तो ऐसी गड़बड़ी है ना एग्जाम में की गई, और अगर होती भी है तो टेंशन वाली बात नहीं है, वो तो किसी ना किसी तरीके से सही करवाई जाएगी, है ना, ऑब्जेक्शन लगाए जाएंगे। हम चाहते हैं ना तो इस क्वेश्चन को ठीक कर लेते हैं, यानी कि टच स्क्रीन की जगह ना कोई और नाम लिख देते हैं जो इनपुट डिवाइस का एग्जाम्पल है, पर हम ये दिखाना चाहते थे कि एग्जाम में क्वेश्चन में गड़बड़ी दी गई थी। देखो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि net banking is also known as, net banking को और क्या किस नाम से भी जाना जाता है, e commerce, e banking, e process या ई ट्रांसफर। तो बेटा इसका सिंपल सा आंसर है ई बैंकिंग। आप ई बैंकिंग बोल दो, नेट बैंकिंग बोल दो या ऑनलाइन बैंकिंग बोल दो, एक ही बात है। यानी इंटरनेट के थ्रू जो आप बैंक से रिलेटेड काम कर रहे हैं ना, उसी को generally e banking, net banking कहा जाता है। अगला question, which of the following types of hackers also known as crackers hack to gain unauthorized access to system and harm it operational operations और स्टील सेंसिटिव इंफॉर्मेशन। निम्नलिखित में से किस प्रकार के हैकर, जिन्हें क्रैकर के नाम से भी जाना जाता है, किसी सिस्टम तक अनाधिकृत पहुंच प्राप्त करते प्राप्त करने और उनके संचालन को नुकसान पहुंचाने या संवेदन संवेदनशील जानकारी चुराने के लिए हैक करते हैं। बड़ी लंबी चौड़ी सी कहानी लिखी गई है यहाँ पर हिंदी और इंग्लिश भाषा में, बट इसका सिंपल सा मीनिंग है वो मैं आपको समझा देता हूँ। देखो बेसिकली यहाँ पर बात चल रही है हैकर्स की। हैकर का सिंपल सा मीनिंग होता है कि वो व्यक्ति जो अनऑथराइज एक्सेस करे, यानी कि अनाधिकृत घुसपैठ करे, मतलब जहां उसे नहीं जाना चाहिए, जिस चीज को उसे यूज नहीं करना चाहिए, वो भी अगर वो यूज कर रहा है तो उसी को हैकर कह देते हैं। अब हैकर में बेटा बात ये आती है, तीन तरीके के हैकर हो सकते हैं, जैसे यहाँ पर भी लिखा हुआ है व्हाइट हैकर, ब्लैक हैकर और ग्रे हैकर। तो इनको समझ लीजिए, फिर आंसर बताऊंगा। देखो सबसे पहले समझिए ब्लैक हैकर। ये ब्लैक हैकर ही होते हैं अच्छा, हैट शब्द भी इस्तेमाल होता है, ये भी ध्यान रखना। ब्लैक हैट, वाइट हैट है ना, ग्रे हैट। ग्रे हैट का मतलब वो समझ लो टोपी पहना रखी है किसी को, काले रंग की, सफेद रंग की, ग्रे कलर की, रेड कलर, ऐसे समझ लीजिए। तो बेसिकली सबसे पहले ये समझ लो कि ब्लैक हैट हैकर्स वो होते हैं जो इलीगल काम करते हैं, हमेशा गलत काम करने वाले। और वाइट हैट हैकर्स वो होते हैं जो एक लीगल काम करते हैं। जैसे मान लो कोई हैकर है जो सरकार के लिए, प्रशासन के लिए काम कर रहा है, तो वो लीगल हो गया ना। और ग्रे हैट हैकर्स वो लोग होते हैं जो कि क्रिमिनल तो नहीं होते हैं, यानी कि वो अपराधी तो नहीं है, बट हाँ ये है कि वो इन चीज़ों को, इन चीज़ों की नॉलेज रखते हैं अपने पास, मतलब हैकिंग वगैरह की नॉलेज है उनके पास, बट किसी तरीके का गलत काम नहीं कर रहे, उनको ग्रे हैट हैकर्स कह दिया जाता है। रेड जनरली नहीं होता है, तीन ही प्रकार के होते हैं। तो क्वेश्चन में क्या कह रहा था कि कौन से हैकर्स होते हैं जिनको क्रैकर भी कहा जाता है, ठीक है। और कह रहा है कि hack to gain unauthorised access, यानी अनाधिकृत उपयोग कर रहे हैं, और स्टील सेंसिटिव इंफॉर्मेशन, यानी कि कोई मुख्य इंफॉर्मेशन है या इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है उसे चुराने का काम करते हैं, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, यानी ब्लैक हैट हैकर्स। यही तो बता रहा था, जो हमेशा इलीगल काम करे, इलीगल, तो वो ब्लैक हैट हैकर्स कहलाएगा। अगला क्वेश्चन ये कह रहा है identify whether the following statement are true और false with with reference to MS Word 2010। ये मैं आपको बता दूं, ये इंग्लिश में लिखा है, इसका हिंदी अनुवाद आगे है हमारे पास, तो दोनों ही आप पढ़ सकते हैं कि पहचाने कि एम एस वर्ड 2010 के संदर्भ में निम्नलिखित कथन, निम्नलिखित में से कौन से कथन गलत हैं या सत्य हैं, ये बताना है आपको, ठीक है। चलो इंग्लिश वाला देख लेते हैं, हिंदी वाला आपने पढ़ लिया। ये कह रहा है टेम्पलेट, ये शब्द ध्यान रखना, टेम्पलेट ये क्या होता है? टेम्पलेट शब्द का मीनिंग ये है कि जो चीज आपको पहले से बना के दे दी जाए, आपको बस काम करना है उसके ऊपर, उसे टेम्पलेट कहते हैं। तो कह रहा है a template can be selected while creating a new document, यानी अगर आप कोई नया दस्तावेज बनाने जा रहे हैं तो वहां पर आपको पहले से टेम्पलेट बनी हुई मिल सकती है या मिलेंगी, तो आंसर है हाँ मिलती है। जब आप एम एस वर्ड में काम करते हैं ना, एम एस वर्ड की बात चल रही है, तो जब आप एम एस वर्ड में काम करते हैं ना तो वहां पर पहले से कुछ टेम्पलेट्स आपको मिल जाएंगी। ये टेम्पलेट किसी न्यू डॉक्यूमेंट की हो सकती है, ब्लैंक डॉक्यूमेंट की हो सकती है, किसी कैलेंडर को बनाने की हो सकती है, किसी रिज्यूम को बनाने की हो सकती है। ऐसे कई सारी टेम्पलेट्स है ना आपको देखने को मिल जाती हैं, जिनका यूज आप किसी न्यू डॉक्यूमेंट को क्रिएट करने से पहले आ, कोई भी टेम्पलेट चूज करके कर सकते हैं। तो ऑप्शन ए तो हमारा मतलब ये वाला तो सही है, ठीक है। बाकी कह रहा था keyboard shortcut key for going to the end of the document is shift plus end. ये कह रहा है कि शिफ्ट प्लस एंड जो शॉर्टकट की है इसे मुख्य दस्तावेज के अंत में पहुंचा जा सकता है, तो आंसर है नहीं बेटा, कंट्रोल से पहुंचा जा सकता है, ये तो नहीं होता। आप है ना कंट्रोल वाली की दबाइए और एंड वाली की दबा दीजिए, तो आपका जो मेन डॉक्यूमेंट है एमएस वर्ड का, यानी यूं कहिए कि एमएस वर्ड में सबसे लास्ट में जो आपने लिखा होगा एमएस वर्ड की फाइल में, वहां अगर आपको पहुंचना है तो कंट्रोल प्लस एंड दबा दीजिए। तो सेकंड वाला क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो सही आंसर क्या हो जाएगा हमारा, फर्स्ट ट्रू सेकंड वाला फॉल्स, फर्स्ट ट्रू सेकंड वाला फॉल्स, ठीक है।
I hope so है ना, मेरा पढ़ाना, मेरा समझाना, मेरा एक्सप्लेनेशन एक्सप्लेनेशन आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। और इसी तरीके के क्वेश्चन है ना एग्जामों में पूछे गए। मैं फिर से बता दूं आप सभी लोगों को कि एक प्रॉपर तरीके से, सिलसिलेवार तरीके से, स्ट्रेटेजिक तरीके से अगर आप इन सभी चैप्टर्स को, टॉपिक्स को पढ़ेंगे ना, तो ये क्वेश्चन यूं आसानी से सॉल्व हो जाते हैं, ठीक। अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि which of the following is not a part of an email address, यानी कि एक ईमेल एड्रेस का इनमें से आ, कौन सा हिस्सा नहीं होता है। जैसे है ना कोई ईमेल का एक ईमेल एड्रेस का एग्जांपल लिख लेते हैं पहले, है ना। जैसे एक ईमेल एड्रेस मान लो ऐसे बनाया गया हो, Yatendra at the rate Gmail dot com, ये कोई ईमेल एड्रेस या ईमेल आईडी है। अब इसमें आप देख लो, ये वाला सिंबल है एट द रेट वाला, हाँ ये रहा। इसको बेसिकली सेपरेटर कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। और ये सेपरेटर है ना दो पार्ट में ब्रेक करता है किसी भी ईमेल एड्रेस को। ये पहले वाला पार्ट कहलाता है यूजर नेम और सेकंड वाला पार्ट कहलाता है डोमेन नेम, ठीक है। तो एट द रेट वाला सिंबल है, हाँ है। फोटो, किसी ईमेल एड्रेस में फोटो कैसे हो सकती है? ऐसे तो यही आंसर होगा हमारा। कह रहा है ना ईमेल एड्रेस का हिस्सा नहीं है तो फोटो नहीं होगा, बाकी यूजर नेम है, हाँ ये रहा यूजर नेम। और email service provider domain, email service provider domain कह दो या डोमेन नेम कह दो, एक ही बात है, तो ये भी होता है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा बेटा हमारा यहाँ पर, ऑप्शन बी यानी कि फोटो। अगला क्वेश्चन पढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोल रहा है कि विच ऑफ द फॉलोइंग, अच्छा इसका भी हिंदी है हमारे पास, हिंदी अनुवाद, वो भी आप देख सकते हैं। चलो पढ़ते हैं इस क्वेश्चन को, क्या कह रहे हैं, which of the following option is the correct classification of volatile secondary memory on the basis of data retention capacity. Question को ना बेकार में बड़ा बनाने की कोशिश की गई है, वरना एक सिंपल सा आंसर है इस क्वेश्चन का और सिंपल सा मीनिंग भी है। एक बार फिर से पढ़ लो, कह रहा है which of the following option is the classification of volatile secondary memory. यहीं से ही पता चल गया था इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा, वॉलेटाइल सेकेंडरी, ओ सॉरी माफ कीजिएगा, सेमीकंडक्टर। वॉलेटाइल और सेकेंडरी शब्द तो दोनों एक साथ आ ही नहीं सकते हैं। क्यों नहीं आ सकते? क्योंकि जो सेकेंडरी मेमोरी होती है हमारे कंप्यूटर में वो वॉलेटाइल नहीं होती, वो नॉन वॉलेटाइल होती है। तो माफ कीजिएगा, एक्चुअली वॉलेटाइल सेमीकंडक्टर मेमोरी लिखा हुआ है ना, तो देखो सिंपल सा मीनिंग है, वॉलेटाइल सेमीकंडक्टर मेमोरी लिख लो या फिर केवल ये शब्द बोल दो वॉलेटाइल मेमोरी, ये बोल दो बस। और हमें पता है कि हमारे कंप्यूटर में वॉलेटाइल मेमोरी कौन सी होती है, रैम, रैंडम एक्सेस मेमोरी। मतलब कंप्यूटर की पावर को अगर बंद कर दिया जाए तो ये मेमोरी अपना डाटा लॉस कर देगी, इसीलिए इसको वॉलेटाइल मेमोरी कहा जाता है। पर ये ध्यान रखना कि रैम क्या ना मेनली दो टाइप होते हैं, एक एस रैम जिसको स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी और एक डी रैम जिसको डायनेमिक रैंडम एक्सेस मेमोरी कहा जाता है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा बेटा, option C is the right answer, यानी कि स्टैटिक रैम और डायनेमिक रैम। ठीक है, अगला क्वेश्चन पढ़िए, स्टैटिक रैम और डी रैम। नेक्स्ट क्वेश्चन पर जाते हैं।
क्या बोल रहे हैं कि what is the diameter of the Blu-ray disc. Blu-ray disc का व्यास कितना होता है? पहली बात तो ये ब्लू रे डिस्क क्या होती है, देखो बेटा आपको ये पता होना चाहिए कि हमें अगर डाटा स्टोर करना है तो इसके लिए ना हमें ऑप्टिकल डिस्क मिलती है, ठीक है। इनका इस्तेमाल हमने कभी ना कभी किया ही होगा डाटा को स्टोर करने के लिए। और इन ऑप्टिकल डिस्क में हमारे सामने तीन एग्जाम्पल होते हैं, सीडी, डीवीडी और तीसरा होता है बीआरडी, ठीक है। इन तीनों को ही ऑप्टिकल डिस्क कहा जाता है। CD compact disc, DVD digital versatile disc या डिजिटल वीडियो डिस्क भी बोल देते हैं इसको, और बीआरडी ब्लूरे डिस्क होता है। ये तीनों ही है ना ऐसे गोल तश्तरी जैसी दिखाई देती है, गोल प्लेट जैसी, है ना, और इनको डाटा को स्टोर करने के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है। सीडी में कम डाटा स्टोर होता है, है ना, 700 मेगाबाइट का। डीवीडी में 4.7 यानी 4.7 जीबी यानी गीगाबाइट का डाटा स्टोर होता है। फिर इससे भी ज़्यादा अगर डाटा आपको स्टोर करना है तो फिर ब्लूरे डिस्क का इस्तेमाल करते हैं, जैसे 25 जीबी, 50 जीबी और इन सम केसेस 300 जीबी तक का डाटा स्टोर किया जा सकता है ब्लूरे डिस्क में, ठीक है। तो ये डाटा को ज़्यादा स्टोर करने के लिए इस्तेमाल में लाई जाती है, ठीक। अब क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है कि ब्लूरे डिस्क का डायमीटर क्या होता है। अब ब्लूरे डिस्क एक गोल तश्तरी जैसी दिखती है ना, तो अगर कोई चीज सर्किल यानी गोल है तो उसका डायमीटर यानी कि व्यास होगा या नहीं? बिल्कुल होगा। तो ब्लूरे डिस्क का जो डायमीटर होता है बेटा वो 120 mm का होता है, यानी 120 मिलीमीटर का। और अगर मिलीमीटर की जगह इंचेस में लिखा जाए तो 4.75 इंचेस भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है जी, नोट कर लीजिए। अगले क्वेश्चन पे चलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि which of the following refers to the layout arrangement of the different devices in the network. निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प किसी नेटवर्क में विभिन्न उपकरणों की लेआउट व्यवस्था को संदर्भित करता है? देखो सिंपल सा मीनिंग बता दूं, इस क्वेश्चन की भाषा थोड़ी सी टफ है वरना मीनिंग सिंपल सा ही है। कह रहा है ना layout arrangement of different devices in a network, यानी कि जितनी भी डिवाइसेस लगी हुई हैं किसी नेटवर्क के अंदर उनको अरेंजमेंट की बात है, उनके अरेंजमेंट की बात चल रही है, उनको व्यवस्थित करने की बात हो रही है ना, उनकी व्यवस्था बनाने की बात हो रही है। तो इसका सिंपल सा मतलब है हम बात कर रहे हैं नेटवर्क टोपोलॉजी की। टोपोलॉजी शब्द का बेसिकली मीनिंग होता है नेटवर्क आर्किटेक्चर, या फिर इसको डिजाइन ऑफ नेटवर्क के नाम से भी बोला जाता है। यानी सिंपल सा मतलब है कि जब कंप्यूटर्स को आप एक दूसरे के साथ कनेक्ट करते हैं तो आप पहले उनका डिजाइन तैयार करते हो कि कैसे कनेक्ट करना है, या आर्किटेक्चर बनाते हो कि कंप्यूटर कैसे कनेक्ट होंगे। तो वो कंप्यूटर व्यवस्थित ही तो हो रहे होते हैं, उनका अरेंजमेंट ही तो आप कर रहे हो, तो इसको क्या बोलते हैं, टोपोलॉजी कह दीजिए, ठीक है। एक बात और ध्यान में रखिएगा, जैसे नेटवर्क टोपोलॉजी है ना, इसे आप समझ सकते हैं जैसे हमारे घर का मैप या नक्शा होता है। हमारे घर में है ना कमरे होते हैं, रूम्स, तो वो कैसे बनेंगे ये सब चीज़ है ना हम कागज़ पर मैप के थ्रू बना लेते हैं, नक्शे में बना लेते हैं। ऐसी नेटवर्क में कंप्यूटर्स कैसे कनेक्टेड होंगे, इनका अरेंजमेंट, इनकी व्यवस्था जो बनाई जाती है उसको टोपोलॉजी के नाम से बोल देते हैं। अगला क्वेश्चन ये कह रहा है in Windows OS when you delete an item from any of the drives drive by marking, नहीं मार्किंग नहीं मेकिंग, मैं फिर से पढ़ देता हूँ। In Windows OS when you delete an item from any of the drive by making use of the delete key और even by simply right clicking and selecting the delete option the item is move to. इसका हमारे पास हिंदी अनुवाद भी है, इसे भी आप पढ़ सकते हैं। ये वाला विंडोज ओएस में जब आप किसी ड्राइव से किसी आइटम को डिलीट कुंजी का उपयोग करके या यहाँ तक कि सरलता से हटाते हैं, राइट क्लिक करने और हटाएं विकल्प का चयन करने पर, हिंदी एकदम सही नहीं लिखी हुई है, ठीक है, इसमें बहुत सही हिंदी नहीं लिखी यहाँ पर है ना, कोई नहीं इंग्लिश वाला पढ़ लेता हूँ मैं, आपको इसका आंसर बता देता हूँ, इसको इसका मीनिंग समझा देता हूँ। तो वो बेसिकली यहाँ पर ये कहना चाह रहा है कि अगर आप है ना किसी भी फाइल को डिलीट कर देते हैं डिलीट वाली बटन को दबाकर कीबोर्ड से, या फिर आप किसी भी फाइल पर माउस से जब राइट क्लिक करते हैं तो जो ऑप्शंस आपके सामने आते हैं उनमें भी एक डिलीट नाम का बटन होता है, डिलीट नाम का ऑप्शन होता है। उससे जैसे ही आप किसी फाइल को डिलीट करेंगे तो डिलीट की गई फाइल कहाँ चली जाएगी बेटा, वो चली जाती है रिसाइकल बिन में। रिसाइकल बिन नाम का एक आइकन आपको है ना कंप्यूटर के डेस्कटॉप पर भी दिखाई देता है, एक डस्टबिन जैसा। तो जितनी भी डिलीट की गई फाइल होती हैं वो सब रिसाइकल बिन में चली जाती हैं। अगला क्वेश्चन ये कह रहा है in Windows 11 which of the following keyboard shortcut key is used to display and hide the desktop. Windows 10 में डेस्कटॉप को प्रदर्शित करने के लिए और छिपाने के लिए निम्नलिखित में से किस कीबोर्ड शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है। पहली बात तो डेस्कटॉप क्या होता है ये पता है ना, जब हम अपने कंप्यूटर को ऑन करते हैं और सबसे पहली स्क्रीन जो हमें दिखाई देती है उसी को डेस्कटॉप कहा जाता है। तो उस डेस्कटॉप को देखने के लिए, हाइड करने के लिए ये कह रहा है। अब देखने के लिए, हाइड करने के लिए मतलब देखो एक्चुअली होता क्या है कि जब आप कंप्यूटर में काम कर रहे होते हैं तो ढेर सारी फाइलें, एप्लीकेशन वगैरह ओपन करते जाते हो, और जैसे जैसे ये फाइलें या एप्लीकेशंस ओपन होती जाती हैं आपका जो फर्स्ट विजिबल स्क्रीन है यानी कि डेस्कटॉप वो छुप जाता है। और फिर उसे अगर आप एकदम से ही देखना चाहें, एकदम से डेस्कटॉप पर आना चाहें, देखना चाहें, तो आप एक शॉर्टकट की का इस्तेमाल कर सकते हैं जिसे विंडो डी कहा जाता है। Option C is the right answer. यानी आपको है ना कीबोर्ड से विंडो वाली की दबानी है, ये वाली की, और प्लस डी दबा देना, तो इसी को कह देते हैं शो the desktop. Desktop को देखने के लिए ये शॉर्टकट की आप इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखो, ये कह रहा है dash means sending data और a file from your computer on the internet. इसका मतलब ये है कि अपने कंप्यूटर से डाटा या फाइल को इंटरनेट पर भेजना। मतलब ये कह रहा है कि आप अपने कंप्यूटर से इंटरनेट के माध्यम से, यानी इंटरनेट का यूज करते हुए डाटा को भेज रहे हैं ना। Dash mean sending data और फाइल फ्रॉम your computer, यानी अगर ये आपका कंप्यूटर है और आप इस कंप्यूटर से, यानी ये आपका पीसी है, पर्सनल कंप्यूटर, और यहाँ से है ना आप कोई फाइल या डाटा भेज रहे हैं इंटरनेट की दुनिया में किसी भी कंप्यूटर पर, तो इस बात को क्या कहा जाता है? यही है ना लिखा हुआ कि मीन सेंडिंग डेटा और file from your computer on the internet. तो सिंपल सा मीनिंग है, इसको अपलोडिंग कह देते हैं। अगर इंटरनेट की दुनिया में रखे हुए किसी कंप्यूटर से कोई डाटा हमारे कंप्यूटर में आता है तो उसे डाउनलोडिंग कहते हैं, और हमारे कंप्यूटर से डाटा जा रहा है इंटरनेट की दुनिया में किसी कंप्यूटर पर तो उसे अपलोडिंग कह देंगे। ठीक है, ये वाला क्वेश्चन देखिए, ये हो गया, इसके ऑप्शन आगे लिखे हैं शायद, है ना, तो पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन ये कह रहा है कि which of the following is the complementary language that helps style the HTML markup code used to create and design website and web pages. Hindi में कहा जाएगा निम्नलिखित में से कौन सी एक पूरक भाषा है जो वेबसाइटों और वेब पेजों को बनाने और डिजाइन करने के लिए उपयोग किए जाने वाले HTML markup code को स्टाइल करने में मदद करती है। ऑप्शन देखो और मैं इसको समझाता हूँ। देखो एक्चुअली होता क्या है ना, जब हम किसी वेबसाइट या वेब पेज को बनाते हैं तो हमें वहां पर मार्कअप भाषा का इस्तेमाल करना होता है और वो मार्कअप भाषा HTML कहलाती है। यानी या उन मार्कअप भाषाओं में हम HTML का इस्तेमाल कर लेते हैं जिसको हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज के नाम से बोला जाता है। अगर आप कोई बेसिक वेबसाइट का वेब पेज बनाते हैं, ये बात ध्यान रखना कि वेबसाइट जो आप देखते हैं ना इंटरनेट पर, कोई भी वेबसाइट आप जो खोलते हैं वो बेसिकली ढेर सारे वेब पेजेस का कलेक्शन होती है, बहुत सारे वेब पेजेस को मिलाकर वेबसाइट बनती है, जो वेब पेजेस आपस में जुड़े भी होते हैं, इंटरलिंक होते हैं। तो उन वेब पेजेस को बनाएंगे पहले तो HTML भाषा का इस्तेमाल करके, फिर उनके ऊपर स्टाइल लगानी है, उनको और ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाना है, तब है ना एक स्टाइल लगा दी जाती है इनके ऊपर जिसे CSS कहा जाता है, यानी कि कास्केडिंग स्टाइल शीट। तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा। चलो मैं इसे एक और सिंपल एग्जांपल से समझाता हूँ और आपको समझ में आ जाएगा। जैसे है ना, अगर किसी एक्ट्रेस यानी कि कोई अभिनेत्री है, उसे आप विदाउट मेकअप देखना, बिना मेकअप के, तो समझ लो कि वो HTML है। और जब उसके ऊपर मेकअप कर दिया जाए, उसे सुंदर बना दिया जाए, तो समझ लो कि उस HTML के ऊपर CSS apply कर दिया गया है। तो कोई भी वेबसाइट का वेब पेज जब आप देखते हैं ना, वो आपको अट्रैक्टिव या आकर्षक दिखाई देता है, तो इसका मतलब कि उस HTML pages के ऊपर CSS styles apply की गई हैं, तब जाके उसका लुक अच्छा आ रहा है, दिखाई दे रहा है। ठीक है, अगला क्वेश्चन ये कह रहा है कि an erasable programmable read only memory, अच्छा जिसको शॉर्ट में EPROM कहा जाता है, कह रहा है retains its content until it is expose to the, Hindi में कहा जाएगा एक erasable programmable read only memory EPROM अपनी सामग्री को तब तक बरकरार रखती है जब तक कि वह इसके संपर्क में ना आ जाए। किसके संपर्क में ना आ जाए? और पहली बात यह है क्या चीज, देखो ये बात हमें समझ में आनी चाहिए या पता होनी चाहिए कि डाटा को स्टोर करने के लिए एक मेमोरी इस्तेमाल में लाई जाती है जिसे EPROM कहते हैं, erasable programmable read only memory. और इस EPROM के अंदर जो डाटा हमने राइट किया है, स्टोर किया है, उसको हम इरेज भी कर सकते हैं, इसीलिए इसके नाम में इरेजेबल शब्द आता है। बट अगर इस erasable programmable read only memory को हम किसी एक ऐसी चीज के संपर्क में लाएं, या फिर इस बात को ऐसे कह सकते हैं कि EPROM के ऊपर कोई चीज डाली जाए, एक ऐसी चीज डाली जाए कि जिससे इसका डाटा डिलीट कर दिया जाए, मिटा दिया जाए, तभी इसको इरेजेबल कहा जाएगा। जैसे क्वेश्चन की भाषा में कहा गया ना, किसके संपर्क में आएगी, मतलब किसके संपर्क में जब तक, या ऐसे सिंपल सा ऐसा बोलते हो कि किसके संपर्क में आने के बाद इसका डाटा डिलीट होगा या मिटेगा, तो बेटा इसका सही आंसर है that is ultraviolet light या रेडिएशन, ये सही आंसर है। ठीक है जी, ये ध्यान रखना कि EPROM होती है ना, ultra so erasable programmable read only memory, इन EPROM के डाटा को इरेज करने के लिए, मिटाने के लिए बेसिकली अल्ट्रावायलेट रेडिएशन का इस्तेमाल किया जाता है। बेसिकली कुछ चैम्बर होते हैं बॉक्स टाइप के, जिनमें इन EPROM वाली चिप को निकाल के रख दिया जाता है, फिर उन पर अल्ट्रावायलेट रेडिएशन डाली जाती है, तब जाके उनका डाटा मिटाया जाता है। तो इस क्वेश्चन में ये बोल रहा है, समझ आ गया सभी को? ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन को पढ़िए और क्या होगा इसका सही आंसर। चलिए इस क्वेश्चन को पढ़ते हैं। ये कह रहा है which of the following is a mini DIN connector used to connect a keyboard and mouse to the PC compatible computer. निम्नलिखित में से कौन सा एक मिनी DIN connector है जिसका उपयोग कीबोर्ड और माउस को PC संगत कंप्यूटर से कनेक्ट करने के लिए किया जाता है? देखो इसको सिंपल सा क्वेश्चन बना देता हूं। सिंपल सा ये पूछा जा रहा है कि कीबोर्ड और माउस अगर आप अपने कंप्यूटर के साथ इस्तेमाल में ला रहे हैं, कीबोर्ड और माउस, तो कौन से कनेक्टर का इस्तेमाल किया जाता है, बस इतना पूछ रहा है। तो आप बोलेंगे सर आजकल कीबोर्ड और माउस जो हम अपने कंप्यूटर के साथ कनेक्ट करते हैं उनके साथ यूएसबी केबल होती है, यूनिवर्सल सीरियल बस केबल, तो उसको यूएसबी कनेक्टर कह देते हैं, जहां उन केबल को लगाया जाता है, तो यूएसबी कनेक्टर आंसर होना चाहिए। बट यहाँ तो कुछ भी नहीं है दे रखा ऐसा। तो इसका सिंपल सा मतलब है कि हम बात कर रहे हैं पुराने समय की। पहले पुराने समय में क्या होता था, जो डेस्कटॉप कंप्यूटर होते थे, डेस्कटॉप कंप्यूटर मतलब टेबल पर परमानेंट रखा हुआ एक कंप्यूटर जो हिलता डुलता नहीं था, एक ही जगह रखा रहता था, उसको डेस्कटॉप कंप्यूटर कहते थे। उस डेस्कटॉप कंप्यूटर में अगर आप कीबोर्ड और माउस की केबल लगाते थे ना, वो अलग अलग होती थी, उनके कलर भी हुआ करते थे। जैसे कि कीबोर्ड की अगर हम बात करें तो कीबोर्ड के केस में जो केबल या तार हम इस्तेमाल करते थे तो उस कीबोर्ड के आ, केबल के मुंह की तरफ, जहां उसका मुंह या माउथ होता है, वहां पर है ना पर्पल कलर दिखाई देता था हमें, बैगनी कलर। तो इससे पता चल जाता था कि वो केबल कीबोर्ड की है। और अगर माउस की केबल की हम बात करें, तार की, तो वहां उस केबल के मुहाने पर ग्रीन कलर हुआ करता था, हरा रंग, जिससे पता चल जाता था कि ये माउस की केबल है। तो जिस जगह पर ये केबल या तार लगाई जाती थी कंप्यूटर में, उसको basically P S by two port के नाम से बोलते थे। इस P S by two port को पर्सनल सिस्टम टू के नाम से भी बोला जाता है। तो बस ये ध्यान रखना, इस पर्सनल सिस्टम टू का इस्तेमाल पुराने समय में डेस्कटॉप कंप्यूटर के साथ कीबोर्ड माउस के लिए किया जाता था। कीबोर्ड के लिए जो पर्सनल सिस्टम पोर्ट होता था वो पर्पल कलर का, माउस के लिए ग्रीन कलर का होता था। और ये भी ध्यान रखना कि इस P S by two port के अंदर टोटल छः पिन का इस्तेमाल करते थे डाटा को स्थानांतरित करने के लिए। मतलब जब आप कीबोर्ड से कोई की दबाएंगे या माउस से कोई क्लिक करेंगे तो ये भी तो एक डेटा ही है जो कंप्यूटर के अंदर जाएगा, तो वो छः पिन के द्वारा कंप्यूटर में एंटर करता था। मतलब कनेक्टर्स जो होते हैं ना, उनमें पिन का कॉन्सेप्ट होता है, तो पिन के द्वारा डाटा अंदर जाता है। अगला क्वेश्चन पढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि which of the following keyboard shortcut key is used to enter the new line in the same cell in a worksheet in MS Excel 2010। Hindi में कहा जाएगा एमएस एक्सेल वर्कशीट में उसी सेल में एक नई लाइन दर्ज करने के लिए निम्नलिखित में से किस कीबोर्ड शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है। समझे नहीं? मैं समझाता हूं। देखो एक्सेल में जब हम काम कर रहे होते हैं तो हमारे सामने एक शीट खुलती है, इसको शीट, वर्कशीट या स्प्रेडशीट तीनों नामों से बोला जाता है। और यहाँ पर हमें रो और कॉलम से, रो और कॉलम के मतलब ये कॉलम और रो ये दिखाई देती हैं और इनके इंटरसेक्शन से यहाँ पर हमें सेल दिखाई देते हैं ना। तो ये जो डब्बे डब्बे आपको यहाँ पर बने हुए दिखाई दे रहे हैं इनको सेल्स कहा जाता है, ठीक। अब ये जो डब्बा आपको दिख रहा है इसको मैं बाहर निकाल लेता हूँ। ये क्या है? ये सेल है। अब आपने यहाँ पर लिखा हेलो, अब आप इसी सेल के अंदर नेक्स्ट लाइन पर जाना चाहते हैं यहाँ पर, तब आपको कौन सी शॉर्टकट की इस्तेमाल में लानी होगी? तो आंसर है बेटा ऑप्शन बी, यानी ऑल्ट प्लस एंटर दबा दीजिए। क्योंकि देखो अगर आप किसी भी सेल में हैं और आपने केवल एंटर दबा दिया तो आप फिर नीचे वाले सेल में आ जाओगे, फिर एंटर दबा दो तो और नीचे वाले सेल में आ जाओगे। बट सेम सेल के अंदर ही आपको नेक्स्ट लाइन पर जाना हो आगे कुछ लिखने के लिए, जैसे यहाँ लिखने के लिए, यहाँ लिखने के लिए, तो आपको फिर क्या करना होगा, ऑल्ट प्लस एंटर दबाना होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है the unit of the unit is that part of the CPU which control और direct the operation of the processor. वो यूनिट जो सीपीयू का वह भाग है जो प्रोसेसर के संचालन को नियंत्रित या निर्देशित करता है। देखो एक सिंपल सी बात बता रहा हूं, दिमाग में बिठा लेना, अगर कभी भी ऐसा कोई क्वेश्चन आए आपके सामने, सिंपल था, तुरंत आंसर कर देना चुटकी बजाते ही। अगर कभी कहा जाए कि सीपीयू, देखो ये जो प्रोसेसर लिखा है ना, ये प्रोसेसर को है ना सीपीयू भी बोलते हैं, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट को ही प्रोसेसर या माइक्रो प्रोसेसर के नाम से बोला जाता है, ठीक। खैर यहाँ पर सीपीयू लिख भी दिया है इन्होंने। बस ये समझ लो कि प्रोसेसर यानी सीपीयू को या प्रोसेसर यानी सीपीयू के ऑपरेशंस को जो डायरेक्शन दे या कंट्रोल करे, तो बेटा वो सीपीयू का खुद का ही अपना एक भाग होता है जिसे कंट्रोल यूनिट कहते हैं। मैंने आपको बताया था ना कि हमारे कंप्यूटर में जो सीपीयू लगा होता है उसके तीन पार्ट होते हैं, एक एएलयू, दूसरा सीयू और तीसरा एमयू। ठीक है ना बेटा, ये है सीयू कंट्रोल यूनिट। तो ये दिमाग में बिठा लेना कि सीपीयू को दिशा निर्देश देने का काम, कंट्रोल करने का काम उसका खुद का ही भाग होता है, that is control unit. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी यानी कि कंट्रोल यूनिट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला था CPU interact directly with the memory to perform read and write operation. CPU पढ़ने या लिखने, <laughs> अब यहाँ पर पढ़ने या लिखने हिंदी में लिख दिया गया है, जबकि ये शब्द यहाँ पर हिंदी में इस्तेमाल में नहीं लाए जाते, ठीक है, हिंदी ट्रांसलेशन में थोड़ी मिस्टेक है, ठीक है, मैनेज कर लीजिएगा। ये कह रहा है कि सीपीयू इंटरेक्ट कर रहा है किस मेमोरी के साथ रीड एंड राइट ऑपरेशन के लिए, है ना। सीपीयू पढ़ने या लिखने वाली संक्रियाएं करने के लिए डैश मेमोरी के साथ सीधे प्रतिक्रिया करता है, सीधे प्रतिक्रिया करता है। देखो सिंपल सा क्वेश्चन, अभी तो बताया था कि अगर ये सीपीयू है यानी कि सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है, तो ये सीधे है ना डाटा को रीड करने के लिए, राइट करने के लिए किस मेमोरी का इस्तेमाल करता है, तो आंसर है रैम। यानी कि अगर इसको डाटा उठाना है, डाटा की जरूरत है, तो वो रैम से ही करेगा, रैंडम एक्सेस मेमोरी से। अगर रैम में ना मिले तब आता है बीच में एक कॉन्सेप्ट जिसे कैशे मेमोरी कहते हैं। समझ में आ गया? तो यहाँ पर कहीं रैम लिखा हुआ है नहीं, रजिस्टर लिखा है, कैशे लिखा है, प्राइमरी लिखा है, सेकेंडरी लिखा है। तो बेटा ये यहाँ पर जो प्राइमरी लिखा है ना, यही बेसिकली रैम के लिए लिखा गया है, रैंडम एक्सेस मेमोरी के लिए। तो option C is the right answer, ठीक है ना। CPU basically read write operation के लिए किस मेमोरी के साथ डायरेक्टली इंटरेक्ट करता है, डायरेक्टली जुड़ा होता है, तो आंसर है प्राइमरी मेमोरी रैम के साथ। अब आप बोलेंगे सर रैम के कई सारे नाम होते हैं क्या? हाँ, रैम को कई सारे नामों से बोला जाता है। रैम रैंडम एक्सेस मेमोरी भी है, रैम वॉलेटाइल मेमोरी भी है, रैम प्राइमरी मेमोरी भी है और रैम मेन मेमोरी भी है, रैम रीड राइट मेमोरी भी कही जाती है। अगला क्वेश्चन ये कह रहा है in M S Excel तीन सौ पैंसठ dash is the between two columns is an indicator that we have hidden a column. यानी एम एस एक्सेल तीन सौ पैंसठ में दो कॉलम के बीच डैश इंडिकेटर होता है जिससे एक छुपा हुआ कॉलम दिखाई देता है। देखो इसको मैं आपको समझाता हूँ, इस क्वेश्चन का मीनिंग क्या है। देखो बेसिकली है ना, इस क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है बेटा कि जब आप एक्सेल में काम कर रहे होते हैं ना, तो आपको एक्सेल की शीट कुछ ऐसे दिखाई देगी और यहाँ आपको है ना कॉलम्स दिखाई देंगे और ये कॉलम की हेडिंग होती है अल्फाबेटिकल ऑर्डर में A B C D E F G. अब अगर कभी ऐसा हो कि आप इनमें किसी भी कॉलम को हाइड करना चाहते हैं तो हाइड कर सकते हैं? हाँ कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपने, आपको बी वाला जो कॉलम है इसको हाइड करना है, है ना, तो होगा क्या, जैसे बी वाला कॉलम आप हाइड करेंगे, ए और सी के बीच में ऐसे डबल लाइन सी बन के आ जाती है, मतलब पूरी नहीं आती, यहाँ होता है, मैं ऐसे समझा देता हूँ, जैसे ही है ना बी वाले कॉलम को आप हाइड करेंगे है ना, तो ऐसे हो जाएगा। देखो ये हो गया ए वाला कॉलम, फिर ये सी आ जाएगा क्योंकि बी तो आपने हाइड कर दिया, फिर डी आ जाएगा, फिर ई आ जाएगा, फिर एफ आ जाएगा और आगे, और ए और सी के बीच में ना ऐसे दो डबल लाइन आ जाती हैं। अगर कोई गौर से देखे ना तो उसे पता भी चल जाएगा कि ए और सी के बीच में किसी कॉलम को हाइड कर रखा है। तो बेटा ये किससे डिनोट कर रहा है, किससे दिखाया जा रहा है, डबल लाइन से। तो ये सही आंसर हो जाएगा हमारा। यही क्वेश्चन मैं पूछ रहा है कि अगर एक्सेल में किसी कॉलम को छिपा हुआ, हाइड हुआ दिखाना है हमें, तो उसका इंडिकेटर क्या है? उसका इंडिकेटर होता है डबल लाइन। दोनों कॉलम के बीच में एक डबल लाइन आ जाती है जिससे पता चल जाता है कि यहाँ पर किसी कॉलम को हाइड कर रखा है, छुपा रखा है। अगला क्वेश्चन पढ़िए। ये कह रहा है in email which of the following mode is or are included in the post office protocol POP. Email में निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से मोड पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल में शामिल होते हैं? सुनिए पहले, जब हमें ना हम बेटा ध्यान रखना है, जब भी हम किसी को ईमेल मैसेज सेंड करते हैं या ईमेल मैसेज किसी से प्राप्त करते हैं तो प्रोटोकॉल का जिक्र जरूर होगा। ये बात हमें ध्यान रखनी है कि इंटरनेट नेटवर्किंग में अगर एक छोटा सा तिनका सा भी कोई काम किया जा रहा है तो उसके पीछे कोई ना कोई प्रोटोकॉल ही जिम्मेदार होती है। तो ईमेल के केस में ना ये चार प्रोटोकॉल के नाम ध्यान रखना बेटा, SMTP, POP जिसमें POP का थ्री थर्ड वर्जन, और एक IMAP और एक माइम नाम की प्रोटोकॉल होती है। ये चार प्रोटोकॉल वर्क करती हैं अलग अलग कंडीशन में। Simple mail transfer protocol, post office protocol third version, और internet access, internet message access protocol और मल्टीपर्पज इंटरनेट मेल एक्सटेंशन। ये सारी प्रोटोकॉल्स के नाम है, फुल फॉर्म्स हैं। तो बेसिकली ये कह रहा है कि हम पीओपी प्रोटोकॉल की बात कर रहे हैं और पीओपी प्रोटोकॉल के केस में कौन से मोड होते हैं। कह रहा है ना इन ईमेल यानी ईमेल भेजने के समय पर या प्राप्त करने के समय पर which of the following mode included in the post office protocol. तो बेटा इसका सही आंसर है डिलीट मोड और कीप मोड दोनों, यानी both A and B. D option answer है इसका। इसका मीनिंग क्या है वो मैं समझा देता हूँ। डिलीट मोड और कीप मोड दोनों का मीनिंग ये है बेटा कि डिलीट मोड में ना ये कंफर्म कर लिया जाता है कि जिस ईमेल मैसेज को अभी प्राप्त किया गया था वो सर्वर से, मतलब मान लो प्राप्त कर लिया या डाउनलोड कर लिया गया है, वो सर्वर पे से हटा दी गई है या नहीं, ये कंफर्म करना होता है। जैसे मान लीजिए किसी सर्वर कंप्यूटर पे या किसी कंप्यूटर पे ईमेल मैसेज प्राप्त हुआ और फिर आपने उसे डिलीट कर दिया, तो ये कंफर्म करना कि ये यहाँ से कंप्लीटली डिलीट हो गई है, अब उसी को डिलीट मोड कह देते हैं, ठीक है। और कीप मोड का मतलब कि जब कोई ईमेल मैसेज किसी सर्वर पर या किसी सिस्टम पर आया है, प्राप्त हो गया है, इसका कंफर्मेशन मिल जाए तो उसे कीप मोड के नाम से बोल देता है। अब समझ में आ गया? ठीक, अगला क्वेश्चन पढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोल रहा है कि in MS Office 365 the table of authorities group can be found under which of the following tab. MS Office 365, बेटा मैं आपको फिर से बता दूं कि यहां पर जो MS Office लिख दिया ना, इसकी जगह MS Word होना चाहिए।
एम एस वर्ड, ठीक है, क्योंकि एम एस ऑफिस तो एक कंप्लीट पैकेज है ना, जिसके अंदर वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट तीनों आते हैं। तो ये कह रहा है कि इन एम एस वर्ड तीन सौ पैंसठ the table of authorities group can be found under the which of the following tabs. M S Word तीन सौ पैंसठ में टेबल ऑफ अथॉरिटी निम्नलिखित समूह में से निम्नलिखित में से किस टैब के अंतर्गत देखी जा सकती है। तो पहली बात तो आप रिवाइज कर लो, मैंने अभी थोड़ी देर पहले एम एस वर्ड के सारे टैब के नाम लिखकर बताए थे आपको, उनमें कौन कौन से टैब थे। देखना यहाँ पर वो नाम है, रिव्यू नाम का टैब भी था, व्यू था, रेफरेंसेस था, मेलिंग्स, ये सारे नाम मैंने लिखे थे, है ना। अभी एम एस वर्ड के सारे टैब जब लिख कर दिखाए थे। तो बेसिकली टेबल ऑफ अथॉरिटी की जब हम बात करते हैं ना, तो ये वाला जो टूल है ये मिलेगा आपको रेफरेंसेस के अंदर। अब इसका मीनिंग क्या है वो मैं आपको समझा देता हूँ। टेबल ऑफ अथॉरिटी बेसिकली है ना, आपको परमिशन देता है कि आप अपने डॉक्यूमेंट में लीगल लिंक्स दें। नहीं समझे? समझाता हूँ। आपने कोई किताब देखी है जिसमें रेफरेंसेस लिखे हो कि वो पैराग्राफ हमने फला फला जगह से लिया था, इस वेबसाइट से उठाया है, इस किताब से उठाया है। अगर इस तरीके के रेफरेंसेस आपको किसी एक जगह लिखे हुए दिखाई दें किसी किताब में, तो वो उन्हीं को टेबल ऑफ अथॉरिटी कहा जाता है। तो ऐसे ही एक टूल दे रखा है एम एस वर्ड के अंदर, जहां पर आप लीगल लीगल है ना लिंक्स डाल सकते हो, जहां से आप ये कंटेंट को उठा रहे हैं या टाइप कर रहे हैं एम एस वर्ड की फाइल में। अगला क्वेश्चन ये कह रहा है in M S Excel तीन सौ पैंसठ you can use dash when you want to change a cell reference within a formula without changing the formula itself. M S Excel तीन सौ पैंसठ में हम डैश का प्रयोग तब कर सकते हैं जब हम फॉर्मूले को बदले बिना उस फॉर्मूले के भीतर किसी सेल रेफरेंस को बदलना चाहते हैं। बड़ी डिफिकल्ट सी भाषा है, ऐसी भाषाएं तब समझ में आती हैं जब हमने एक्सेल के फॉर्मूले फंक्शन को अच्छे से पढ़ रखा हो। अब देखो इसका सही आंसर मैं आपको बता देता हूं और फिर इसे समझा भी देता हूं। इसका सही आंसर है बेटा इनडायरेक्ट। इसे समझो जरा। जब आप एक्सेल में कोई फंक्शन या फॉर्मूला लगा रहे होते हैं ना, तो ये ध्यान रखना हर एक फंक्शन या फॉर्मूले की शुरुआत होती है इक्वल टू के साइन से, और आप यहाँ पर लिखेंगे बेटा इनडायरेक्ट, ये है फंक्शन का नाम इनडायरेक्ट। अब ये बात भी ध्यान रखना कि एक्सेल में सेल रेफरेंस एक शब्द इस्तेमाल में लाया जाता है, और ये सेल रेफरेंस क्या होता है? Cell reference basically cell address को ही कहा जाता है। जैसे कि ए वन अगर लिखा हुआ है तो ये सेल रेफरेंस कहा जाएगा, अगर ए टू लिखा हुआ है ये भी सेल रेफरेंस है, ए थ्री लिखा है तो ये भी सेल रेफरेंस है, बी वन लिखा है तो ये भी सेल रेफरेंस है, बी टू लिखा है तो ये भी सेल रेफरेंस है, और बी थ्री लिखा है तो इसे भी सेल रेफरेंस ही कहा जाता है। बेसिकली ये सेल एड्रेस होते हैं, और ये कैसे कंसीडर किए जाते हैं वो आपको पता होना चाहिए कि जब आप एक्सेल में काम कर रहे होते हैं तो जो शीट आपको दिखाई दे रही है उसमें कॉलम्स दिखाई देंगे आपको ए बी सी डी के फॉर्म में, और रो यानी पंक्तियां दिखाई देंगी वन टू थ्री के फॉर्म में। तो जैसे ये वाला सेल है तो इस सेल का सेल रेफरेंस या सेल एड्रेस क्या होगा? आप बी कॉलम में देखो ये आ रहा है सेल, और कौन सी रो में आ रहा है? थर्ड रो में आ रहा है, तो ये सेल एड्रेस हो जाएगा बी थ्री, ऐसे लिखते हैं। ठीक है, अब आ जाओ मुद्दे पर। मुद्दे की बात यह है, जैसे मान लो किसी सेल रेफरेंस की हम बात करें यहाँ पर, जैसे मान लीजिए कोई सेल रेफरेंस है ना, कोई सेल रेफरेंस लिखा हुआ है, जैसे मान लीजिए बी टू, और बी टू सेल एड्रेस में यतेंद्र लिखा हुआ है, ठीक है, और मान लीजिए कोई सेल एड्रेस है बी थ्री, और बी थ्री सेल एड्रेस में लिखा हुआ है दैट इज बी टू। मतलब मतलब किसी सेल के अंदर तो हमने एक नाम लिख रखा है, और किसी सेल एड्रेस के अंदर या किसी सेल के अंदर है ना हमने दूसरे सेल का नाम लिख दिया है। समझ रहे हैं नहीं भाई? यही तो शीट थी हमारी, ये हमारी एक्सेल की शीट है, इसमें ए बी सी और डी कॉलम है और ये रो यानी पंक्तियां हैं, वन टू थ्री फोर ये पंक्तियां हैं। अब यहाँ पर बात चल रही है बी टू और बी थ्री की। बी टू हो गया ये वाला और बी थ्री हो गया ये वाला। तो बी टू में तो लिख दिया हमने यहाँ पर यतेंद्र, और बी थ्री में लिखा हुआ है बी टू, और बी टू क्या है? B two basically B two cell address है। यहाँ पर बी थ्री के अंदर जो हमने बी टू लिखा है ना, वो B two basically cell address लिख दिया हमने, या सेल रेफरेंस लिख दिया हमने। ये है मीनिंग। अभी भी नहीं समझ में आ रहा होगा, समझाऊंगा अभी। देखो अब इनडायरेक्ट नाम का फंक्शन लिखकर अगर आप यहां ये लिख दें बी टू, क्या लिख दें बेटा? बी थ्री लिख दें, सॉरी यहां पर लिखना बेटा आपको बी थ्री। जैसे इनडायरेक्ट नाम का फंक्शन लिखकर और आप यहां पर लिख दें बी थ्री, तो आप देखो होगा क्या, ये फंक्शन क्या करता है, ये देखेगा कि बी थ्री सेल एड्रेस पर क्या लिखा हुआ है। तो पता चला बी थ्री सेल एड्रेस पर लिखा हुआ है एक और सेल रेफरेंस या फिर एक और सेल एड्रेस जो है बी टू, तो फिर ये बी टू पे चला जाएगा और फिर देखेगा कि बी टू पे क्या लिखा हुआ है, यतेंद्र लिखा हुआ है, तो इसका सही आंसर आ जाएगा बेटा यतेंद्र। ये वो कहना चाह रहा था क्वेश्चन में। अब पढ़ो जरा एक बार क्वेश्चन। ये कह रहा है कि एम एस एक्सेल में you can use dash when you want to change the cell reference, यानी आपको सेल रेफरेंस तो चेंज करना है विद इन द फॉर्मूला, यानी फॉर्मूला के अंदर, but without changing the formula itself, यानी फॉर्मूला चेंज नहीं होना चाहिए, फॉर्मूला जैसे वैसे ही चेंज रखो, सेल रेफरेंस चेंज हो जाए उसके अंदर। देखा ना आपने, फॉर्मूला तो जैसा था वैसा ही है, बट सेल रेफरेंस चेंज हो रहा है। क्या चेंज हो रहा है कि ये क्या कह रहा है, इनडायरेक्ट फंक्शन या फॉर्मूला कह रहा है कि बी थ्री पे जाओ, और वो बी थ्री पे जाते ही है ना बी टू की वैल्यू को उठा कर देगा। क्यों? क्योंकि बी थ्री पर बी टू सेल एड्रेस का पता लिखा हुआ है और फिर बी टू पर यतेंद्र लिखा हुआ है, तो यतेंद्र आंसर दे देगा। समझ में आ रहा है? सेल रेफरेंस इसमें अंदर ही अंदर चेंज हो रहे हैं, मतलब बी थ्री पे जाओ, बी थ्री कह रहा है बी टू पे जाओ, और फिर बी टू पे जो लिखा हुआ वो आंसर दो, पर फॉर्मूला नहीं बदल रहा है। समझ में आया नहीं? इसमें एक कंडीशन और भी होती है कि अगर आप इनडायरेक्ट इनडायरेक्ट लिख दीजिए, ठीक है, और इसके बाद अगर डबल इन्वर्टेड कॉमा में अगर आपने बी थ्री लिख दिया, ये लिख दिया अगर आपने और एंटर दबा दिया, तो बेटा बी थ्री सेल एड्रेस में जो लिखा होगा वही सही आंसर आ जाएगा। फिर बी थ्री में क्या लिखा, बी टू लिखा हुआ है, तो बी टू आंसर आ जाएगा, ऐसे ही दे देगा ये। यानी अब ये है ना सेल रेफरेंस को चेंज नहीं करेगा, जो वहां लिखा हुआ वही आंसर दे देगा आपको। समझ में आया? डबल इन्वर्टेड कॉमा और बिना डबल इन्वर्टेड कॉमा से फर्क पड़ता है। ठीक है जी, समझ आ गया। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर था इनडायरेक्ट।
चलिए अगला क्वेश्चन पढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि in Windows 11 to open the file explorer you press the dash on the keyboard. ये तो हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। नहीं, फाइल एक्सप्लोरर को ओपन करना है ना। हाँ ये ये कर तो चुके हैं, ये क्वेश्चन दोबारा आ गया शायद। ये कह रहा है कि विंडोज 11 में फाइल एक्सप्लोरर को ओपन करने की कीबोर्ड शॉर्टकट की क्या है, तो option A is the right answer. आपको विंडो वाली की के साथ ई दबाना है। जैसे विंडो प्लस ई दबाएंगे तो आपके सामने फाइल एक्सप्लोरर ओपन हो जाएगा, जिसको विंडो एक्सप्लोरर भी कहा जाता है। और इस विंडो एक्सप्लोरर या फाइल एक्सप्लोरर के अंदर बेसिकली आपको आपके कंप्यूटर की सभी फाइल और फोल्डर एक ही जगह पर रखे हुए दिखाई दे दिए दिखाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन पढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि in computer memory the width of the bus, the width of the dash bus specify the maximum possible memory supported by the system. Hindi में कहा जाएगा कंप्यूटर मेमोरी में डैश बस की चौड़ाई विथ एक सिस्टम द्वारा समर समर्थित अधिकतम संभव मेमोरी को निर्दिष्ट करती है। ये क्वेश्चन यहां पर पूछा जा रहा है। ये क्वेश्चन समझ में आया क्या? ये क्वेश्चन समझ में आया नहीं? मैं समझाता हूँ। देखो इस क्वेश्चन को एक बार फिर से पढ़ लीजिए। The computer memory, मतलब in computer memory the width of the dash bus specify the maximum possible memory supported by the system. इसको ना सिंपल भाषा में कर देता हूँ। ये क्वेश्चन ये कहना चाह रहा है कि कंप्यूटर में जो बसेस का कॉन्सेप्ट होता है, ठीक है ना, उन बसेस में कौन सी बस ऐसी होती है जिसकी मदद से है ना कंप्यूटर की जो मेमोरी है उसके बारे में पता लगाया जाए या लगाया जा सके। तो बेटा ध्यान रखिए कि बसेस का काम होता है डाटा को ट्रैवल कराना कंप्यूटर के मदरबोर्ड पर, है ना, कंप्यूटर के अंदर। डेटा ट्रैवलर भी इन्हें कहा जाता है, जिसमें तीन बसेस होती हैं, address bus, data bus, control bus. और इन तीनों बसेस में जो एड्रेस बस होती है ये डायरेक्टली एसोसिएट होती है हमारे कंप्यूटर की रैम के साथ, रैंडम एक्सेस मेमोरी के साथ, ये डायरेक्टली जुड़ी होती है। ये बात ध्यान में रखनी है आपको। तो यहाँ जो लिखा है ना maximum possible memory supported by the system, इसका सिंपल सा मीनिंग ये है कि अधिकतम संभव मेमोरी की जो बात कर रहा है, ये कह रहा है कि हमारे कंप्यूटर की जो रैम है है ना, वो कितनी लगी हुई है, कितनी लगाई जा सकती है, ये कह रहा है यहाँ पर। ये किससे पता चल जाता है? ये एड्रेस बस से पता चल जाता है। ठीक है, चलो तो एक क्वेश्चन यहाँ पर और याद रख लेना कि अगर पूछा जाए कभी किसी एग्जाम में कि हमारे कंप्यूटर में जो एड्रेस बस होती है वो डायरेक्टली किस मेमोरी के साथ एसोसिएट होती है, जुड़ी हुई होती है, तो आंसर है इसका रैंडम एक्सेस मेमोरी यानी रैम के साथ। आगे देखो अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं, कह रहा है which of the following parts of the given URL is a domain name. दिए गए यूआरएल का निम्नलिखित में से कौन सा भाग एक डोमेन नेम होता है। ये आपको पूरा एक एग्जांपल दिया गया है और इसमें कह रहा है कि डोमेन नेम कौन सा होता है। आपको बेटा एक बात बताऊं, मैं ये एक एग्जांपल लिखता हूं, देखो W W W dot Facebook dot com. तो एक्चुअली पता है ये पूरा का पूरा है ना रिसोर्स नेम कहलाता है। अगर आप इस पूरे को देखें तो हम इसको रिसोर्स नेम के नाम से बोल देते हैं, ठीक है। इसमें डब्ल्यू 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 जो लिखा हुआ है ना, इसे बेसिकली सब डोमेन कहा जाता है। वैसे ये एक नेटवर्क का नाम भी आप कह सकते हो जिसका फुल फॉर्म है वर्ल्ड वाइड वेब। इसे ग्लोबल नेटवर्क नेम भी कह सकते हो, जो ये दर्शाता है कि पूरी दुनिया एक ग्लोबल नेटवर्क से जुड़ी हुई है। बाकी यहाँ इसे सब डोमेन भी कह दिया जाता है। ये जो लिखा है ना, इसको डोमेन कह देते हैं और इसको टॉप लेवल डोमेन के नाम से बोल दिया जाता है। कई बार पता है इस पूरे को भी डोमेन नेम बोल देते हैं, ठीक है जी। कई बार है ना फेसबुक डॉट कॉम जो पूरा लिखा हुआ है इसको भी पूरा डोमेन नेम कह दिया जाता है। बट अगर डॉट कॉम को अलग से आप बोलना चाहें, केवल डॉट कॉम को, तो इसको टॉप लेवल डोमेन नेम के नाम से बोला जाएगा। तो अब देखो ध्यान से सुनना, ये तो हो गया सब डोमेन, ये हो गया डोमेन और ये top level domain name. But in some cases Facebook dot com पूरे को भी डोमेन नेम कहा जाता है, ठीक है। अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग डोमेन नेम ही पूछा है, तो डोमेन नेम क्या होना चाहिए? या तो इंडिया को कह दो या फिर इंडिया डॉट इन को कह दो, बस इतना ही आंसर होना चाहिए। क्या ऐसा कहीं ऑप्शन में है? कहीं नहीं दे रखा। इसका मतलब ये सारे के सारे ऑप्शन गलत दिए गए थे SSC के द्वारा, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा। कहीं पर भी है ना ऐसा नहीं लिखा। इंडिया लिख देते तो भी ठीक था चलो, या इंडिया डॉट इन लिख देते किसी ऑप्शन में तो भी ठीक था। समझ में आ रहा है? ये तो पूरा पूरा का पूरा का पूरा कंसीडर किया जाए तो इसे रिसोर्स नेम कह देते हैं। ये कहलाता है सब डोमेन, ये कहलाता है डोमेन और ये टॉप लेवल डोमेन ये कहलाता है। समझ में आ गया? तो ये एक मिस्टेक हुई है इस क्वेश्चन में, और किसके द्वारा? SSC के द्वारा, यानी कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। पढ़िए क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन में ये बोल रहा है कि a dash is a computer program that can self replicate and propagate over the network. एक डैश कंप्यूटर प्रोग्राम होता है जो नेटवर्क पर स्व प्रतिकृति यानी सेल्फ रेप्लिकेट बना सकता है और फैल सकता है यानी प्रोपगेट हो सकता है। बेटा देखो इस क्वेश्चन में ना कुछ शब्दों को ध्यान में रखना और आंसर आ जाएगा। ध्यान रखना बेटा, यहाँ पर बात चल रही है मालवेयर की, यानी कि वो जो कंप्यूटर को खराब करने के लिए बनाए जाते हैं, कंप्यूटर नेटवर्क को खराब करने के लिए बनाए जाते हैं, जनरली ये बात चल रही है, यानी मालवेयर की बात चल रही है। तो पहली बात तो ध्यान रखना कि एक पॉइंट आ गया सेल्फ रेप्लिकेट, एक ऐसा प्रोग्राम जो रेप्लिकेट करता हो, अपनी कॉपीज बनाता हो और ओवर the network यानी नेटवर्क पर फैलता हो। इसको आंख बंद करके टिक कर दीजिए, इसका आंसर होगा वॉर्म। सेल्फ रेप्लिकेट शब्द है ना वायरस के साथ भी आता है कि यानी वायरस भी एक सेल्फ रेप्लिकेट प्रोग्राम होता है, अपनी कॉपीज बनाता है, बट वायरस इंटरनेट के नेटवर्क के केस में है ना जनरली कंसीडर नहीं किया जाता। समझ में आ रहा है? वायरस ऐसे बोला जाता है कि कंप्यूटर टू कंप्यूटर आप फैला रहे हैं, इंसान फैलाते हैं। तो अगर किसी क्वेश्चन की भाषा में दो चीजें देख लेना बस कि एक तो सेल्फ रेप्लिकेट प्रोग्राम शब्द लिखा हो और नेटवर्क के ऊपर फैल रहा है या नेटवर्क को खराब करने के लिए बनाया गया है, तो उसका सही आंसर होगा वॉर्म।
अगला देखो, Which of the following types of firewall operate at the network layer to examine incoming and outgoing packets? निम्नलिखित में से किस प्रकार का फायरवॉल नेटवर्क लेयर पर कार्य करते हुए इनकमिंग और आउटगोइंग पैकेट्स की जांच करता है? सबसे पहली बात ये आती है कि पैकेट क्या होता है। देखो पैकेट बेसिकली हमारे डेटा का ही नाम होता है जो किसी नेटवर्क पर ट्रांसफर किए जा रहे होते हैं। अगर मैं ये बोलूँ ना कि इंटरनेट नेटवर्किंग के थ्रू हमारा जो डेटा एक जगह से दूसरी जगह मूव कर रहा है वो किस रूप में, किस फॉर्म में होता है, तो आंसर है पैकेट की फॉर्म में। ठीक है, अब क्वेश्चन में क्या था कि which of the following type of firewall, firewall का इस्तेमाल किस लिए होता है? अभी थोड़ी देर पहले ही हमने पढ़ा था, सिक्योरिटी प्रोवाइड करने के लिए। ठीक है ना, तो फायरवॉल के बारे में यहाँ पर बात चल रही है और नेटवर्क लेयर पर बात चल रही है। अभी बात, अभी मैंने ये भी बताया था आपको कि जब नेटवर्किंग हम पढ़ते हैं तब हमें वहाँ पर एक ओएसआई मॉडल पढ़ना पड़ता है जिसको ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन मॉडल कहते हैं, और उसी मॉडल में लेयर्स के थ्रू समझाया जाता है कि कैसे एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर तक डाटा पहुंचता है, है ना। तो यहाँ दो बातें, दो तीन बातें पता चल गई हैं। एक तो डाटा का नाम यहाँ पर क्या है, पैकेट, मतलब किसी नेटवर्क में हम डाटा को भेज रहे होते हैं तो उसे पैकेट कहते हैं। फायरवॉल की बात चल रही है, नेटवर्क लेयर की भी बात चल रही है, है ना। तो बेटा इस, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है, ये बात चल रही है बेटा नेटवर्क लेयर की ना, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी पैकेट फिल्टरिंग फायरवॉल के नाम से उसे बोल दिया जाता है। समझ में आ गया सभी को? इसे पैकेट फिल्टरिंग फायरवॉल कह दिया जाता है। फायरवॉल शब्द यहाँ आगे लिखा हुआ नहीं है, बट पूछ तो फायरवॉल के बारे में रहा था ना। तो इसका सिंपल सा मीनिंग ये समझ लो, एक तकनीक या टेक्नोलॉजी है, एक टेक्निक है जिसमें पैकेट्स को है ना फिल्टर करके भेजा जा रहा है आगे। ऐसा हो सकता है ना कि किसी नेटवर्क के पास ढेर सारे पैकेट्स आ गए हों, ढेर सारा डाटा आ गया हो जो पैकेट की फॉर्म में है, तो वहां पर फायरवॉल की तो जिम्मेदारी होगी ना कि कौन से पैकेट्स को है ना फिल्टर करके नेटवर्क में आने दे, इनकमिंग करने दे, या फिर आउटगोइंग के टाइम पर भी ये काम किया जा सकता है। तो इनकमिंग और आउटगोइंग इन द नेटवर्क एक फायरवॉल जो ये काम कर रही होती है कि कौन से पैकेट्स जाने चाहिए, कौन से आने चाहिए, उसको पैकेट फिल्टरिंग फायरवॉल के नाम से ही बोल दिया जाता है। ठीक है, फायरवॉल के भी अपने कई सारे प्रकार होते हैं, जिनमें एक फायरवॉल पैकेट फिल्टरिंग फायरवॉल के नाम से जानी जाती है। अब सारे के सारे टाइप्स या प्रकार तो फिर हम क्लास में ही पढ़ेंगे, है ना, अभी तो क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, ये कह रहा है which of the following statement is और are correct for the email. Hindi में कहा जाएगा ईमेल के लिए निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन सही है। पहला कथन देखते हैं, a user can check the email header prior to download या डाउनलोडिंग। और दूसरा कह रहा है कि a user can partially download an email, यानी डाउनलोड करने से पहले यूजर ईमेल हेडर की जांच कर सकता है या यूजर एक ईमेल को आंशिक रूप से भी डाउनलोड कर सकता है। बेटा देखो, मैंने अभी बताया था ना कि ईमेल के केस में ना कुछ पर्टिकुलर प्रोटोकॉल्स काम करती हैं, जैसे S M T P, P O P, I map और माइम।
इनमें जो आईमैप नाम की जो प्रोटोकॉल होती है ना, इसे इंटरनेट मैसेज एक्सेस प्रोटोकॉल कहते हैं। ये ईमेल बेसिकली, ये प्रोटोकॉल बेसिकली ईमेल मैसेज के केस में दोनों ही काम के लिए इस्तेमाल में लाई जाती है, ईमेल मैसेज को सेंड करने के लिए भी और ईमेल मैसेज को रिसीव करने के लिए भी। फिर से सुन लो, ईमेल के केस में, ईमेल करने के केस में या ईमेल प्राप्त करने के केस में, दोनों ही केसेस में ये प्रोटोकॉल कंसीडर की जाती है, जिसे आईमैप कहते हैं। और इस आईमैप प्रोटोकॉल के थ्रू अगर ईमेल भेजा जा रहा है या प्राप्त किया जा रहा है, तब ये दोनों ही स्टेटमेंट हमारे ट्रू हैं। यानी कि हम ईमेल को डाउनलोड करने से पहले उसका हेडर चेक कर सकते हैं। अब आप बोलेंगे हेडर क्या चीज़ होती है? हेडर बेसिकली है ना एक सिक्योरिटी टेक्निक होती है जिससे ये जज किया जाता है कि कोई ईमेल सही है या खराब है। अगर वो ईमेल सही है तो फिर है ना उस ईमेल को इनबॉक्स में दिखाया जाता है, और अगर वो ईमेल खराब है या उसके साथ कोई ऐसा मैलिशियस कंटेंट जुड़ा हुआ है जो आपके कंप्यूटर को खराब कर सकता है या आपके साथ फ्रॉड कर सकता है, तो उसे फिर स्पैम में डाल दिया जाता है। आप देखते हैं ना आपके ईमेल अकाउंट में इनबॉक्स और स्पैम नाम के दो डब्बे होते हैं, दो बॉक्स होते हैं। तो स्पैम बेसिकली जंक ईमेल्स को कहा जाता है, खराब ईमेल्स को। तो ये सब जानकारी है ना हेडर से पता चल जाती है। हेडर एक सिक्योरिटी टेक्निक होती है। और क्या हम ईमेल को है ना आईमैप प्रोटोकॉल के थ्रू पार्शियली डाउनलोड कर सकते हैं, थोड़ा थोड़ा रूप में? हाँ कर सकते हैं, ये भी पॉसिबल है। तो दोनों ही स्टेटमेंट हमारे सही होंगे, बोथ वन एंड टू। क्लियर है बेटा? चलो अब आगे देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन में ये बोल रहा है कि in computer memory dash bus is used to transfer addresses between CPU and the main memory. Computer memory में सीपीयू तथा मुख्य मेमोरी, मुख्य मेमोरी का मतलब रैम के बीच पते यानी एड्रेसेस को स्थानांतरित करने के लिए डैश बस का उपयोग किया जाता है। देखो इसका तो सिंपल सा मीनिंग है, बसेस तीन प्रकार की होती हैं, डाटा बस, एड्रेस बस और कंट्रोल बस। तो एड्रेसेस वगैरह यानी किस डाटा का कौन सा एड्रेस है, किस लोकेशन से वो डाटा आ रहा है, इन एड्रेसेस को ट्रांसफर करने के लिए एड्रेस बस ही इस्तेमाल में लाई जाएगी। इसमें तो कुछ था ही नहीं। अगला क्वेश्चन पढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोल रहा है कि in file explorer of Windows 11, ठीक है, फाइल एक्सप्लोरर मतलब वही विंडो एक्सप्लोरर भी इसे कहा जाता है। तो file explorer of Windows 11 to reduce the space between the files select view then dash view, ये बोल रहा है। कह रहा है विंडोज 11 के फाइल एक्सप्लोरर में फाइलों के बीच के खाली स्थान को कम करने के लिए व्यू के बाद डैश व्यू का चयन किया जाता है। देखो जब आप फाइल एक्सप्लोरर ओपन करेंगे ना, तो फाइल एक्सप्लोरर ओपन करने के समय पर आपको वहां पर कई सारे टैब दिखाई देते हैं, जैसे कि आपको व्यू टैब दिखाई देगा, होम टैब दिखाई देगा, फिल्टर टैब दिखाई देगा, डिटेल भी दिखाई देगा। तो उसमें है ना ये जो व्यू वाला टैब है ना, इसके अंदर जैसे ही आप जाएंगे तो आपको एक और टूल मिलेगा जो शो के नाम से होगा, और शो के अंदर होता है कॉम्पैक्ट।
तो जैसे ही आप कॉम्पैक्ट पे क्लिक करेंगे तो आपको है ना बेसिकली क्या होगा, फाइल के जो बीच में स्पेस होता है वो कम होता हुआ दिखाई देगा। नहीं समझे? जैसे फाइल एक्सप्लोरर में ना ढेर सारी फाइलें दिखाई जा रही हैं, एक फाइल बताया जा रहा है यहाँ पर, मतलब ऐसे बताया जा रहा है कि आपके कंप्यूटर में इतनी सारी फाइलें हैं, वो ऐसे दिखाया जा रहा है, ये रही फाइल, ये रही फाइल, ये रही, इस तरीके से फाइलों के नाम दिखाए जा रहे हैं। तो जैसे ही आप इस कॉम्पैक्ट पे क्लिक कर दोगे ना तो अब ये फाइलों के नाम बहुत नज़दीक नज़दीक आ जाते हैं, इनके बीच के स्पेस कम हो जाते हैं। तो बस यही पूछा है कि फाइल एक्सप्लोरर में फाइलों के नाम के बीच में जो स्पेस है अगर वो रिड्यूस करना है, कम करना है, तो आप किस व्यू का इस्तेमाल करेंगे? तो आंसर है कॉम्पैक्ट व्यू का इस्तेमाल करेंगे। बेटा मैं आपको फिर से बता दूं, देखो ये सारे क्वेश्चंस जो मैं आपको करा रहा हूँ और जो एग्जामों में पूछे गए हैं, लास्ट ईयर ही पूछे गए हैं, इनको प्रॉपर तरीके से है ना अगर आप समझना चाहते हैं, हर एक क्वेश्चन का आंसर देना चाहते हैं ना, तो वो तभी हो सकता है जब आप प्रॉपर तरीके से क्लासेस देखें। आप डेफिनेटली मैं लिख कर दे रहा हूँ आपको कि आप एक बार ढंग से एक बार मेरी क्लासेस को सुन लीजिए या समझ लीजिए, आपको है ना सारे पॉइंट क्लियर होते जाएंगे। अभी चूंकि हम क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हैं तो इसलिए पूरा टॉपिक है ना एक ही क्वेश्चन में नहीं समझा सकते हैं, पर जिन बच्चों ने पहले से टॉपिक सही से पढ़ रखे हैं, सुन रखे हैं, उनको ये क्वेश्चन बड़े आसान लग रहे होंगे, फटाफट फटाफट आंसर दे रहे होंगे वो, ठीक है। तो मैंने जैसे कि बताया आपको कि आप मेरी लेटेस्ट क्लासेस हैं उनको तो ज्वाइन कर ही सकते हैं, ठीक है, लेटेस्ट लाइव क्लासेस वगैरह। बाकी कभी कोई डाउट आए तो आप मुझे विदाउट हेजिटेशन है ना व्हाट्सएप कर लीजिएगा, मैं जो भी डाउट होंगे वो भी आपके क्लियर कर दूंगा। नंबर नोट कर सकते हैं आप, eight double four double eight three two nine eight seven. Question पर आते हैं, क्या कह रहा है क्वेश्चन में? ये कह रहा है कि which of the following keyboard shortcut key is used to copy the selected item in Windows 11। Copy करने की बात आ रही है। अब देखो सीधी सी बात है, कॉपी करने के लिए ना एक शॉर्टकट की हम इस्तेमाल करते हैं, that is C T R L plus C, ये सभी को पता है। बट अगर ये शॉर्टकट की हमसे ना पूछी जाए या ये शॉर्टकट की हमें ना दी गई हो तो हमारे पास एक ऑप्शन और भी होता है, सी टी आर एल वाली की के साथ कीबोर्ड से इंसर्ट वाली की को दबा दीजिए। हमें पता है कीबोर्ड पर इंसर्ट वाली की भी मौजूद होती है, है ना। तो कहीं लिखा है कंट्रोल प्लस इंसर्ट, ये लिखा, ये सही आंसर है। अगला क्वेश्चन पढ़िए। क्वेश्चन में बोल रहा है कि a dash bit is a extra bit included with the binary message to make the total number of bits either odd और इवन। यानी डैश बिट एक अतिरिक्त बिट है जिसमें एक बाइनरी मैसेज शामिल होता है जो वंस कुल संख्या को या तो विषम या सम बनाता है। देखो इसका मीनिंग क्या समझाता हूँ। जैसे मान लो कोई बाइनरी मैसेज लिखा है one zero one zero one zero ऐसे लिखा है। अब इसमें कोई अतिरिक्त बिट डाल दी जाए, अतिरिक्त बिट हमेशा शुरुआत में डलेगी ये वाली, तो देखना आप टोटल कितनी बिट हो गई, एक दो तीन चार पाँच छः सात। अब सात क्या होता है, ऑड नंबर होता है। अब मान लीजिए यहाँ लिखा है one zero one zero one zero, अगर आप यहाँ पर भी एक अतिरिक्त बिट डाल दें जो कि होगी जीरो, ठीक है, बट जीरो की कोई वैल्यू नहीं होती। इसे ऐड करने के बाद भी है ना, इसे आप चाहें हटा सकते हैं। मतलब जीरो अगर किसी भी बाइनरी मैसेज में आगे सबसे पहले अगर लिखा हुआ है तो उसकी कोई वैल्यू नहीं होती, ठीक है ना, तो उसे चाहे तो हम हटा सकते हैं। तो अब कितनी कितनी डिजिट है यहाँ पर, one two three four five six, तो ये हो गई सिक्स। सिक्स क्या होता है, एक इवन नंबर यानी सम संख्या होती है, है ना। तो बेसिकली जो एक्स्ट्रा बिट है जिसके लगने से ये ऑड नंबर बन गया, है ना, जिसके यहाँ हटाने से ये इवन नंबर बन गया। तो इन एक्स्ट्रा बिट जो होती हैं किसी मैसेज में आगे, उन्हें क्या कहते हैं, उन्हें पैरिटी कहा जाता है, उन्हें पैरिटी बिट कहा जाता है, जिनको किसी सिक्योरिटी पर्पज से भी आगे जोड़ा जा सकता है, ठीक है। ये बात ध्यान रखना, किसी भी बाइनरी मैसेज में सबसे पहली वाली बिट कोई भी हो, जैसे one zero one zero one zero one zero, इसमें सबसे पहली वाली बिट को बेटा एम एस बी कहते हैं, यानी कि मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट, और सबसे लास्ट वाली बिट को एल एस बी कहा जाता है, यानी लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट कहा जाता है। ये बात को ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोल रहा है कि what protocol is commonly use for sending and receiving emails. ये तो अभी बताया था, ईमेल्स के ऊपर तो काफी क्वेश्चन पूछे हैं लास्ट ईयर, है ना। तो ये समझ लीजिए कि ईमेल हम कहाँ पढ़ते हैं, ईमेल को हमें पढ़ना होता है इंटरनेट वाले चैप्टर में, तो इंटरनेट वाला चैप्टर एक इंपॉर्टेंट चैप्टर होता है, ये ध्यान रखिएगा। तो क्वेश्चन में कह रहा है कि what protocol is commonly use for sending email and receiving, यानी ईमेल भेजने और प्राप्त करने के लिए सामान्यतः किस प्रोटोकॉल का इस्तेमाल किया जाता है। तो मैंने अभी बताया था आपको ईमेल के केस में चार प्रोटोकॉल काम करती हैं, S M T P, P O P या पी ओ पी थ्री और आई मैप और माइम। तो यहाँ पर कौन सा लिखा हुआ है नाम, एस एम टी पी लिखा हुआ है, यानी सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। ठीक है भाई, आगे देखो, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे और देखेंगे कि इसका क्या सही आंसर है। पढ़िए इस क्वेश्चन को इंग्लिश में, हिंदी में भी। चलिए पढ़ते हैं इस क्वेश्चन को एक बार। हिंदी वाला सेक्शन आपने पढ़ ही लिया होगा, इसे इंग्लिश में भी पढ़ लेते हैं। ये कह रहा है कि what is the purpose of the arithmetic logic unit, यानी ALU in a central processing unit. भाई अभी हमें पता चल गया कि सीपीयू के तीन भाग होते हैं, ALU, CU, MU, जिसमें सबसे पहले वाले भाग को एएलयू यानी कि अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट कहा जाता है। ठीक है, अब इसका काम पूछा है बस। ये कह रहा है it connects the CPU to peripheral device. Peripheral device का मतलब इनपुट आउटपुट डिवाइस जो कंप्यूटर में होती है उनको पेरिफेरल डिवाइस कहते हैं ना। तो ये पेरिफेरल डिवाइस को सीपीयू से जोड़ने का काम करता है ना बाबा ना, ये नहीं है। ये कह रहा है it control the speed of the CPU fan. CPU की जो फैन होती है, पंखा जिससे सीपीयू की गर्मी को कम किया जाता है, हीट को कम करते हैं, उसको कंट्रोल करता है ना। ये कह रहा है it manages the data flow between the CPU and memory. ये कह रहा है it manages the data flow between the CPU and memory. अच्छा, और पढ़ लेते हैं। ऑप्शन डी पर लिखा it execute program instructions by performing calculation and logical comparison. हाँ देखो सीधा सा आंसर है इसका ऑप्शन डी, ठीक है, ये भी नहीं है, ऑप्शन डी हमारा सही आंसर होगा। देखो वैसे तो नाम से ही पता चल रहा था ना, एएलयू का फुल फॉर्म क्या होता है, अरिथमेटिक एंड लॉजिक यूनिट। तो जहां पर लॉजिकल कंपैरिजन किया जा रहा हो, लॉजिकल कैलकुलेशन की जा रही हो, अरिथमेटिक कैलकुलेशन की जा रही हो, तो वो काम किसके द्वारा किया जा रहा होगा, एएलयू के द्वारा किया जा रहा होगा। तो इसको थोड़ा सा बस भाषा में ऐसे लिख दिया गया है कि यह गणनाएं और तार्किक तुलना करके प्रोग्राम निर्देशों को निष्पादित करता है। यही सही आंसर है हमारा। देखिए एक्चुअली क्या होता है ना, कुछ क्वेश्चंस में कीवर्ड्स होते हैं, कुछ क्वेश्चन में कीवर्ड्स होते हैं, उन कीवर्ड्स को देखते ही ना क्वेश्चन का आंसर पता चल जाता है कि ये आंसर होगा। समझ में आ रहा है? चलो, कह रहा है what is phishing in the context of network security. Phishing क्या चीज होती है, हिंदी में भी देख लो। नेटवर्क सुरक्षा के संदर्भ में फिशिंग क्या है? तो पहले तो मैं आपको बता दूं कि फिशिंग वगैरह होते क्या हैं। देखो जब है ना हम किसी नेटवर्क वगैरह से जुड़े होते हैं, इंटरनेट नेटवर्किंग की बात कर रहे होते हैं, तब बेसिकली है ना हमारे साथ कुछ दुर्घटनाएं घट सकती हैं और उन दुर्घटना में हमारा कोई भी सेंसिटिव डाटा चुराया जा सकता है, हमारी कोई डिटेल चुराई जा सकती है जिससे हमारे साथ कोई नुकसान हो जाए, हमारी कोई सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन चुराई जा सकती है, जैसे बैंक अकाउंट डिटेल, कोई ओटीपी है ना, कोई पिन नंबर, ये अगर कोई लीक कर ले, हमसे चुरा ले, है ना, तो ये सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन कहलाती हैं। और इन्हीं सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन को चुराए जाने के प्रोसेस को ही है ना फिशिंग कहा जाता है, जो यहाँ पर शब्द लिखा हुआ था, ठीक है, that is phishing. समझ में आ गया? तो ये मैंने आपको एक एक्सप्लेनेशन बताया फिशिंग का। अब ऑप्शन देख लेते हैं कौन सा सही है। ये कह रहा है type of malware that spread through the infected USB drive. नहीं, ये एक मालवेयर नहीं है, ये एक एक्टिविटी है जिसमें हमारे साथ एक दुर्घटना घट सकती है कि हमारी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन को कोई फ्रॉड तरीके से चुरा ले, तो तो नहीं होगा। ये कह रहा है एक अटैक है जिसमें that flood a network with the excessive traffic to disturb its operation, यानी एक ऐसा अटैक जिसमें अनावश्यक रूप से डाटा आपके नेटवर्क पर डाल दिया जाए ताकि नेटवर्क के सारे ऑपरेशन रुक जाएं। नहीं, ये भी नहीं है। जो मैंने एक्सप्लेनेशन दिया वो तो मैच नहीं कर रहा ना, इसलिए ये ऑप्शन नहीं है। सी पर लिखा है the social engineering attack that tricks users into revealing sensitive information. Hindi में कहा जाएगा कि ये एक ऐसा सोशल इंजीनियरिंग अटैक है। सोशल इंजीनियरिंग अटैक समझ रहे हो? सोशल इंजीनियरिंग अटैक का मतलब ये होता है कि एक ऐसा अटैक जिसमें आपके मनोविज्ञान, आपके मानसिक शक्ति को है ना पागल बनाते हुए, आपके दिमाग को पागल बनाते हुए ना आपसे कोई चीज जान ले। कहता ना कि अरे मेरे सामने किसी कोई व्यक्ति आया था और मेरे को ऐसी ऐसी बातें बोलने लगा, मैंने सारी इन्फॉर्मेशन बता दी, मुझको समझ में नहीं आया क्या पूछ रहा था, और पूछते जा रहा था और मैं बताते जा रहा था, है ना। तो अगर आपके दिमाग पर कोई हावी होने लगे, आपके दिमाग पर मनोवैज्ञानिक प्रभाव डालने लगे, तो उसी को सोशल इंजीनियरिंग अटैक कहा जाता है।
जिसमें आपकी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन को अगर निकाला जा रहा है, रिवील किया जा रहा है, तो उसी को क्या कहेंगे, फिशिंग कह देते हैं। बाकी चौथा ऑप्शन भी पढ़ लेते हैं, a type of computer worm, worm मतलब मालवेयर, नहीं ये भी नहीं होगा, तो option C is the right answer. समझ में आ गया? मैंने बताया ना कुछ कीवर्ड्स होते हैं जिनको देखते ही आंसर पता चल जाता है कि यही होगा। जैसे कि सेंसिटिव इंफॉर्मेशन को निकालने की कोशिश जहां पर होगी वो फिशिंग अटैक ही कहलाता है, इसको फिशिंग ट्रैप भी बोलते हैं। अगला क्वेश्चन ये कह रहा है what is the main purpose of BCC field in the email composition. अच्छा हिंदी में पढ़ लो। चलिए देखो, जब आप किसी को ईमेल करते हैं ना तब आपको तीन चीजें वहां पर मुख्यतः पता होनी चाहिए। एक होता है बेटा टू, एक होता है सीसी और एक होता है बेटा बीसीसी। टू का मतलब यहां पर वो ईमेल आईडी का लिखा जाना जिसको आप ईमेल मैसेज भेज रहे हैं। सीसी का मतलब होता है बेटा वो जगह यहां पर भी ईमेल आईडी ही लिखी जाएगी, समझ में आ रही है? सीसी यानी कि कार्बन कॉपी इसे कहते हैं, और ये वो जगह है यहां पर है ना जो ईमेल आईडी लिखी जाएगी, है ना, वो ईमेल आईडी है ना किसी और व्यक्ति की होगी जिसको एज ए कार्बन कॉपी आप ईमेल मैसेज भेजना चाहते हो। जैसे किसी मेन व्यक्ति को आप ईमेल मैसेज भेजेंगे ना तो उसकी ईमेल आईडी को तो आपको टू में लिखना पड़ता है, और अगर आप टू वाले व्यक्ति को ये दिखाना चाहते हैं कि देखो तुम्हें जो ईमेल मैसेज मैं कर रहा हूँ इसकी एक कॉपी मैं, इसकी कार्बन कॉपी बना के मैं इस व्यक्ति को भी भेज रहा हूँ, तो वो कार्बन कॉपी में डाल दिया जाएगा ईमेल एड्रेस। अब आप बोलेंगे सर दो व्यक्तियों को ईमेल एड्रेस, मतलब दो व्यक्तियों के ईमेल एड्रेस पर ईमेल भेज रहे हो क्या? हाँ, तो फिर है ना उन दोनों व्यक्तियों के ईमेल एड्रेस को टू में नहीं डाल सकते, यहाँ पे डाल दो। मतलब जितने व्यक्तियों को आप ईमेल मैसेज कर रहे हो सेम ईमेल मैसेज अगर आपको भेजना है तो टू में डाल दो। तो बेटा टू में जब ईमेल एड्रेसेस डाले जाते हैं, ईमेल आईडी डाली जाती है, तो हर एक ईमेल आईडी पर है ना इंडिविजुअल ईमेल चला जाता है। हमें ये नहीं करना, हमें क्या करना है, हमें टू वाले को दिखाना है, ये हमें टू वाले व्यक्ति को ये दिखाना है कि बेटा तुम्हें जो ईमेल मैसेज भेजा गया इसकी एक कार्बन कॉपी है ना, देखो इस आदमी को भी भेजी गई है, एक तरीके से डराने के लिए, दिखाने के लिए। तब है ना हम कार्बन कॉपी में ईमेल आईडी किसी दूसरे व्यक्ति की डाल देते हैं। अब इसे हो क्या रहा है, टू वाले व्यक्ति को ये दिख जाता है कि मेरी कार्बन कॉपी किसको भेजी गई है, मेरी ईमेल मैसेज की कार्बन कॉपी किसे भेजी गई है। और ऐसी सीसी वाला भी देख सकता है कि मुख्यतः टू में किसको ये ईमेल मैसेज भेजी गई है। फिर आता है blind carbon copy. Blind carbon copy में उस व्यक्ति की ईमेल आईडी डाली जाती है जिसको छुपाना होता है हमें। मतलब ये ब्लाइंड कार्बन कॉपी वाला तो ये देख सकता है कि टू में किसको ईमेल भेजी गई थी और सीसी में किसको भेजी गई है, पर टू और सीसी वाले ये दोनों ही है ना ब्लाइंड कार्बन कॉपी को नहीं देख सकते। ये कभी नहीं जान पाएंगे कि ब्लाइंड कार्बन कॉपी में और किस व्यक्ति को ये ईमेल मैसेज भेजा गया है। समझ में आ रहा है? ये इसका एक कॉन्सेप्ट होता है जो मैंने आपको समझाया।
मतलब इन तीनों को आपस में, मतलब तीनों लोगों को भेजना है आपको एक ही ईमेल मैसेज। एक को तो टू में रख दिया, एक को रखा कार्बन कॉपी में, एक को रख दिया ब्लाइंड कार्बन कॉपी में। और टू और सीसी तो दोनों आपस में देख सकते हैं। टू वाला देख सकता है कि मेरी ईमेल मैसेज की कार्बन कॉपी किसको गई है, और कार्बन कॉपी वाला भी देख सकता है कि मेनली किसको भेजा गया था ये ईमेल। और ब्लाइंड कार्बन कॉपी वाला क्या करेगा, दोनों को देख लेगा, बट दोनों ब्लाइंड कार्बन कॉपी वाले को नहीं देख सकते। समझ में आ गया? तो अब आते हैं ऑप्शन पर। ये कह रहा है to include the multiple main recipient in the single field. ये बेसिकली टू की बात चल रही है, यानी टू में ही है ना कई सारी ईमेल आईडी डाल दो, क्या उसी का मतलब बीसीसी होता है? नहीं, ये तो नहीं होता। ये कह रहा है to indicate the importance of the email, यानी ईमेल की महत्वपूर्णता दिखाने के लिए बीसीसी यूज किया जाता है? नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता। To send the copies of the email without revealing the other recipient address, ये लग रहा है कुछ। आगे लगा to attach file to the email, file को अटैच करने के लिए बीसीसी का इस्तेमाल करते हैं? नहीं, तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। ये कह रहा है to send the copies of the email without revealing the other recipient addresses. Hindi में पढ़ लो एक बार। कह रहा है अन्य प्राप्तकर्ताओं के एड्रेस का खुलासा किए बिना ईमेल की प्रतियां भेजना, ये सही आंसर है। मतलब हम नहीं चाहते कि जिसको हम बीसीसी में रखें यानी ब्लाइंड कार्बन कॉपी में, उसके बारे में किसी को पता चल पाए। वो जो पूरा कॉन्सेप्ट है ना वो यहाँ पर मैंने बताया आपको, ये नोट कर लेना। अगला क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन में ये बोल रहा है कि which keyboard shortcut opens file explorer previously known as Windows Explorer in Window 10। Window 10 में फाइल एक्सप्लोरर, जिसे पहले विंडोज एक्सप्लोरर के नाम से जाना जाता था, खोलने की शॉर्टकट की क्या है? ये तो पहले भी आ गया question. Option C is the right answer, window plus E. कह रहा है what is a workbook in Excel, यानी एक्सेल में वर्कबुक क्या है। ये भी अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया था आपको कि एक्सेल में जब भी कोई फाइल बनाई जाती है तो उसे वर्कबुक के नाम से ही बोला जाता है। अब ऑप्शन देख लो, file containing the multiple worksheet, और ये भी बताया था मैंने आपको कि अगर कोई फाइल बनाई जा रही है एक्सेल में तो उसे वर्कबुक कहते हैं, और वर्कबुक के अंदर मल्टीपल वर्कशीट्स होती है, है ना। जैसे वर्कबुक की जो डेफिनेशन है ना वो यही होती है, it is a collection of worksheets. तो पहला ऑप्शन तो ठीक लग रहा है, और भी पढ़ लेते हैं। A chart that visualise the data, नहीं ये नहीं है। एक collection of cells, collection of cells भी नहीं है। A set of pre defined formatting style, ये भी नहीं है। सही आंसर होगा ऑप्शन ए, यानी एक ऐसी फाइल की बात चल रही है जिसके अंदर मल्टीपल वर्कशीट्स हों, यही वर्कबुक कहलाती है। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन ये बोल रहा है बेटा कि which among the following is a part of URL, uniform resource locator का इनमें से एक हिस्सा होता है। Port number, server, multiplexer, error code. तो देखो बेटा, पहले तो यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर यानी कि यूआरएल कैसे लिखा जाता है। देखो किसी भी यूआरएल को है ना, अगर पूरा लिखा हुआ देखेंगे तो ऐसा लिखा हुआ आएगा एच टी टी पी एस, फिर यहाँ कोलन, फिर double slash W W W dot Facebook dot com, फिर यहाँ मान लीजिए लिखा हुआ है log in dot P H P, log in dot P H P, और फिर यहाँ लिखा हुआ है दैट इज 43। एग्जैक्टली अगर देखा जाए तो यूआरएल पूरा ऐसे ही लिखा हुआ होता है, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, जिसको वेबसाइट एड्रेस भी कह सकते हैं या फिर यूआरआई भी कहा जाता है, यूनिफॉर्म रिसोर्स आइडेंटिफायर भी बोलते हैं। अब देखो इसमें मुद्दे की बात क्या है वो समझाता हूँ। ये तो प्रोटोकॉल का नाम हो गया, इसको पाथ स्पेसिफायर कहते हैं, मतलब ये बता रहा है कि कहाँ आगे जाना है आपको, है ना। ये पूरा रिसोर्स नेम होता है, ये सब डोमेन नेम हो गया, ये डोमेन नेम हो गया, ये टॉप लेवल डोमेन नेम हो गया, ये बेसिकली हमारी जो वेबसाइट है उसका पहला वाला पेज हो गया, किसी पेज का नाम, वेब पेज का नाम ऐसे बोल सकते हैं, वेब पेज का नाम। और ये क्या होता है, इसको बेसिकली बोलते हैं पोर्ट नंबर, ठीक है। ये क्या मतलब है, ये ऐसे समझ लो कि जैसे एक कंप्यूटर से, जैसे एक कंप्यूटर से किसी दूसरे कंप्यूटर में कोई डाटा भेजा जा रहा है, तो कंप्यूटर के अंदर ऐसे लिख लो, ये मान लीजिए कोई भी कंप्यूटर है और ये भी कोई कंप्यूटर है ना, तो ये बात हमें पता है कि कंप्यूटर के अंदर मेमोरी होती है, इस कंप्यूटर में भी मेमोरी होगी। तो किसी कंप्यूटर की किसी मेमोरी लोकेशन से, जिस मेमोरी लोकेशन से डाटा भेजा जा रहा है वो दूसरे कंप्यूटर की उसी मेमोरी लोकेशन पर डाटा जाएगा। तो ये जो मेमोरी लोकेशन है ना, इनका अपना एक नंबर होता है जिसे पोर्ट नंबर कहते हैं। तो जब हमारे कंप्यूटर में ना कोई वेबसाइट का डाटा आता है तो उस वेबसाइट के सर्वर कंप्यूटर की मेमोरी में जिस लोकेशन से डाटा भेजा गया है उसी लोकेशन पर हमारे कंप्यूटर की मेमोरी में डाटा आएगा। समझ में आ रहा है? तो ये क्या होता है, वो नंबर पोर्ट नंबर कहलाता है। तो किसी यूआरएल में पोर्ट नंबर कंसीडर किया जाएगा, तो आंसर है यस। तो देखो कह रहा है कि यूआरएल का निम्नलिखित में से कौन सा हिस्सा है, तो आंसर हो जाएगा बेटा पोर्ट नंबर। अगला क्वेश्चन पढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन में ये बोल रहा है कि what is the purpose of search engine on the internet, what is the purpose of the search engine on the internet. ये कह रहा है to network with the people, Hindi में भी देख लेते हैं इसको। ये कह रहा है इंटरनेट पर सर्च इंजन का उद्देश्य क्या होता है, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर लोगों के साथ नेटवर्क बनाना। सर्च इंजन की बात चल रही है बेटा, ये ध्यान रखना है ना। वेब से प्रासंगिक जानकारी खोजना और पुनः प्राप्त करना, सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने की निःशुल्क सुविधा, ये तो बिल्कुल नहीं हो सकता। ऑनलाइन डॉक्यूमेंट बनाना और एडिट करना, ये भी नहीं है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर लोगों के साथ नेटवर्क बनाना, ये भी नहीं है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बेटा ऑप्शन बी, ये हमारा सही आंसर हो जाएगा, यानी to search and retrieve the relevant information from the web. जैसे गूगल एक सर्च इंजन है, इस पर अगर आप कुछ भी सर्च करना चाहें तो आप लिख देंगे और ये इंटरनेट से उन सारे डॉक्यूमेंट्स को, उन सारे रिलेटिव कंटेंट को उठाकर आपके सामने लाके दे देता है, है ना। चलिए आगे देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है which of the following is an example of output device. निम्नलिखित में से किसको एक आउटपुट डिवाइस कहा जाता है? माउस एक इनपुट डिवाइस है, स्कैनर एक इनपुट डिवाइस है, माइक्रोफोन जिसको माइक कहते हैं, यही वाला जो मैंने लगा रखा है, ये भी एक इनपुट डिवाइस है। तो सही आंसर हो जाएगा प्रिंटर। प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है। ये ध्यान रखना, आउटपुट डिवाइसेस के केस में चार ही नाम आते हैं generally, printer, monitor, speaker, projector. Input device ढेर सारी होती हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि what is the keyboard shortcut key to paste copied content from the clipboard in most window application. Paste करने की शॉर्टकट की पूछ रहा है बस, तो ये तो सिंपल सा आंसर है control plus V. Control C से कॉपी होता है, कंट्रोल प्लस सी से, कंट्रोल प्लस we से पेस्ट होता है और कंट्रोल प्लस एक्स से कट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़ते हैं। ये बोल रहा है कि what is the purpose of alignment option in Microsoft Word. Alignment की बात चल रही है ना, ठीक है, हिंदी में भी इसको पढ़ लीजिए एक बार। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में अलाइनमेंट विकल्प का क्या उद्देश्य होता है? पहले तो ये समझ लेते हैं कि अलाइनमेंट होता क्या है। देखो, जब एमएस वर्ड में टाइपिंग चल रही होती है और अगर आप लिख रहे हैं वो आपको लेफ्ट से राइट की तरफ लिखता हुआ दिखाई दे तो इसी को कहते हैं बेटा लेफ्ट अलाइनमेंट। अगर आप लिखें और वो लेफ्ट से राइट की, राइट से लेफ्ट की तरफ लिखता हुआ दिखाई दे, राइट से लेफ्ट की तरफ, तो इसको बोलते हैं राइट अलाइनमेंट। और अगर जो आप लिख रहे हैं वो बिल्कुल सेंटर में लिखा लिखता हुआ दिखाई दे तो उसको कहते हैं सेंटर अलाइनमेंट। और एक अलाइनमेंट और होता है एमएस वर्ड में जिसे जस्टिफाई अलाइनमेंट कहा जाता है। यानी मुद्दे की बात यह है कि जो आपका मार्जिन they रखा है ना, उसके अंदर आप किस तरफ से लिख रहे हैं उसी को बेसिकली अलाइनमेंट कह दिया जाता है ना। तो इसका सही आंसर क्या होना चाहिए? To adjust the spacing between lines of text, to adjust the spacing between the line, यानी लाइनों के बीच में जो स्पेस होता है उसी को अलाइनमेंट कहते हैं क्या? जैसे जो लाइनें आप लिख रहे हैं इनके बीच में जो स्पेस है, तो आंसर है बेटा नहीं, ये तो गलत हो गया, वो लाइन स्पेसिंग कहलाता है। ये कह रहा है टू इंसर्ट इमेज और ग्राफिक्स, नहीं, इमेज और ग्राफिक्स को इंसर्ट करना अलाइनमेंट नहीं होता। To change the font colour of the text, नहीं, ये भी नहीं है। ये कह रहा है टू कंट्रोल द हॉरिजॉन्टल और vertical placement of text within the margin, यही सही आंसर होगा हमारा। हिंदी में भी देख लो, मार्जिन के भीतर टेक्स्ट की क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर स्थिति को नियंत्रित करना, मतलब जो हमारा पेज है और इसमें जितना मार्जिन हमें दिया गया है उसी के बीच में ना लिखना, चाहे वो आप लेफ्ट से राइट लिखो, राइट से लेफ्ट लिखो या सेंटर में लिखो, इसी को बेसिकली अलाइनमेंट कह दिया जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। कह रहा है which networking protocol is used to assign IP address dynamically to the devices on the network. Hindi में पढ़ लीजिए। हिंदी में कह रहा है कि किसी नेटवर्क पर डिवाइसों को गतिशील रूप से आईपी एड्रेस निर्दिष्ट करने के लिए किस नेटवर्किंग प्रोटोकॉल का उपयोग किया जाता है। बेटा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा डीएचसीपी। इसको बोलते हैं डायनेमिक होस्ट कॉन्फ़िगरेशन प्रोटोकॉल।
Dynamic host configuration protocol. अब ये क्या होता है मैं समझाता हूँ। एक्चुअली होता क्या है, जब हम इंटरनेट कनेक्शन लेते हैं ना, तो उस इंटरनेट कनेक्शन के समय हमें एक आईपी एड्रेस मिलता है, और वो आईपी एड्रेस है ना हमारी आईएसपी कंपनी यानी इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर कंपनी एक सिस्टम के द्वारा जनरेट करके देती है, जिसे डीएचसीपी सर्वर कंप्यूटर कहते हैं। और उस डीएचसीपी सर्वर कंप्यूटर के अंदर एक प्रोटोकॉल काम कर रही होती है जो डीएचसीपी के ही नाम से होती है, डीएचसीपी प्रोटोकॉल। तो बस यही कह रहा है कि नेटवर्किंग प्रोटोकॉल का नाम बताइए जो आईपी एड्रेस को असाइन करेगी, assign IP address to the devices. Devices का मतलब हमारे कंप्यूटर को। तो आंसर हो गया डीएचसीपी सर्वर। कई बार पता है क्या होता है, हमारे कंप्यूटर में इंटरनेट चल नहीं रहा होता है, और जब हम ट्रबल शूटिंग कराते हैं यानी कि ये चेक करते हैं कि क्या कमी आ गई है, क्या दिक्कत आ रही है, ट्रबल शूटिंग का मतलब प्रॉब्लम को फाइंड आउट करने का प्रोसेस, तो उस कंडीशन में ना एक मैसेज आता है DHCP server not configured properly, यानी कि डीएचसीपी सर्वर सही से काम नहीं कर रहा है। तो जब डीएचसीपी सर्वर में दिक्कत आ गई होगी, है ना, तो सीधी सी बात है डीएचसीपी सर्वर में जब प्रॉब्लम आ जाएगी तो वो आईपी एड्रेस जनरेट नहीं कर पाएगा ना हमारे लिए, बताओ। और जब हमारे लिए आईपी एड्रेस जनरेट नहीं कर पाएगा यानी कि हमें कनेक्शन नहीं दे पाएगा, तो इंटरनेट वहीं रुक जाता है। ठीक है, तो ये बात ध्यान रखना। आगे देखो, अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। देखो क्या कह रहा है, ये बोला कि what is the DDoS attack in the context of network security. पहले तो ये जान लेते हैं कि डीडीओएस होता क्या है। इसको distributed denial of service attack कहा जाता है। इसको distributed denial of service attack के नाम से बोला जाता है। और कह रहा है ये होता क्या है, चलो इसे पढ़ लेते हैं। देखो ये कह रहा है एक सोशल इंजीनियरिंग अटैक है that target the specific individual, यानी एक सोशल इंजीनियरिंग अटैक जो किसी इंडिविजुअल को टारगेट करता हो। चलो और देखते हैं। ये कह रहा है the type of malware that replicate itself and spread through the network, यानी एक ये मालवेयर है जो कि रेप्लिकेट करता है। नहीं, ऐसा तो कुछ भी नहीं है, मालवेयर तो नहीं होता, एक अटैक है ना, मालवेयर तो नहीं हो सकता ना, मतलब वायरस वॉर्म नहीं हो सकता ना एक अटैक। वायरस वॉर्म अटैक में आ सकते हैं बट अटैक नहीं होगा, ये हमला नहीं होगा। ये कह रहा है एक अटैक, फिर से अटैक शब्द आ गया, traffic overwhelm and disturb its operation. नहीं, अटैक शब्द तो आ सकता है ना, मालवेयर शब्द नहीं आ सकता, अटैक शब्द तो आ सकता है। चलो ये ठीक है। और चौथा ऑप्शन में लिखा है एन अटैक, ये भी सही है, यानी अटैक अटैक तीन ऑप्शन में है। तो देखो पहला ऑप्शन देखो, social engineering attack that target the specific individual, ये तो नहीं है, इंडिविजुअल को टारगेट करने वाला ये अटैक नहीं होता। अब दो ऑप्शन बचे हैं, ये लिखा है an attack that aims to exploit vulnerabilities in software, नहीं ये भी नहीं है। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा, मैं समझा देता हूँ इसका मीनिंग क्या है। ये कह रहा है an attack that flood the network with excessive traffic to overwhelm and disturb it operation.
Actually distributed denial of service attack में बेसिकली क्या किया जाता है, इसमें है ना आप ये समझ लो कि किसी नेटवर्क के ऑपरेशन को खराब करना है, मतलब नेटवर्क सही तरीके से ऑपरेट हो रहा है उसको डिस्टर्ब करना है हमको, तो कई सारे है ना, कई सारे लोग जुड़ जाएंगे इसमें, कई सारे कंप्यूटर्स को जोड़ दिया जाएगा किसी नेटवर्क को खराब करने के लिए, और वहां अनावश्यक रूप से है ना डाटा भेजना शुरू कर देंगे ताकि नेटवर्क का पूरा ऑपरेशन ही खराब हो जाए। फ्लड शब्द का मतलब है यहाँ पर बेटा बाढ़ आ जाना, अनावश्यक डाटा की बाढ़ आ जाना, तो ये distributed denial of service attack के नाम से बोला जाता है, ठीक है ना। बहुत सारे प्लेसेस से अटैक किया जाता है किसी नेटवर्क को खराब करने के लिए, तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है what is the role of ROM यानी read only memory in computer system. ये कह रहा है कंप्यूटर सिस्टम में रीड ओनली मेमोरी की क्या भूमिका होती है। पहली बात ध्यान रखिए, रीड ओनली मेमोरी क्या है। रीड ओनली मेमोरी भी हमारी एक प्राइमरी मेमोरी होती है, प्राथमिक मेमोरी, और इस प्राथमिक मेमोरी का काम है ना हमारे कंप्यूटर के स्टार्टिंग होने पर ही होता है। मतलब कि हमारे कंप्यूटर को कैसे स्टार्ट किया जाएगा, हमारे कंप्यूटर को कैसे ऑन किया जाएगा, ये सारी बातें ना रीड ओनली मेमोरी के अंदर ही लिखी होती हैं। ये सारी की सारी बातें ना रीड ओनली मेमोरी के अंदर ही लिखी होती हैं, और ये ज़रूरी है कंप्यूटर स्टार्ट होने के समय पर, है ना। ये एक कॉमन सी बात है जो मैंने आपको बताई। Read only memory non volatile memory होती है, यानी कि इसमें अगर आप इलेक्ट्रिसिटी पावर सप्लाई देना बंद कर दो, यानी कि कंप्यूटर को बंद कर दो, तो इसके अंदर जो डाटा है वो डिलीट नहीं होगा अपने आप से। अब पढ़ लेते हैं क्या कह रहे हैं। रीड ओनली मेमोरी की क्या भूमिका है कंप्यूटर में। पहला ऑप्शन है मैनेजिंग द नेटवर्क कनेक्शन, नहीं, नेटवर्क का ऐसा कोई मीनिंग नहीं होता। Storing user generated file and document, user यानी आप और हम जैसे उपयोगकर्ताओं की फाइल को ये स्टोर नहीं करता है बेटा, ध्यान रखना। इसके अंदर पहले से ही एक प्रोग्राम आता है और वो प्रोग्राम तब डाला जाता है इस मेमोरी के अंदर जब इस मेमोरी की मैन्युफैक्चरिंग की जा रही होती है, इसको बनाया जा रहा होता है, और उस प्रोग्राम का नाम है बायोस। लिखना चाहें तो लिख सकते हैं। ये एक रीड ओनली मेमोरी है और इसके अंदर जो प्रोग्राम डालकर दिया जाता है वो बेटा बायोस होता है, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। तो यूजर के जो प्रोग्राम या डेटा है वो तो डाल ही नहीं सकते इसके अंदर। कह रहा है storing the computers firmware and startup instruction, ये कुछ कुछ लग रहा है ना। ऑप्शन डी पर लिखा है providing the temporary storage for running application, ये भी नहीं है। Option C is the right answer, यानी स्टोरिंग द कंप्यूटर फर्मवेयर. बेटा फर्मवेयर पता है क्या होता है? फर्मवेयर बेसिकली कहा जाता है इस बायोस नाम के प्रोग्राम को ही, यानी कि एक ऐसा प्रोग्राम जो किसी मेमोरी के अंदर हमेशा के लिए लिख दिया गया हो और फिर उसे कभी भी डिलीट ना किया जा सके तो उसे फर्मवेयर कहा जाता है। जैसे कि बायोस नाम के प्रोग्राम को रीड ओनली मेमोरी के अंदर हमेशा के लिए लिख दिया जाता है, चिपका दिया जाता है, मतलब आप इसे कभी भी इरेज नहीं कर सकते, डिलीट नहीं कर सकते। तो बायोस को क्या बोल देते हैं? फर्मवेयर कह देते हैं। बाकी रीड ओनली मेमोरी का काम मैंने अभी बताया था, हमारे कंप्यूटर का स्टार्टअप इंस्ट्रक्शन या स्टार्टअप प्रोसेस किसमें लिखा होता है? रीड ओनली मेमोरी के अंदर लिखा होता है, इसलिए आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी।
ये सारी बातें हैं ना, आपको सारी बातें हैं, आप जब है ना सीक्वेंशियली पढ़ते हैं ना किसी क्लास में, क्लास को देखते हैं सुनते हैं, तो ये सारी बातें वहीं पर आपको समझाई जाती हैं और वहां से जब आप इन क्वेश्चन पे आओगे ना तो तुरंत देखते ही समझ में आ जाता है कि इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा। अगला question, how can you open the existing document in Microsoft Word 2016? यानी माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2016 में आप एक मौजूदा डॉक्यूमेंट को कैसे खोल सकते हैं? बेटा इसका आंसर है ऑप्शन डी, यानी प्रेस कंट्रोल प्लस ओ। आप है ना कंट्रोल प्लस ओ दबा दीजिए तो एम एस वर्ड में जो पहले से बनी हुई फाइलें हैं उनकी लिस्ट आपके सामने खुली हुई आ जाएगी और फिर आप उनमें से जो भी फाइल ओपन करना चाहें ओपन कर लो, ठीक है ना। बाकी ये ध्यान रखना कि इसकी अपनी एक और शॉर्टकट की होती है, that is control plus F twelve. अगर आप कंट्रोल प्लस ओ से नहीं खोल पा रहे हैं या ओपन नहीं हो रहा है तो कंट्रोल प्लस एफ ट्वेल्व से भी ओपन कर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है dash is a type of malware that is often disguised as legitimate software. Dash एक प्रकार का मालवेयर है जिसे अक्सर वैध सॉफ्टवेयर के रूप में प्रच्छन्न किया जाता है। देखो क्या लिखा है, वैध सॉफ्टवेयर, यानी कि एक लीगल या लेजिटिमेट सॉफ्टवेयर। आ गया ध्यान, एक ऐसे मालवेयर की या मेलवेयर की बात कर रहे हैं जो लीगल दिखाई पड़ता है। अभी थोड़ी देर पहले ही तो आपको समझाया था, क्या नाम है उसका, ट्रोजन। ट्रोजन कह दो या ट्रोजन हॉर्स कह दीजिए, एक ही बात है। अगला क्वेश्चन पढ़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोल रहा है कि इन एम एस एक्सेल तीन सौ पैंसठ three sixty five which of the following appears across the top of the screen and below the title bar and contains all of the commands, formulas and features needed to create data intense spreadsheet. MS Excel 365 में निम्नलिखित में से कौन सा स्क्रीन के शीर्ष पर और टाइटल बार के नीचे दिखाई देता है और इनमें डेटा इंटेंस स्प्रेडशीट बनाने के लिए आवश्यक सभी कमांड, सूत्र और सुविधाएं शामिल होती हैं। देखो बेटा ध्यान से सुनिए, जब आप एम एस एक्सेल को ओपन करेंगे ना तो सबसे पहले एम एस एक्सेल में ऊपर की तरफ एक पट्टी दिखाई देती है जिसको बोलते हैं टाइटल बार। यहाँ पर आपका टाइटल वगैरह लिखा होता है, फाइल का नाम। इसी टाइटल बार में ये जो जगह दिखाई देती है इसको बोलते हैं क्विक एक्सेस टूल बार। फिर इसके नीचे एक और बार या पट्टी दिखती है जिसको मेन्यू बार कहते हैं। यहीं पर सारे मेन्यू या टैब लिखे होते हैं। इसके नीचे एक और पट्टी दिखती है और यहाँ होती है पट्टी जिसे रिबन कहते हैं। तो अगर आप है ना किसी भी मेन्यू या टैब पर क्लिक करोगे ना तो उसके टूल्स या उसके कमांड्स आपको कहाँ दिखाई देंगे, रिबन पे दिखाई देंगे। कहाँ पर? रिबन पर। समझ में आ गया? तो अगर ये क्वेश्चन में ये कह रहा है, कह रहा है कि in M S Excel तीन सौ पैंसठ which of the following appears across the top of the screen, यानी किसी ऊपर पे कुछ बात कर रहा है ना टॉप पर, बट ये कह रहा है टाइटल बार से नीचे जहां कमांड्स वगैरह सब लिखी हुई हैं। तो देखना टाइटल बार से, टाइटल बार से नीचे तो मेन्यू बार है, तो मेन्यू बार है ऑप्शन में, मेन्यू बार तो ऑप्शन में नहीं दे रखा, तो क्या दे रखा है, रिबन दे रखा है।
मतलब वो ये कहना चाह रहा था कि टाइटल बार से जस्ट नीचे की तरफ आप आओगे तो मेन्यू बार होगा, मेन्यू बार में से किसी भी मेन्यू या टैब पर क्लिक करेंगे तो उसमें जितने भी टूल्स या कमांड्स हैं वो कहाँ दिखाई देंगे, रिबन पर दिखाई देंगे आपको। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जाएंगे और ये कह रहा है कि dash is also known as electronic disc. निम्नलिखित में से इलेक्ट्रॉनिक डिस्क के नाम से किसको जाना जाता है? बेटा इसका सिंपल सा आंसर है ऑप्शन सी, यानी इसका सही आंसर होगा सॉलिड स्टेट ड्राइव, जिसको शॉर्ट में ना एसएसडी भी कहा जाता है। सिंपल सा आंसर है, याद रख लेना। आज के समय पर है ना लोग कंप्यूटर में हार्ड डिस्क की जगह एसएसडी लगवा रहे हैं या लगी हुई कंप्यूटर्स को ले रहे हैं सॉलिड स्टेट ड्राइव वाली, क्योंकि हार्ड डिस्क की तुलना में एसएसडी ज़्यादा फास्ट होती हैं, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस हैं डाटा को स्टोर करने के लिए, इसलिए इसको इलेक्ट्रॉनिक डिस्क के नाम से भी बोल दिया जाता है। ठीक है, हार्ड डिस्क जो होते हैं ना वो मैग्नेटिक डिस्क कहलाती है। अगला question, dash is a high speed device use in the CPU and that is utilized to store data temporarily during process. Dash CPU में उपयोग किया जाने वाला एक हाई स्पीड डिवाइस है जिसका उपयोग प्रोसेसिंग के दौरान अस्थायी रूप से डाटा स्टोर करने के लिए किया जाता है। बेटा देखो सिंपल सा कॉन्सेप्ट, हमारे कंप्यूटर में सीपीयू लगा होता है, central processing unit. Central processing unit को तीन भागों में बांटा जाता है, एएलयू, सीयू और एमयू। एमयू का मतलब होता है सेट ऑफ रजिस्टर्स। तो ये जो रजिस्टर्स होता है ना ये वेरी हाई स्पीड स्टोरेज करते हैं, मतलब इनकी जो अंदर डाटा स्टोर किया जाता है वो हाई स्पीड फॉर्म में होता है एक तरीके से, बहुत जल्दी एक्सेसिबल होते हैं ये, बहुत जल्दी डाटा यहाँ स्टोर भी हो सकता है हो सकता है बहुत जल्दी डाटा निकाला भी जा सकता है। तो ये जो कह रहा है ना high speed device use in the CPU, जिसका इस्तेमाल टेम्पररी टाइम के लिए किया जाता है प्रोसेसिंग के दौरान, तो बेटा ये रजिस्टर की बात चल रही है। Option D is the right answer. ठीक है ना। अब देखो कंट्रोल यूनिट हो नहीं सकता था, कंट्रोल यूनिट कोई डाटा स्टोर करता ही नहीं है, और अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट ये भी कोई डाटा स्टोर नहीं करता। ऑक्सिलरी मेमोरी जो लिखा है ना ये होती है सेकेंडरी मेमोरी को कहते हैं। सेकेंडरी मेमोरी मतलब जैसे पेन ड्राइव हो गई, memory card, CD, DVD, hard disk, ये सब सेकेंडरी मेमोरी है। वो सीपीयू के अंदर थोड़ी होती हैं। सीपीयू तो हमारे कंप्यूटर के मदरबोर्ड पर लगी हुई एक सिंपल सी आईसी चिप होती है, इतनी बड़ी। ठीक है, ये सीपीयू है। ये जो सीपीयू मैंने बड़ा सा बनाया ना, ये सीपीयू ये है, केवल इतनी सी एक चिप होती है हमारे कंप्यूटर के मदरबोर्ड पर लगी हुई है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़िए। Which among the following statement is incorrect. इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है, है ना। हिंदी में भी देख लो। ये कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है। चलिए, कह रहा है कैशे मेमोरी उन प्रोग्राम को रखती है जिनका जिन्हें कम समय में चलाया जा सकता है। कैशे मेमोरी स्थायी रूप उपयोग में लाई जाने वाली डाटा को स्टोर करती है। कैशे मेमोरी मुख्य मेमोरी से तेज होती है। कैशे मेमोरी का आकार आमतौर पर छोटा होता है। कौन सा सही आंसर होना चाहिए? देखो cache memory keeps the data program keeps the program that can be run in the short amount of time. यानी कैशे मेमोरी अपने अंदर जो डाटा रखती है वो बहुत कम समय के लिए रखती है। हाँ ये ठीक है।
कह रहा है कैशे मेमोरी, देखो कैशे मेमोरी है ना अपने अंदर डाटा परमानेंट तरीके से नहीं रखती, बहुत टेम्पररी टाइम के लिए, शॉर्ट अमाउंट ऑफ टाइम के लिए रखती है, ये बात ध्यान रखना। फिर कह रहा है cache memory store the data in the permanent use. Cache memory जब टेम्पररी टाइम के लिए, शॉर्ट अमाउंट के लिए डाटा को स्टोर करके रखती है तो फिर परमानेंट यूज कैसे हो जाएगा? डाटा को परमानेंट तरीके से थोड़ी अपने पास रखती है। तो बेटा सही आंसर होगा हमारा यही ऑप्शन बी, क्योंकि जो इनकरेक्ट है वही हमें बताना था। फिर भी सी और डी पढ़ लेते हैं। कह रहा है cache memory is faster than main memory, तो आंसर है हाँ। कैशे मेमोरी की जो स्पीड है ना वो मेन मेमोरी यानी रैम से तेज होती है, तो हम कह सकते हैं कि कैशे मेमोरी मुख्य मेमोरी यानी कि रैम से तेज होती है। और ये कह रहा है the size of the cache memory is usually small, यानी कैशे मेमोरी का जो साइज है वो बहुत छोटा होता है। हाँ बहुत छोटा होता है। कैशे मेमोरी है ना हमारे कंप्यूटर्स में केवल मेगाबाइट्स में होती है, कुछ मेगाबाइट में। जैसे रैम हमारे कंप्यूटर में जीबीज में होती है, one G B, two G B, four G B, eight G B RAM है ना, बट ये मेगाबाइट में कुछ मेगाबाइट ही होगी। ठीक है जी, I hope so कि आपको ये समझ में आ गया होगा। तो इसका सही आंसर होगा कैशे मेमोरी स्थायी उपयोग में आने वाले डाटा को स्टोर करती है, ये गलत है, ये स्टेटमेंट गलत है, बट क्वेश्चन में ये हमारा सही आंसर होगा। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, और इस क्वेश्चन में क्या बोल रहे हैं एक बार देख लेते हैं इसको। कह रहा है which of the following option of print setting is used to choose only specific pages in MS Word 365। Hindi में एक बार पढ़ लेते हैं इस क्वेश्चन को। एम एस वर्ड 365 में केवल विशिष्ट पेज चुनने के लिए प्रिंट सेटिंग के निम्नलिखित में से किस विकल्प का उपयोग किया जाता है। देखिए बेसिकली यहाँ पर बात चल रही है ना प्रिंट की, है ना। अगर आप प्रिंट निकालना चाहते हैं, प्रिंट आउट निकालना चाहते हैं प्रिंटर के द्वारा, तब वहां पर जो सेटिंग्स की जाती हैं उनकी बात चल रही है। तो यहाँ जो मुद्दे की बात है ना, मेन पॉइंट है वो ये है, choose only the specific page, यानी कि आपको केवल और केवल किसी विशिष्ट पेज को, ठीक है, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ भी है कि केवल विशिष्ट पेज को चुनना है आपको, तो इसके लिए कौन सा ऑप्शन है ना आपको चूज करना पड़ेगा। देखो पहला ऑप्शन तो गलत ही है, प्रिंट ऑल पेजेस, क्योंकि हमें सारे के सारे पेज थोड़ी प्रिंट करने हैं, किसी विशिष्ट पेज को प्रिंट करना है। प्रिंट करंट पेज, चलिए और देखिए प्रिंट सिलेक्शन और प्रिंट कस्टम प्रिंट। तो देखो प्रिंट करंट पेज का सिंपल सा मीनिंग होता है कि जिस पेज पर आप हो उसी को प्रिंट कर दें, तो उसको प्रिंट करंट पेज बोल देंगे। तो करंट पेज की तो बात ही नहीं चल रही ना भाई, जरूरी नहीं है ना कि हमारा विशिष्ट पेज यानी कोई भी स्पेसिफिक पेज करंट पेज ही हो, कोई और भी तो हो सकता है। तो इसीलिए यहाँ जो सही आंसर होगा बेटा वो ऑप्शन डी होगा, यानी कि कस्टम प्रिंट। कस्टम प्रिंट में ना बेसिकली हमें एक पेज नंबर को है ना सेलेक्ट करना पड़ेगा, लिखना पड़ता है, जिसको हम, जिसका हम प्रिंट आउट निकालना चाहते हैं। समझ में आ गया सभी को?
चलिए, तो इसका सही आंसर आ चुका है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़ते हैं, क्या बोल रहा है। ये बोल रहा है कि dash displays a list of utility configure the computer system and install software and hardware. उपयोगिता की एक सूची प्रदर्शित करता है, डैश उपयोगिता की एक सूची प्रदर्शित करता है जो कंप्यूटर सिस्टम को कॉन्फ़िगर करता है और सॉफ्टवेयर को हार्डवेयर स्थापित करता है। हिंदी में मुझे लग रहा है थोड़ी सी गड़बड़ी हो सकती है, हिंदी सही नहीं लिखी हुई है, बट कोई बात नहीं, मैं इस क्वेश्चन को ईजी और आसान तरीके से आपको समझा देता हूँ। देखो इसमें सिंपल सा कह रहा है कि किसी हम ऐसी यूटिलिटी की बात कर रहे हैं जो कंप्यूटर सिस्टम की कॉन्फ़िगरेशन बता दे। कॉन्फ़िगरेशन शब्द का बेसिकली मतलब ये होता है कि आपके कंप्यूटर में क्या लगा हुआ है, क्या है, कौन से सॉफ्टवेयर है, कौन से हार्डवेयर है, ये सारी जानकारी अगर कहीं मिल जाए हमको तो उसी को कॉन्फ़िगरेशन के नाम से बोल देते हैं। तो बेटा इसका सिंपल सा आंसर है that is option A, control panel. देखो विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम अगर हम इस्तेमाल करते हैं ना तो उसमें एक विंडो कंट्रोल पैनल नाम का एक टूल है और इस कंट्रोल पैनल के अंदर ना ढेर सारे और भी ऑप्शंस आपको देखने को मिलते हैं जिसमें आपके कंप्यूटर में लगे हुए सारे हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर इन सब की जानकारी होती है। ठीक है जी, अगर आप कंट्रोल पैनल को ओपन करना चाहते हैं तो आप विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम में या तो कंट्रोल पैनल को सर्च कर लो, है ना, सर्च बार में तो आ जाएगा, नहीं तो एक काम कर सकते हैं, विंडो वाली की के साथ आप आर दबा दीजिए तो आपके कंप्यूटर में रन खुल के आ जाएगा, रन कमांड खुल के आ जाती है, एक डायलॉग बॉक्स जैसा बन के आता है और उसमें आप है ना कंट्रोल पैनल लिख दीजिए तो कंट्रोल पैनल ओपन हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जाते हैं। क्वेश्चन कह रहा है which of the following is correct option in M S Excel तीन सौ पैंसठ three sixty five if a value in a cell of the column A and row ten is to referred in the function और फॉर्मूला। एम एस एक्सेल 365 में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही है यदि कॉलम ए और पंक्ति 10 के सेल में किसी मान को फंक्शन या सूत्र में संदर्भित किया जाना है तो। देखो यहाँ पर सिंपल सी बात यह कही जा रही है कि अगर आप किसी भी फंक्शन या फॉर्मूले में कोई सेल का सेल एड्रेस या सेल रेफरेंस अगर लिख रहे हो तो वो कैसे लिखा जाएगा, ये है मुद्दे की बात मेन बस। तो देखो ये ध्यान रखना कि जब भी कोई एक्सेल की शीट आप देखें, ठीक है, तो उसमें आपको कॉलम्स दिखाई देंगे जो कि अल्फाबेटिकल ऑर्डर में होते हैं ए बी सी डी, और इसके बाद है ना रोज यानी कि पंक्तियां आपको दिखाई देती है वन टू थ्री, है ना, और इनके इंटरसेक्शन से क्या बनते हैं, सेल बनते हैं, और हर एक सेल का अपना एक यूनिक एड्रेस होता है जिसको लिखा कुछ इस तरीके से जाएगा। जैसे जहां मैंने इस सेल को मार्क किया है इसका सेल एड्रेस होगा बेटा पहले कॉलम की हेडिंग यानी बी और फिर रो का नंबर यानी कि टू, इस तरीके से इसको लिखा जाएगा। तो इसी तरीके से ना यहाँ पर कौन सा सेल एड्रेस सही होगा, तो देखो टेन ए ये गलत हो गया क्योंकि पहले रो का नंबर और बाद में कॉलम का नाम नहीं आ सकता। रो और कॉलम में है ना इनमें रेशो या अनुपात का सिंबल नहीं हो सकता, डैश नहीं लगा जा, लगाया जा सकता। तो सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी, जिसमें पहले कॉलम की हेडिंग और फिर बाद में रो का नंबर लिख दिया जाता है। क्लियर है जी।
चलिए अगले क्वेश्चन को पढ़ते हैं। इस क्वेश्चन में बोल रहा है कि वाइल डैश यानी किसी प्रोसेस के दौरान data transfer from the customers machine to the server, यानी डैश के दौरान डेटा ग्राहक की मशीन से सर्वर पर स्थानांतरित होता है। ग्राहक की मशीन, ये ग्राहक का मतलब क्या है बेटा, यहाँ पर कस्टमर की, अब देखो इंग्लिश में कस्टमर लिखा है ना इसलिए हिंदी में ग्राहक शब्द लिख दिया, वरना यहाँ पर बात चल रही है यूजर्स की, आप और मेरे जैसे कंप्यूटर के उपयोगकर्ता यानी यूजर्स की बात चल रही है, है ना। तो क्या कह रहा है देखो, कस्टमर के मशीन से सर्वर पे जा रहा है ना, यानी हम और आप जैसे उपयोगकर्ता की मशीन से सर्वर पर अगर डाटा को स्थानांतरित किया जा रहा है तो सीधी सी बात है अगर ये हमारा पीसी है यानी कंप्यूटर और आप किसी सर्वर कंप्यूटर पर डाटा को भेज रहे हैं तो ये क्या कहलाएगा, ये बेटा अपलोडिंग कहलाएगी। Customer machine to the server, from the customer machine to the server यानी अपलोडिंग। देखो इंटरनेट के माध्यम से हमारे कंप्यूटर के द्वारा कोई डाटा भेजा जा रहा है तो वो अपलोडिंग होगा, और हमारे कंप्यूटर पे आ रहा है तो डाउनलोडिंग होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि अपलोडिंग। अगला question next, which among the following is incorrect about the laser printer, यानी लेजर प्रिंटर के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है ये बताना है। ये कह रहा है कि uses the laser light for producing dots of form, dots to form character on a page, यानी कि पृष्ठ पर अक्षर बनने के लिए, डॉट्स बनाने के लिए लेजर लाइट का उपयोग किया जाता है। Can print the multiple copies at a time, यानी कि कई एक बार में कई प्रतियां कई प्रतियां प्रिंट कर सकता है। फास्ट स्पीड होती है और support the multiple font font and sizes. क्या ऐसा हो सकता है कि आप है ना एम एस मतलब क्या ऐसा हो सकता है कि आप प्रिंटर के द्वारा, जो कि एक लेजर प्रिंटर है, अलग अलग फॉन्ट और अलग अलग साइज में ना अपने अक्षर को छाप सकते हैं, प्रिंट कर सकते हैं? तो आंसर है जी हाँ, ये तो ठीक है भाई, अलग अलग फॉन्ट में भी आप प्रिंट कर सकते हो। क्या लेजर प्रिंटर फास्टेस्ट प्रिंटर की कैटेगरी में आता है? तो आंसर है हाँ, ये तेज प्रिंटर होते हैं। क्या लेजर प्रिंटर मल्टीपल कॉपीज को एक ही समय पर प्रिंट कर सकता है? तो आंसर है बेटा जी हाँ, ये भी सही है। तो इसका सही आंसर होगा बेटा ऑप्शन ए, यानी कि लेजर लाइट का इस्तेमाल प्रिंट करने के दौरान किया जा रहा है कागज पर डॉट बनाने के लिए। क्या ऐसा होता है? देखो मैं आपको इसको समझा देता हूँ। एक्चुअली होता क्या है ना कि जब प्रिंट लेजर प्रिंटर की जब हम बात करते हैं ना, तो लेजर प्रिंटर का इस्तेमाल बेसिकली इस लेजर प्रिंटर के अंदर जो इंक पार्टिकल्स होते हैं, बेसिकली एक पाउडर इंक डाली जाती है इस लेजर प्रिंटर के अंदर, और उसके जो इंक पार्टिकल्स होते हैं ना उनको चार्ज करने के लिए इस्तेमाल में लाई जाती है ताकि वो चार्ज होकर कागज पर चिपक जाएं या कागज की तरफ आ जाएं। तो ये तो है, ये तो प्रोसेस है, बट सीधे है ना कागज के ऊपर लेजर के द्वारा डॉट बनाई जाती है, क्या ये सही है? नहीं, ये सही नहीं है। और जो ऑप्शन बी था ना कि मल्टीपल कॉपीज को एक समय पर प्रिंट कर सकता है, इसका क्या मीनिंग होता है मैं समझा देता हूँ। जैसे अगर आपने लेजर प्रिंटर को एक कमांड दे दी तो उस कमांड के थ्रू है ना ये क्या करेगा, ए, एक ही बार में कई सारे पेज निकाल सकता है। जैसे मान लो एक फाइल में ना दस पेजेस हैं, टेन पेजेस टोटल, तो क्या लेजर प्रिंटर को अगर एक कमांड दे दी जाए तो वो एक एक करके वो दस पेजेस को निकालता रहेगा? हाँ निकालता रहेगा, तब तक आप अपना कुछ भी काम करते रहो। तो ये मतलब है कि एक ही समय पर मल्टीपल कॉपीज निकाल रहा है। ऐसा नहीं कि लेजर प्रिंटर में लेजर प्रिंटर के द्वारा एक ही बार में दस कागज बाहर निकाल दिए जाएंगे, ये नहीं, पेपर या कागज तो एक एक करके ही आएगा ना।
ये इसका मीनिंग था, ठीक है। <clears throat> ये कह रहा है shading option, shading option in MS Word 365 is used for. MS Word 365 में शेडिंग विकल्प का उपयोग डैश के लिए किया जाता है। शेडिंग क्या चीज होती है? देखो शेडिंग है ना, आप ऐसे समझ लो कि आप बेसिकली है ना हाईलाइट टाइप का करना चाहते हो, मतलब अगर कोई टेक्स्ट वगैरह लिखा हुआ है, कोई शब्द वगैरह लिखा हुआ है, उसके पीछे ना आप आ, कोई दूसरे कलर से उसे हाईलाइट करके दिखाना चाहते हो। जैसे मैं समझाता हूँ, अब जैसे ये जो आपको है ना व्हाइट कलर में लाइन लिखी हुई दिखाई दे रही है, ये सेंटेंस आपको व्हाइट कलर में दिख रहा है, इसके पीछे हाईलाइटेड कलर कौन सा है? ग्रीन, इसलिए आपको ये सही से चमकता हुआ दिखाई दे रहा है। या मान लो इस ग्रीन की जगह कोई ब्लैक कलर होता है ना, या यहाँ पर आपको मान लीजिए ब्लैक कलर दिखाई दे रहा है बैकग्राउंड में, और यहाँ लाइन जो आपको दिख रही है वो व्हाइट कलर की है, तो क्लियर दिखाई देगी ना। ऐसा क्यों? क्योंकि पीछे वाला जो कलर है ना वो एक हाईलाइटेड कलर होगा जिसके ऊपर लिखी हुई चीज हमें अच्छे से दिखाई दे जाएगी। समझ में आ गया? तो यही पूछ रहा है शेडिंग, ठीक है। शेडिंग का सिंपल सा मतलब एक बार फिर से समझ लीजिए कि आपने जो भी लिखा उसके पीछे है ना क्या आ, कलर देना चाहते हो जिससे आपका जो शब्द है, अक्षर है, वो अच्छे से दिखाई दे, है ना। तो पहले ऑप्शन पर लिखा changing the colour around the selected text, यानी जो भी टेक्स्ट है उसके चारों तरफ जो कलर करते हैं वही शेडिंग कहलाती है। नहीं बेटा, ये नहीं है। ये कह रहा है changing the colour behind the selected text, यानी जो सेलेक्टेड टेक्स्ट है आपका उसके पीछे के कलर को चेंज करना शेडिंग कहलाता है। चलिए अब आगे देख लेते हैं। Changing the colour of the selected text, यानी जो भी टेक्स्ट है आपका, जो टेक्स्ट आपने सेलेक्ट किया है उसके कलर को चेंज करना शेडिंग कहलाता है। नहीं, ये तो बिल्कुल गलत है। अब ऑप्शन बी और डी बचे। डी में क्या लिखा? Making the text pop by highlighting it, और बी पे क्या लिखा? Changing the colour behind the selected text. हाँ देखो बी हो सकता था क्योंकि देखो जो शेडिंग की जाती है ना उसमें कलर पीछे ही होता है, बट है ना उसमें हाईलाइट शब्द कर लिखना दिखाना ये ज़रूरी होता है कि आपके जो अक्षर हैं, आपके जो शब्द हैं वो हाईलाइट होकर आ रहे हैं। तो इसलिए है ना बी ऑप्शन यहाँ पर मोस्ट अप्रोप्रिएट नहीं होगा, डी ऑप्शन हमारा सही आंसर होगा कि making the text pop by the highlighting it, मतलब जो भी आपका टेक्स्ट है ना वो शेडिंग करने के बाद किसी कलर को देने के बाद पॉप होके दिखाई दे रहा है, ठीक है, उभर के दिखाई दे रहा है। अगला क्वेश्चन देखिए, ये कह रहा है which of the following is not an example of email service provider. निम्नलिखित में से कौन सा ईमेल सेवा प्रदाता का उदाहरण नहीं है। अब देखो ये बात हमें पता होनी चाहिए कि ईमेल सर्विसेज किन किन के द्वारा दी जाती है। जैसे जीमेल नाम आपने सुना होगा, गूगल मेल जिसे कहा जाता है, ये ईमेल की सर्विस देते हैं। येंडेक्स मेल, ये भी एक ईमेल सर्विस प्रोवाइडर है। और माइक्रोसॉफ्ट कंपनी का जो आउटलुक है इसके द्वारा भी ईमेल की सर्विसेज दी जाती है। तो तीनों ही यहाँ पर नाम लिखे हुए हैं, आउटलुक भी लिखा हुआ है, जीमेल भी लिखा हुआ है और येंडेक्स भी लिखा हुआ है, ठीक है जी।
वैसे मैं आपको बता दूं, जीमेल तो गूगल कंपनी का है, तो गूगल का अपना एक सर्च इंजन भी है, और येंडेक्स मेल है ना, इसका पूरा नाम होता है येंडेक्स मेल, और ये येंडेक्स मेल है ना, येंडेक्स नाम के मतलब कोई कंपनी है येंडेक्स, और येंडेक्स नाम का एक सर्च इंजन भी होता है, ऐसे भी लिख लेना। मतलब गूगल के नाम से एक सर्च इंजन भी है गूगल कंपनी का, ऐसे येंडेक्स नाम से येंडेक्स का एक सर्च इंजन भी है, और इन दोनों के अपने मैसेजिंग सिस्टम भी हैं, यानी गूगल का जीमेल और येंडेक्स का येंडेक्स मेल। बट आउटलुक है ना केवल अकेला ही ईमेल प्रोवाइडर है, email service provider Microsoft company का। तो क्या आंसर हो जाएगा इसमें? All are the email service provider, option C is the right answer. अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में ये बोल रहा है कि which among the following statement is incorrect, यानी इनमें से कोई एक ऐसा स्टेटमेंट है जो गलत है। और ज्यादातर मैं देख पा रहा हूँ ऑप्शन में ट्रोजन शब्द लिखा हुआ है, यानी ट्रोजन या ट्रोजन हॉर्स, यानी जो कि मालवेयर होता है उसी से संबंधित यहाँ पर पूछा जा रहा होगा, है ना। इसका हिंदी भी एक बार देख लीजिए। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है ये बताना है हमको, ठीक है। चलिए एक बार पढ़ते हैं इसको। ये कह रहा है Trojan looks like a legitimate software, यानी ट्रोजन है ना एक लीगल या लेजिटिमेट सॉफ्टवेयर की तरह दिखाई देता है। तो आंसर है हाँ, ये तो सही है, हमें गलत बताना है ना, तो ये तो स्टेटमेंट सही है। फिर कह रहा है some Trojans create the backdoor to give the malicious user access to the system. इसका हिंदी में अनुवाद हो गया कि ये किसी भी सिस्टम को उपयोग में लाने के लिए यूजर्स को एक बैकडोर एंट्री देता है, यानी आप कंप्यूटर में है ना एक बैकडोर एंट्री से है ना घुस जाएं, ताकि है ना जो भी कंप्यूटर का मेन कंप्यूटर का जो उपयोग करता है यूजर है उसे पता ही ना चल पाए कि हमारे कंप्यूटर में किसी ने सेंध लगा ली है। ये सब चीज़ें इंटरनेट के माध्यम से होता है, है ना। तो चलिए ये तो ठीक लग रहा है, ये तो सही है। Some Trojan create the backdoor to give the malicious user access to the system, यानी कि बैकडोर की तरफ से भी सिस्टम में एक्सेस करने यानी उपयोग करना ट्रोजन का काम हो सकता है, ठीक है ना। मतलब इंटरनेट के माध्यम से आपके कंप्यूटर में कोई बैकडोर एंट्री ले रहा है, ऐसे समझ लो, घुसने की कोशिश कर रहा है, और जो कंप्यूटर का मेन यूजर उसे पता ही नहीं चल रहा ये बात, तो ये भी ठीक है। बाकी कह रहा है Trojan self replicate and infect the other file. क्या ट्रोजन सेल्फ रेप्लिकेट होता है भाई? तो देखो मैंने आपको पहले ही बताया कि वायरस और वॉर्म दोनों सेल्फ रेप्लिकेट होते हैं, बट ट्रोजन सेल्फ रेप्लिकेट नहीं होता। तो बेटा हमारा आंसर होगा यही ऑप्शन सी। चौथे को पढ़ो या ना पढ़ो, फिर भी पढ़ लेते हैं कि Trojan spread through the user interaction such as the opening an email attachment and downloading and executing a file from the internet. Trojan है ना, जैसे कोई ईमेल अटैचमेंट वगैरह के थ्रू भेजा जा सकता है, तो हाँ भेज सकते हैं, बट ये ध्यान रखना है कि ट्रोजन है ना कभी भी सेल्फ रेप्लिकेट नहीं होता, सेल्फ रेप्लिकेशन वाला काम नहीं करता, ये अपनी कॉपीज नहीं बनाता। ट्रोजन हॉर्स या ट्रोजन के लिए साफ कहा जाता है कि ये एक नॉन सेल्फ रेप्लिकेट प्रोग्राम या सॉफ्टवेयर होता है, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि ट्रोजन स्वयं को दोहराता है और अन्य फाइलों को संक्रमित करता है, ऐसा नहीं है, ठीक है।
कह रहा है the memory unit that communicate directly with the CPU is called dash memory, यानी वह मेमोरी यूनिट जो सीधे सीपीयू से संचार करती है उसे क्या कहा जाता है। वेरी सिंपल क्वेश्चन, यानी सीपीयू के साथ डायरेक्टली कौन सी मेमोरी जुड़ी होती है, तो आंसर है मेन मेमोरी, मुख्य memory. Option C is the right answer. ये मेन मेमोरी, मुख्य मेमोरी कौन सी है, that is RAM, random access memory. मैंने आपको पहले भी बताया कि सीपीयू डायरेक्टली डेटा रैम से फैच करता है और अगर वो रैम में ना मिले तब वो उसे कैशे मेमोरी में ढूँढने जाता है और वहां उसे मिल जाता है। अगला question, the instruction that is not to be executed immediately is placed in the dash. जिस निर्देश को तुरंत निष्पादित नहीं किया जाना है उसे डैश में रखा जाता है। जैसा कि मैं देख पा रहा हूं यहाँ पर रजिस्टर्स के नाम लिखे हुए हैं। रजिस्टर्स कहाँ होते हैं? सीपीयू के अंदर, तीसरे भाग में, मेमोरी यूनिट के अंदर, है ना, पहले भी बताया मैंने आपको। तो बेसिकली कह रहा है कि जिस निर्देश को तुरंत निष्पादित नहीं किया जाना चाहिए या नहीं किया जाना है तो उसे कहाँ रखा जाता है, तो बेटा उसे रखा जाता है that is IBR में। Option D is the right answer, instruction buffer register. ये ध्यान रखना कि इंस्ट्रक्शन बफर रजिस्टर को ही है ना एमडीआर यानी कि मेमोरी डाटा रजिस्टर और एमबीआर मेमोरी बफर रजिस्टर के नाम से भी जाना जाता है। इस बात को आप ऐसे समझ लो, जैसे ही सीपीयू के अंदर डेटा एंटर करता है सबसे पहले इसी रजिस्टर में स्टोर होता है। अगर इस क्वेश्चन की भाषा में यह कह दिया जाता कि किसी इंस्ट्रक्शन को तुरंत ही निष्पादन किया जाना है, यहाँ लिखा है निष्पादित नहीं किया जाना है और वहां लिखा होता है तुरंत ही कि निष्पादित किया जाना है, तब कौन से रजिस्टर में रखा जाता है, तो उसका आंसर होता है आईआर, इंस्ट्रक्शन रजिस्टर, या उसे करंट इंस्ट्रक्शन रजिस्टर भी कहा जाता है, जैसे कि यहाँ लिखा हुआ है। ये दो क्वेश्चन बन गए यहाँ पर, ठीक है जी। अगला क्वेश्चन देखिए, वीडियो ग्राफिक्स एरे कनेक्टर्स, जिसको वीजीए कनेक्टर्स भी कह सकते हैं, ठीक है। अगर आपके घर में कोई कंप्यूटर है, डेस्कटॉप कंप्यूटर, तो उसमें जो मॉनिटर और सिस्टम यूनिट के बीच में तार लगी होती है, सिस्टम यूनिट समझ गए, किसी डेस्कटॉप कंप्यूटर में साइड में खड़ा हुआ डब्बा जिसको सिस्टम यूनिट या कैबिनेट भी कहते हैं, उसमें और मॉनिटर स्क्रीन में जो बीच में तार लगी होती है उसे वीजीए केबल कहते हैं। तो उसी की बात चल रही है। कह रहा है video graphics array connectors are those which connect the monitor to the computer's video card and dash has dash and has dash holes, है ना। हिंदी में कहा जाएगा वीडियो ग्राफिक्स एरे कनेक्टर वे होते हैं जो मॉनिटर को कंप्यूटर के वीडियो कार्ड से जोड़ते हैं और इनमें कितने छेद होते हैं। तो बेटा ध्यान रखिए, जो वीजीए केबल होती है या वीजीए पोर्ट या कनेक्टर होता है उसमें टोटल पंद्रह पिन के ऑप्शन होते हैं या पंद्रह पिन होती हैं जिनके द्वारा डाटा स्थानांतरित होता है। तो पंद्रह पिन किसमें एंटर कर जाती हैं? पंद्रह होल में। भाई देखो सीधी सी बात है, अगर हम किसी भी कनेक्टर की बात करते हैं तो उसमें दो ही चीजें होंगी, एक तरफ पिन होंगी, एक तरफ होल्स होंगे, दोनों आपस में मर्ज हो जाएंगे, मैं कनेक्ट हो जाएंगे, तब जाके डाटा ट्रांसफर हो जाएगा, है नहीं? ठीक।
अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है which of the following is keyboard shortcut key to reload the current page in the Google search engine. Search engine में वर्तमान पेज को पुनः लोड करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कीबोर्ड शॉर्टकट की इस्तेमाल में लाया जाता है। इस बात को आप ऐसे समझ लीजिए, जैसे है ना आप कंप्यूटर में रिफ्रेश करते हो ना, तो इसी तरीके से ना किसी भी वेबसाइट के वेब पेज को भी रिफ्रेश किया जाता है, जिसको रीलोड भी कह दिया जाता है। और इसकी भी शॉर्टकट की सेम ही है जो कंप्यूटर में रिफ्रेश की होती है, that is function key F5। Actually क्या होता है ना, कई बार जब वेबसाइट के किसी वेब पेज को हम देख रहे होते हैं तो वहाँ पर कुछ चीज़ें स्टैटिक हो जाती हैं, रुक जाती हैं, ठीक है ना। तो उन स्टैटिक चीज़ों को ख़त्म करने के लिए जो नई चीज़ें आने वाली हैं वो आ नहीं रही हैं, उन्हें लाने के लिए वेब पेज को रीलोड या रिफ्रेश करना पड़ता है, और इसकी शॉर्टकट की F5 ही होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन में ये बोल रहा है कि which among the following keyboard shortcut key is used to insert the hyperlink for the shortcut text for the selected text in the Microsoft Word. Hindi में कहा जाएगा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में चयनित टेक्स्ट के लिए हाइपरलिंक सम्मिलित करने के लिए निम्नलिखित में से किस कीबोर्ड शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है। चलिए, तो मैं आपसे ये क्वेश्चन पूछ रहा था कि, और आपको ये क्वेश्चन समझा रहा था, एक बार फिर से पढ़ लेते हैं इसको कि which among the following keyboard shortcut key is used to insert the hyperlink for the selected text in Microsoft Word. यानी अगर आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में काम कर रहे हैं, एमएस वर्ड जिसे कहा जाता है, तो उसमें किसी चयनित टेक्स्ट के लिए हाइपरलिंक सम्मिलित करने के लिए निम्नलिखित में से किस शॉर्टकट की का इस्तेमाल किया जाता है। तो बेटा इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, यानी कि कंट्रोल प्लस के। अगर आप एमएस वर्ड में काम करते समय कंट्रोल प्लस के दबा देते हैं तो आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स खुलेगा और उस डायलॉग बॉक्स में आपको बेसिकली कई सारी चीज़ों को हाइपरलिंक बनाने के ऑप्शन दिए जाते हैं। जैसे किसी नए डॉक्यूमेंट को हाइपरलिंक बनाने का ऑप्शन मिलेगा, या किसी पहले से डॉक्यूमेंट को जो आप बना चुके हैं उसे भी हाइपरलिंक बना सकते हैं, या फिर है ना आप किसी web page, email ID, website, इनका भी हाइपरलिंक बना सकते हैं। ध्यान रखिएगा कि अगर आप किसी भी सेलेक्टेड टेक्स्ट को हाइपरलिंक बना रहे हैं या हाइपरलिंक बनता हुआ देख रहे हैं तो उसका टेक्स्ट का कलर ब्लू हो जाएगा और नीचे अंडरलाइन भी ब्लू होकर आ जाएगी, ब्लू अंडरलाइन। और ये भी ध्यान रखना कि अगर किसी हाई किसी भी अगर हाइपर लिंक पर जब माउस से है ना क्लिक करते हैं तो माउस पॉइंटर है ना हैंड की शेप बन जाता है, हाथ की शेप जैसा आ जाता है। ये बात हमें ध्यान रखनी है, ठीक है। और ये भी ध्यान रखना कि हाइपर लिंक पर अगर आप क्लिक करते हैं तो नॉर्मली माउस से क्लिक नहीं होगा एमएस वर्ड में, आपको कंट्रोल वाली की पहले दबानी पड़ेगी, फिर माउस से क्लिक करना पड़ेगा, तब जाके वो एक्टिवेट होगा।
अगला क्वेश्चन ये कह रहा है dash is the passage to connect two networks that may work on the different networking model. Hindi में कहा जाएगा दो नेटवर्क को जोड़ने का एक मार्ग है जो अलग अलग नेटवर्किंग मॉडल पर काम कर सकता है। देखो सिंपल सी भाषा इसकी ये है कि दो अलग अलग नेटवर्क हैं जो अलग अलग नेटवर्किंग मॉडल पर काम कर रहे हैं, उनको आपस में जोड़ना है तो किस डिवाइस की आवश्यकता पड़ेगी। तो बेटा इसका सही आंसर है that is gateway. ये ध्यान रखना कि दो अलग अलग नेटवर्क जो अलग अलग नेटवर्किंग मॉडल पर या अलग अलग प्रोटोकॉल्स पर काम करते हैं तो उनको हम गेटवे के द्वारा जोड़ सकते हैं। बट अगर दो अलग अलग नेटवर्क जो सेम समान प्रोटोकॉल्स पर काम करते हो, सेम नेटवर्किंग मॉडल पर काम करते हो, तो उनको ब्रिज के द्वारा जोड़ा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है dash cookies track you and expose your privacy. Hindi में कहा जाएगा डैश कुकीज जो आपको ट्रैक करती है और आपकी गोपनीयता को उजागर कर देती है, उसे क्या कहा जाता है। पहली बात तो ये समझते हैं कि कुकीज़ क्या होता है। देखो कुकीज़ है ना वेबसाइट के द्वारा बनाई जाती हैं। जैसे हम कोई वेबसाइट खोलते हैं ना तो उस वेबसाइट के द्वारा हमारे को एक फीचर दिया जाता है, हमारे कंप्यूटर में वेब ब्राउज़र को एक फीचर दिया जाता है कि उस वेबसाइट का जो सर्वर कंप्यूटर है ना उसकी इंफॉर्मेशन को हम अपने वेब ब्राउज़र में स्टोर कर सकते हैं फ्यूचर यूज़ के लिए। जैसे एक काम ये भी हो सकता है कि अगर कोई वेबसाइट हम खोल रहे हैं अभी, ठीक, तो उस वेबसाइट को खुलने में जितना समय लगा होगा, ठीक है, तो इसका मतलब ये होता है कि उस वेबसाइट तक हमारे कंप्यूटर से पहुंचने का जो रास्ता है उसकी इंफॉर्मेशन इकट्ठी कर ली गई है और उसमें एक समय लगा। पर जब नेक्स्ट टाइम हम उसी सर्वर कंप्यूटर से, उसी वेबसाइट के सर्वर कंप्यूटर से जब कनेक्ट होंगे ना, यानी हमारा कंप्यूटर कनेक्ट होगा तो जल्दी कनेक्ट हो जाएगा। जो समय लगा था पहले उससे जल्दी कनेक्ट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि पहले वाले कनेक्शन में सारी चीज़ें वेरीफाई होके आगे बढ़ रही होंगी, अब वो पहले से वेरीफाई हो चुकी हैं। तो अब नेक्स्ट टाइम है ना, अगर आप उस वेबसाइट के सर्वर कंप्यूटर से कनेक्ट होते हैं तो कम समय में ही आप कनेक्ट हो जाएंगे, मिनिमम समय में, ठीक है ना। तो ऐसे समझ लो कि हम जिस किसी वेबसाइट को खोलते हैं और उसके वेब सर्वर से हम कनेक्ट होते हैं तो उसकी इंफॉर्मेशन है ना हमारे कंप्यूटर के वेब ब्राउज़र के कुकीज़ में स्टोर कर दी जाती है। ये कुकीज़ का मीनिंग है। अब ये क्या कर रहा है, ऐसी कौन सी कुकीज़ होती हैं जो आप ही की है ना प्राइवेसी को है ना गो, आपकी गोपनीयता को, प्राइवेसी को के लिए खतरा बन रही है। तो कुकीज़ में भी कई तरीके की टाइप होते हैं, जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है persistent cookie, third party cookie, zombie और सेशन कुकी के नाम से। तो इनका इसका जो सही आंसर है वो बता देता हूँ पहले मैं आपको। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, यानी कि third party cookies. Third party cookies जो होती है ना, उन्हीं के द्वारा ऐसा हो सकता है कि हमारे ही कंप्यूटर की कोई इंफॉर्मेशन है ना लीक की जा रही हो, कहीं भेजी जा रही हो। हम तो सोच रहे हैं कि कुकीज़ है ना ठीक आ, एक किसी मतलब किसी सही पर्पस के लिए ना बन रही है हमारे वेब ब्राउज़र में, किसी सर्वर कंप्यूटर की कुकीज़ बन रही है, मतलब उसकी इन्फॉर्मेशन आ रही है, जबकि वो कुकीज़ के अंदर कुछ ऐसी प्रोग्रामिंग है जो हमारी प्राइवेसी को ही लीक कर रही है, है ना। तो उनको थर्ड पार्टी कुकी के नाम से बोल देता है। बाकी जैसे और ऑप्शन है सेशन। सेशन कुकी का मतलब बेसिकली ये होता है कि अगर किसी वेबसाइट या वेब, किसी सर्वर कंप्यूटर से आपका कंप्यूटर कनेक्ट हो गया तो जो कुकीज़ में इंफॉर्मेशन इकट्ठी हुई होगी वो वेब ब्राउजर के बंद होते ही डिलीट हो जाती है, अगर सेशन कुकीज़ की बात चल रही है तो। परसिस्टेंट कुकीज़ में क्या होता है, बेसिकली कुछ समय के लिए इंफॉर्मेशन को इकट्ठा करके रखा जाता है, फिर बाद में डिलीट हो जाएगी मान लो, है ना। थर्ड पार्टी कुकीज़ में जैसे कि मैंने बताया कि थर्ड पार्टी कुकीज़ में कुकीज़ का जो फंक्शन होता है वो हमारी ही गोपनीयता को, आ, हमारी प्राइवेसी को लीक करने की, एक्सपोज करने की कोशिश कर रहा होता है। ठीक है जी, आगे देखो, मैंने वो जॉम्बी इसलिए नहीं बताया था क्योंकि अगला क्वेश्चन हमारा जॉम्बी पर ही आधारित है। ये पढ़ लीजिए, ये कह रहा है कि some cookies are automatically recreated after a user has deleted them and these are called as dash cookies. यानी कुछ कुकीज उपयोगकर्ता द्वारा हटाए जाने के बाद भी स्वचालित रूप से पुनः बन जाती हैं जिन्हें डैश कहा जाता है। तो इसका सही आंसर है बेटा जॉम्बी कुकीज। जॉम्बी नाम की भी एक कुकीज होती हैं, इनके अंदर जो प्रोग्रामिंग है ना वो कुछ ऐसे की गई है कि अगर आप इन्हें डिलीट भी कर दोगे तो ये अपने आप ऑटो रिक्रिएट हो जाती है, ठीक है ना, तो उनको जॉम्बी कुकीज के नाम से बोल देते हैं। अगला question, which among the following device is also known as a visual display unit. यानी निम्नलिखित में से किसी निम्नलिखित में से किस डिवाइस को विजुअल डिस्प्ले यूनिट के नाम से जाना जाता है? वेरी सिंपल क्वेश्चन, मॉनिटर को ही कहते हैं। मॉनिटर को डिस्प्ले भी कह देते हैं या फिर वीडीयू यानी कि विजुअल डिस्प्ले यूनिट के नाम से भी बोल दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोल रहा है कि in web browser which of the following is responsible for the display displaying the web pages. Web browser में वेब पेजों को प्रदर्शित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उत्तरदायी होता है? अब पहली बात तो ये समझिए, जब हमारे सामने ना कोई वेबसाइट वेब पेजेस वगैरह खुलते हैं ना, तो ये खोले जा रहे होते हैं हमारे वेब ब्राउजर में। जैसे कि गूगल क्रोम एक वेब ब्राउजर है, तो हर एक वेब ब्राउजर के अंदर है ना एक सिस्टम होता है जिसे रेंडरिंग इंजन कहा जाता है, और रेंडरिंग इंजन ही बेसिकली जिम्मेदार होता है उन वेब पेजेस को हमारे सामने दिखाने के लिए वेब ब्राउजर में। तो क्या यहाँ पर रेंडरिंग इंजन लिखा हुआ है? Yes, option B is the right answer. Simple से याद कर लेना इस बात को कि हमारे किसी भी वेब ब्राउजर के अंदर रेंडरिंग इंजन ही जिम्मेदार होता है जिसकी वजह से हमारे सामने किसी वेबसाइट के वेब पेजेस खुल के आ रहे होते हैं। ठीक है, अगला question, which among the following ports is also known as line printer port. निम्नलिखित में से किस पोर्ट को लाइन प्रिंटर पोर्ट के नाम से भी जाना जाता है? देखो लाइन प्रिंटर पोर्ट कह दो या पैरेलल पोर्ट कह दो या फिर आप इसे एलपीटी यानी लाइन प्रिंट टर्मिनल के नाम से भी बोल सकते हैं। ये बेसिकली बात चल रही है प्रिंटर की। जब प्रिंटर को है ना पुराने समय में कंप्यूटर के साथ कनेक्ट किया जाता था तो लाइन प्रिंटर पोर्ट या फिर पैरेलल पोर्ट का इस्तेमाल करते थे या एलपीटी पोर्ट का इस्तेमाल किया जाता था, जिसमें टोटल है ना 25 पिन का कॉन्सेप्ट इस्तेमाल करते थे डाटा को स्थानांतरित करने के लिए, ट्रांसफर करने के लिए। आज के समय अगर आपके पास कोई प्रिंटर है, उसे अगर आप कंप्यूटर से कनेक्ट करना चाहते हैं तो वो यूएसबी केबल या यूएसबी पोर्ट के थ्रू कनेक्ट हो जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बेटा पैरेलल यानी कि समानांतर, ये सही आंसर है। और ध्यान रखना कि इस पैरेलल पोर्ट में टोटल कितने पिन का कॉन्सेप्ट इस्तेमाल में लाया जाता है डाटा को ट्रांसफर करने के लिए, 25 पिन्स का। ठीक है, बाकी ऑप्शन तो ठीक नहीं है।
नेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं, क्या कह रहा है क्वेश्चन में। बोला है कि dash viruses are embedded in the system's memory तो it can be reactivated if the original virus is deleted. Dash virus system की मेमोरी में एम्बेडेड होते हैं। एम्बेडेड का मतलब समझते हैं, मतलब फिक्स हो जाना, पूर्व निर्धारित हो जाना, बैठ जाना, है ना, फिक्स कर देना। तो एम्बेडेड होते हैं ताकि मूल वायरस को हटाने पर भी इसे फिर से सक्रिय किया जा सके। तो बेटा इसको याद रख लेना, इसे रेजिडेंट वायरस के नाम से बोला जाता है। ये हमारे कंप्यूटर की मेमोरी में फिक्स बैठ जाते हैं। रेजिडेंट का मतलब होता है ना घर बना लेना। जैसे आपको कोई, आपसे कोई बोले कि आपका रेजिडेंट एड्रेस क्या है, आपके घर का पता क्या है, तो ये क्या करता है, मेमोरी के अंदर घर बना लेते हैं रेजिडेंट वायरस। और अगर इनसे जुड़े हुए मूल वायरस को आप खत्म भी करते हैं, डिलीट करते हैं, तो ये उनको दोबारा से रिक्रिएट कर देते हैं, ठीक है ना। बाकी फाइल ऑप्शन हो नहीं सकता था। पॉलीमॉर्फिक भी एक वायरस होता है। पॉलीमॉर्फिक है ना एक वायरस है, ये बेसिकली क्या करता है, ये अपने म्यूटेंट बना लेता है, समझ में आ रहा है। जैसे कोरोना वायरस की अगर हम बात करें तो कोरोना वायरस ने ना अपने म्यूटेंट बना लिए थे ना, कुछ समय बाद फिर डेल्टा वायरस बन गया था, फिर ये वायरस वो वायरस बनते बनते जा रहे थे कोरोना वायरस के ही। तो ऐसे है ना कंप्यूटर में भी कुछ वायरसेस होते हैं जो अपनी कॉपीज बना लेते हैं बदल बदल कर, उनके कोड चेंज हो जाते हैं अंदर ही अंदर, तो उनको पॉलीमॉर्फिक वायरस कहते हैं। रूट किट, यहाँ पर रूल नहीं होगा, रूट होगा, रूट किट वायरस। ये वो वायरस होते हैं जैसे किसी दूर बैठे हुए रिमोट रिमोट लोकेशन पर बैठे हुए किसी व्यक्ति ने दूर से किसी कंप्यूटर को हैक कर लिया हो और उसमें वायरसेस वगैरह का इस्तेमाल किया गया हो, तो वो जो वायरस है ना इस्तेमाल में लाए जा रहे होते हैं उनको रूट किट वायरस बोल देते हैं। इनको बेसिकली रिमोट एक्सेस वायरस भी बोला जाता है या रिमोट लॉगिन वायरस कह देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है which among the following statement is incorrect about the secondary memory. Hindi में कहा जाएगा इनमें से कौन सा कथन सेकेंडरी मेमोरी के लिए गलत है। तो बाकी सारे स्टेटमेंट सही होंगे, एक गलत होगा बस, है ना। चलिए इंग्लिश वाले पोर्शन पे आ जाता है। कह रहा है it is known as the backup memory. हाँ, सेकेंडरी मेमोरी को आप बैकअप मेमोरी के लिए बैकअप मेमोरी के जैसे इस्तेमाल कर सकते हो। जैसे पेन ड्राइव है, मेमोरी कार्ड है या कोई एक्सटर्नल हार्ड डिस्क है, इनका इस्तेमाल एज अ बैकअप मेमोरी कर लो। जैसे आपके कंप्यूटर में कुछ फाइलें हैं, उन्हें आप हार्ड डिस्क में, पेन ड्राइव में या मतलब एक्सटर्नल हार्ड डिस्क में, पेन ड्राइव में या मेमोरी कार्ड में रख दो या सी डी डी में रख दो, वो बैकअप हो गए। ताकि अगर मुख्य कंप्यूटर में से वो फाइलें खत्म हो जाएं, डिलीट हो जाएं, तो एज अ बैकअप जो फाइलें हैं उनको आप इस्तेमाल में ला सको। तो ये तो ठीक है। फिर कह रहा है data is permanently stored even if power is switched off, यानी डाटा परमानेंटली स्टोर रहता है अगर पावर ऑफ कर भी दी जाए तो। हाँ, सेकेंडरी मेमोरी में कंप्यूटर की पावर बंद करने पर डाटा खुद से लॉस लॉस नहीं होता है। फिर कह रहा है कंप्यूटर में run without the secondary memory. हाँ ये भी सही है, सेकेंडरी मेमोरी अगर नहीं है तो भी कंप्यूटर को आप रन करा सकते हैं, क्योंकि कंप्यूटर को रन कराने के लिए प्राइमरी मेमोरी की आवश्यकता पड़ती है और वो होती है रैम और रोम दोनों बस। और ये लिखा है it is volatile memory, यही गलत हो गया, इसका मतलब यही आंसर हमारा सही है, क्योंकि गलत ही तो बताना था, इनकरेक्ट।
भाई सेकेंडरी मेमोरी वॉलेटाइल हो ही नहीं सकती, क्योंकि जब आप ये कह रहे हो कि कंप्यूटर की पावर बंद कर देने पर ये डाटा परमानेंटली स्टोर करती है अपने पास, तो फिर वॉलेटाइल कैसे हो सकती है? वॉलेटाइल का तो मतलब यही होता है ना कि कंप्यूटर की पावर बंद कर दी डाटा लॉस हो जाए। तो इसलिए ये वाला कथन हमारा सत्य है, सही है, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग गलत है, ठीक है, क्योंकि इनकरेक्ट बताना था हमको। अगले क्वेश्चन पे जाते हैं। देखो क्या बोल रहा है, कह रहा है dash memory is sometimes used to increase the speed of processing by making current programs and data available to the CPU at the rapid rate. यानी हिंदी में कहा जाएगा कि डैश मेमोरी का उपयोग कभी-कभी मौजूदा प्रोग्राम और डेटा को सीपीयू को तेज गति से उपलब्ध कराकर प्रोसेसिंग की गति बढ़ाने के लिए किया जाता है। बेटा देखो सीधी सी बात है, अगर हम अपने कंप्यूटर के सीपीयू को डाटा दे रहे हैं तो वो किससे मिलेगा? रैम से मिलेगा। बड़ी नॉर्मल प्रोसेस से चलता रहता है। बट अगर ये डाटा कैशे मेमोरी से अगर सीपीयू को मिले ना तो जल्दी मिल जाता है और जल्दी। पर प्रोसेस यही रहेगा कि सीपीयू डाटा पहले रैम में ढूंढेगा, नहीं मिलेगा तो कैशे में जाएगा, पर कैशे में मिल गया तो बहुत जल्दी एक्सेस हो जाता है सीपीयू के अंदर। तो इसलिए सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि cache memory. Which of the following statement about the quick access toolbar in MS Word 2010 is and are incorrect? यानी इनमें तीन स्टेटमेंट तो सही होंगे क्विक एक्सेस टूल बार के रिगार्डिंग। अब मैंने आपको पहले ही बताया अभी थोड़ी देर पहले कि quick access tool bar basically हमें एम एस वर्ड में दिखाई देता है। कहाँ पर दिखाई देता है? जैसे ये हमारा एम एस वर्ड एप्लीकेशन है, ठीक है बेटा, तो यहाँ सबसे ऊपर है ना आपको दिखाई देगा एक टाइटल बार, और टाइटल बार के यहीं इसी साइड में होता है वैसे यहीं पर क्विक एक्सेस टूल बार, ठीक है, जहाँ पर अंडू रीडू और सेव वगैरह के ऑप्शन होते हैं। फिर नीचे आता है मेन्यू बार, फिर नीचे आती है रिबन, फिर यहाँ नीचे स्टेटस बार होता है, यहाँ वर्टिकल स्क्रॉल बार या हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार, और बीच में आपका वर्किंग एरिया होता है जिसे पेज कहते हैं, ठीक है। इस तरीके से एम एस वर्ड में काम करते हैं ना। तो देखो कह रहा है the quick access tool bar has save, undo और redo button by default. Quick access tool bar में सेव, अंडू और रीडू ये बटन बाय डिफॉल्ट होता है, हाँ होते हैं, ये तो ठीक है भाई, ये तो सही है। दूसरा कह रहा है the quick access tool bar has cut, undo and redo button by default. Cut, cut by default नहीं होता। और देख लेते हैं, चलो ये कह रहा है कि you can place more button on the quick access tool bar, यानी आप और भी बटन ऐड कर सकते हैं क्विक एक्सेस टूल बार में, हाँ ये भी ठीक है, जरूरी नहीं है कि सेव अंडू रीडू ही तीन बटन ही हो, और भी बटन हो सकते हैं। फिर कह रहा है there is no option on the quick access tool bar for show below the ribbon. देखो इसका मीनिंग क्या है, इसका मीनिंग ये है कि जैसे क्विक एक्सेस टूल बार यहाँ दिख रहा है, अब देखो क्वेश्चन कहाँ से पूछ रहा था, ये एम एस वर्ड 2010 से पूछा जा रहा है इस वाले वर्जन से। तो इस वर्जन में बेसिकली क्या था बेटा, देखो इसमें क्या था ना, ये क्विक एक्सेस टूल बार को आप रिबन के नीचे यहाँ पे भी ला सकते हो, ये रिबन होती है ना, इसके नीचे यहाँ पे भी ला सकते थे, ये आपके पास ऑप्शन था।
ठीक है, तो यानी there is no, ये कह रहा है there is no option कि क्विक एक्सेस टूल बार को आप रिबन के नीचे ला पाओ, ला सकते थे, इसका मतलब ये ऑप्शन गलत है, आंसर हमारा ये सही होगा। अच्छा, हमें ना मतलब सारे स्टेटमेंट देखने हैं ना पहले तो, चलो इसे ऐसे समझते हैं फिर से एक बार। ये कह रहा है ना कि which of the following statement quick access tool bar के रिगार्डिंग कौन सा सही है कौन सा नहीं, कौन सा इनकरेक्ट है। इनकरेक्ट ही तो बताना था, केवल इनकरेक्ट बताना है आपको, है ना। तो ये तो ठीक था। और the quick access tool bar has cut, undo and redo buttons by default, नहीं ये नहीं होता, कट बाय डिफॉल्ट नहीं आता, ये नहीं आता। इसका मतलब ये हमारा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, ये इनकरेक्ट है। और you can place more button on the quick access tool bar, हाँ ये भी ठीक है। और ये कह रहा है there is no option कि आप रिबन के नीचे क्विक एक्सेस टूल बार को ला सको, नहीं ला सकते हैं, ये भी इनकरेक्ट है। तो इसका मतलब दो ऑप्शन या दो स्टेटमेंट हमारे इनकरेक्ट है यहाँ पर, और इनकरेक्ट ही तो बताना था हमको। तो क्यू और एस जहां पर लिखा हुआ देखना बेटा, क्यू और एस कहाँ लिखा है, ये रहा, ओनली क्यू एंड एस, ये ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। अब समझ में आ गया? तो बेटा मैं आपको एक बार फिर से बता दूं, देखो ये क्वेश्चन जैसे मैं देखकर समझ जा रहा हूं कि कौन सा ऑप्शन सही है कौन सा गलत है, ये आप भी है ना एकदम से देखते ही बता सकते हो जब आप एम एस ऑफिस जैसे टॉपिक को है ना बहुत डिटेल में अच्छे से पढ़ेंगे। और यही है ना हम पढ़ाते हैं अपने बैच के अंदर। अब ये बात ध्यान रखिए हमेशा कि जो आप एग्जाम देने जा रहे हो ना वो कोई आपका स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी का एग्जाम नहीं है जो आपको केवल पास करा देगा, ये आपके लिए एक सरकारी नौकरी दिलाने का एग्जाम है। अगर आप ये सोच के जाएंगे बेटा एग्ज़ाम देने कि मैं तो बहुत कम पढ़ के आया हूँ और ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लाऊंगा, तो ऐसा शायद मुश्किल ही होगा आपके साथ कि आप उस एग्ज़ाम को क्रैक कर पाएँ, है ना। क्योंकि आपको है ना अब जो एग्ज़ाम्स हो रहे हैं, जैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, उसके हिसाब से ज़्यादा ही पढ़ना पड़ेगा, तब जाके आपको एक सरकारी नौकरी मिलेगी, ठीक है। तो ये सब डिटेल में पढ़िए बैच के अंदर, तब जाके आपको देखते ही पता चल जाएगा कि क्या सही आंसर है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, ये कह रहा है dash is the oldest type of central processing unit, यानी डैश सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का सबसे पुराना प्रकार है। बेटा देखो इसका सही आंसर होना चाहिए that is single core, ये सही आंसर है। पहले क्या होता था, कोर वाला कॉन्सेप्ट नहीं आता था सीपीयू के अंदर, आज के समय कोर वाला कॉन्सेप्ट आता है। जैसे आज आपने सुना होगा जो सीपीयू या प्रोसेसर है या माइक्रो प्रोसेसर भी जिसे कहा जाता है, वो आजकल ऐसे नाम से आते हैं, dual core, quad core, octa core. Octa core तो आज के समय बहुत ज़्यादा फेमस ही है। तो इसका सिंपल सा मतलब होता है कि सीपीयू नाम की जो चिप है हमारे कंप्यूटर के अंदर, वो तो सिंगल एक ही है, बट उसके अंदर कोर बनी हुई है और हर एक कोर वैसे ही काम करती है जैसे सिंगल सीपीयू काम करता है। यानी कहने का मीनिंग ये हो गया कि सीपीयू संख्या में तो एक ही है, बट उसके कार्य करने की क्षमता आठ सीपीयू के बराबर है, इसीलिए उसको ऑक्टा कोर प्रोसेसर कहा जा रहा होता है, है ना। डुअल कोर है तो दो गुना ताकत है, दो गुना पावर है। क्वाड कोर है तो चार गुना पावर है। ट्रिपल कोर नहीं होता, है ना। तो जो शुरुआत में सीपीयू आते थे, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट या प्रोसेसर, उनमें सिंगल कोर का ही कॉन्सेप्ट होता था, ठीक है। सिंगल कोर कह दो या फिर कह दो कि कोर होता ही नहीं था, एक ही बात हो गई ना। कोर तो शुरू कहाँ से होंगे, डुअल कोर से, क्वाड कोर से, ऑक्टा कोर से। तो इसलिए क्या आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन पढ़ता है। इस क्वेश्चन में ये बोल रहा है कि which of the following is the match and match नहीं मैथ। क्वेश्चन में बोल रहा है which of the following is the math and trigonometry function available in M S Excel 365। M S Excel 365 में निम्नलिखित में से कौन सा गणित और त्रिकोणमितीय फंक्शन उपलब्ध है? Text function, ABS function, logical function, financial function. बेटा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा एबीएस फंक्शन। इस एबीएस फंक्शन का बेसिकली मतलब होता है एब्सोल्यूट फंक्शन, एब्सोल्यूट फंक्शन, ठीक है जी। और एब्सोल्यूट फंक्शन का मीनिंग आपको पता ही होगा, एब्सोल्यूट वैल्यू जिससे मिले आपको, यानी अगर आप कोई वैल्यू नेगेटिव में दो या पॉजिटिव में दो, आंसर पॉजिटिव ही आएगा, तो उसी को एब्सोल्यूट वैल्यू कहा जाता है। चलिए आगे देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि which among the following generation of computer use the technology of transistors for the first time. निम्नलिखित में से किस पीढ़ी के कंप्यूटर ने पहली बार ट्रांजिस्टर की तकनीक का इस्तेमाल किया? तो ये बात है ना हम सभी को पता होनी चाहिए कि ट्रांजिस्टर है ना कंप्यूटर की कौन सी जनरेशन से शुरू हुए थे। तो आंसर है that is second generation. First generation computer की किस पर बेस्ड है? वैक्यूम ट्यूब पर। सेकंड जनरेशन ट्रांजिस्टर पर, थर्ड जनरेशन आईसीज पर, चौथी जनरेशन वीएलएसआई पर, यानी कि very large scale integrated circuit पर, या जिसे माइक्रो प्रोसेसर भी कहा जाता है। और पांचवी जनरेशन यूएलएसआई पर, यानी कि अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन पर, या फिर एआई भी कह देते हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो आज की जो जनरेशन है ना कंप्यूटर की, वो पांचवी जनरेशन है और ये यूएलएसआई पर या एआई पर आधारित है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जिसको हिंदी में कृत्रिम बुद्धिमत्ता भी कहा जाता है। अगला question, which of the following option can be pressed to create a new email message in Gmail? Gmail में नया ईमेल संदेश बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस विकल्प को दबाया जा सकता है? तो बेटा देखो इसका सही आंसर होना चाहिए कंपोज, ठीक है जी। जब आप जीमेल पर जाएंगे ना, जीमेल पर जाएंगे और आप है ना कोई नया ईमेल मैसेज लिखना चाहते हैं, तो कंपोज नाम का ये ना एक बटन आता है, उस पर क्लिक करते ही है ना पूरा फॉर्मेट खुल के आ जाएगा कि अब आप कोई ईमेल मैसेज टाइप कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विच नहीं ईच सेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, each cell in the worksheet of M S Excel 365 is identified by a cell. M S Excel 365 की वर्कशीट में प्रत्येक सेल को एक सेल द्वारा पहचाना जाता है। अच्छा, प्रत्येक सेल को कैसे पहचाना जाता है, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। तो बेटा इसका सही आंसर हो जाएगा कलर, साइज, राउंडिंग और reference. References is the right answer. देखो हर एक सेल को एम एस एक्सेल की शीट में पहचानने के लिए क्या होता है, सेल रेफरेंस का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है जी। अगर आप सेल रेफरेंस शब्द नहीं यूज करना चाहते तो सेल एड्रेस कह दो, एक ही बात है।
जैसे कि किसी सेल का एड्रेस बेटा ए वन ज़ीरो ऐसा दे रखा है या ए टू दे रखा है, ऐसे बोल दीजिए, जिसमें पहले कॉलम की हेडिंग और बाद में रो का नंबर होगा। तो ये सेल रेफरेंस भी कहलाता है या फिर इसको सेल एड्रेस भी बोल देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये कह रहा है dash is the type of dedicated file storage device that provide the local area networks users with centralized consolidated disk storage through the standard ethernet connection. Dash एक प्रकार का समर्पित फाइल स्टोरेज डिवाइस है जो स्थानीय क्षेत्र नेटवर्क उपयोगकर्ताओं को मानक ईथरनेट कनेक्शन के माध्यम से केंद्रीकृत समेकित डिस्क स्टोरेज प्रदान करता है। देखो इसका सही आंसर होना चाहिए बेटा, पहली बात तो देखो नेटवर्क वगैरह की बात आ गई है, है ना, तो नेटवर्क की जब बात आएगी तो यहाँ पर नेटवर्क वाला ही ऑप्शन हमारा सही होगा। इसको बेसिकली नास या नेस भी बोल दीजिए, N A S, network attach storage के नाम से बोला जाता है। इसका सिंपल सा मीनिंग यही है कि आप है ना कोई नेटवर्क बनाइए, ये मान लीजिए कोई नेटवर्क है, ठीक है जी, और इस नेटवर्क में ना कोई सेंट्रलाइज स्टोरेज डिवाइस लगा दो और इसके आसपास जितने भी डिवाइसेज हैं वो सब इसी से कनेक्ट कर दो। अब इनको जब भी डाटा स्टोर करना हो तो यहाँ पर बीच में डाटा स्टोर कर लेंगे, इसी को बोलते हैं नेटवर्क अटैच स्टोरेज। अब यहाँ स्टोरेज के लिए कोई भी डिवाइस लगाई जा सकती है, बट इस पूरे कॉन्सेप्ट को है ना नेटवर्क अटैच स्टोरेज के नाम से बोला जाता है। एक बार फिर से देख लो, यहाँ कह रहा है ना सेंट्रलाइज डाटा स्टोर कराना है आपको, केंद्रीयकृत, केंद्रीयकृत ये रहा आपको ना किसी नेटवर्क में केंद्रीयकृत डाटा स्टोर कराना है, तो वहां बेसिकली कौन सी स्टोरेज डिवाइस का या कौन से स्टोरेज का है ना कॉन्सेप्ट इस्तेमाल में लाया जाता है, तो आंसर है इसका एनएएस। आगे देखिए, ये कह रहा है which among the following statement is incorrect, यानी कि इनमें से कौन सा कथन गलत है ये बताना है, ठीक है। एक बार हिंदी में भी देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है ये बताना है हमको, ठीक है। विंडोज एक्सप्लोरर की दाहिनी विंडो को नौवाहन फलक कहा जाता है। अब देखो हिंदी में जो शब्द होता है ना कंप्यूटर के, वो बहुत ज़्यादा टफ टाइप के होता है, तो इससे बेहतर ये होता है ना कि अंग्रेजी वाला जो स्टेटमेंट है वो आप पहले पढ़ लो, क्योंकि पेपर में इंग्लिश और हिंदी दोनों ही भाषा में लिखा हुआ आता है। वैसे तो आपको अगर इंग्लिश टफ लग रही है तो हिंदी में पढ़ लो, हिंदी टफ लग रही है तो इंग्लिश में पढ़ लो, ठीक है। चलो इससे पढ़ लेता है। ये कह रहा है the right window of Windows Explorer is called the navigation pane. Right window of Windows Explorer is called the navigation pane. अब देखो नेविगेशन पैन किसे कहते हैं मैं बताता हूँ। एक्चुअली है ना, जब आप विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम को ओपन करते हैं ना, और विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर फाइल एक्सप्लोरर को ओपन करते हैं, फाइल एक्सप्लोरर को ओपन करते हैं, ठीक है बेटा, तो आपको है ना यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड में ना यहाँ दिखाया जाता है सारे फाइल एंड फोल्डर के नाम। तो ये कहाँ होता है, लेफ्ट साइड में होता है। तो ये कह रहा है कि the right window of Windows Explorer is called the navigation pane. नहीं, ये गलत है भाई, मतलब इनकरेक्ट है, क्योंकि राइट में नहीं होता, लेफ्ट में होता है, वो बाईं तरफ होता है ना। आगे कह रहा है फ्रॉम द नेविगेशन पैन, ये जो नेविगेशन पैन अभी मैंने बनाकर दिखाया था, you can view your computers file and folder structure and access file and folder. हाँ ये करेक्ट है, यानी कि आप है ना अपने कंप्यूटर की फाइल एंड फोल्डर्स का जो पूरा स्ट्रक्चर है वो नेविगेशन पैन में देख सकते हो। हाँ देख सकते हैं। In the navigation pane there is a quick access area, यानी नेविगेशन पैन के द्वारा है ना आप जल्दी से किसी फाइल या फोल्डर पे पहुंच सकते हो। हाँ ये भी करेक्ट है। Navigation pane is to enable easier navigation through Windows Explorer, Explorer, यानी नेविगेशन पैन के द्वारा विंडोज एक्सप्लोरर में इधर उधर जाना, नेविगेशन करना आसान हो जाता है। हाँ ये भी करेक्ट है। तो इसका मतलब इनकरेक्ट केवल है ऑप्शन ए, ऑप्शन ए वाला हमारा इनकरेक्ट है, बाकी सारे सही है। ठीक है जी, चलो अब पढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है कि once dash has infected a substantial number of computer system and it generate the revenue either by displaying advertisement or using pay per click mechanism to charge its clients against the number of clicks on the their displayed ads. एक बार जब डैश ने पर्याप्त संख्या में कंप्यूटर सिस्टम को संक्रमित कर दिया है तो यह या तो विज्ञापन प्रदर्शित करके या अपने ग्राहकों से उनके प्रदर्शित विज्ञापनों पर क्लिक की संख्या के आधार पर शुल्क लेने के लिए प्रति क्लिक भुगतान तंत्र का उपयोग करके राजस्व उत्पन्न करता है। बड़ी डिफिकल्ट सी भाषा का इस्तेमाल किया गया है, भाषा को आसान बनाने का काम मेरा है। देखो यहाँ पर बेसिकली ये कहा जा रहा है कि ऐसा कौन सा वो सिस्टम यूज किया जाता है लोगों के द्वारा, ठीक है ना, जिसमें वो आपको कोई एडवर्टीजमेंट या विज्ञापन दिखाएंगे। अब या तो विज्ञापन दिखाने से वो पैसा कमा लेंगे, या फिर है ना ऐसा हो सकता है कि आपको विज्ञापन जबरदस्ती दिखाया जा रहा हो जिस पर आप गलती से क्लिक करो और क्लिक करने से वो पैसा कमा रहे हो। आजकल एडवर्टीजमेंट एक इतना बड़ा फील्ड है विज्ञापन कि हर तरीके से पैसा कमाया जा रहा है उस पर। कहीं पर आपको देखना है तो देखो, नहीं देखना तो अभी देखो, एडवर्टीजमेंट विज्ञापन तो देखना ही पड़ेगा, है ना। तो इस तरीके के सिस्टम को है ना बेसिकली एडवेयर के नाम से बोला जाता है। Option D is the right answer. जैसे कि मैं समझ ही गया था एडवर्टीजमेंट वाला शब्द आ गया है तो एडवेयर ही होगा। ये भी एक तरीके के मालवेयर ही होते हैं, जिसमें बस इतना दिमाग में रखना है आपको कि हमें जानबूझ के एडवर्टीजमेंट यानी विज्ञापन दिखाया जा रहा होता है बस, और जिसका ये है वो पैसे कमा रहे होता है।
देखा होगा आपने बहुत सारी वेबसाइट पर है ना, हम जो काम की चीज़ें देख रहे हैं वहीं पे बीच में ऐड आना शुरू हो जाते हैं, है ना। देखो कह रहा है which among the following keyboard shortcut is used to bookmark the current web page on the web browser. निम्नलिखित में से कौन सी कीबोर्ड शॉर्टकट की वेब ब्राउजर में वर्तमान वेब पेज को बुकमार्क करने के लिए उपयोग में लाई जाती है। ये बात पता है ना, किसी भी वेबसाइट के वेब पेज को आप बुकमार्क कर सकते हैं उस वेब पेज पर डायरेक्टली जाने के लिए। तो बुकमार्क है ना बेसिकली इस शॉर्टकट की के थ्रू बनाया जा सकता है कंट्रोल प्लस डी से। आप जैसे ही किसी वेब ब्राउजर में कंट्रोल प्लस डी दबाएंगे तो बुकमार्क का ऑप्शन आपके सामने खुल के आ जाता है। Next question, dash is also known as protocol converter. Dash को प्रोटोकॉल रूपांतरण के रूप में जाना जाता है। देखो लॉजिकल क्वेश्चन है, समझ में तभी आएगा जब आपने चीजों को पहले से समझ रखा होगा, सुन रखा होगा। देखो क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, प्रोटोकॉल कन्वर्टर के नाम से बोल रहे हैं, ठीक है ना, प्रोटोकॉल कन्वर्टर। देखो जैसे मान लीजिए अगर कोई सिस्टम है ये, है ना, और यहाँ पर कोई दूसरा सिस्टम है। अब इन दोनों सिस्टम को अगर आपस में कनेक्ट करना है यानी जोड़ना है, सिस्टम नहीं यहाँ पर नेटवर्क बोलिए वो ज़्यादा सही है। जैसे मान लीजिए अगर कोई यहाँ पर नेटवर्क है और एक नेटवर्क यहाँ पर है और इन दोनों नेटवर्क को आपस में जोड़ना है तो किससे जोड़ेंगे? तो आप बोलेंगे सर मैं आप ही ने तो बताया था पहले कि अगर दो अलग अलग नेटवर्क जो समान प्रोटोकॉल्स पर काम करते हैं उन्हें जोड़ने के लिए ब्रिज चाहिए, और अगर दो नेटवर्क जो अलग अलग प्रोटोकॉल्स पर काम करते हैं, डिफरेंट प्रोटोकॉल्स पर वर्क करते हैं, उनको जोड़ने के लिए हमें गेटवे चाहिए होता है। आप बोलेंगे चलो ये तो सर हमें पता ही है, बट ये प्रोटोकॉल कन्वर्टर का मतलब क्या है यहाँ पर? तो बेसिकली प्रोटोकॉल कन्वर्टर का मतलब ये है कि यहाँ पर अलग प्रोटोकॉल यानी कि डिफर प्रोटोकॉल का इस्तेमाल किया जा रहा होगा और यहाँ पर भी डिफर प्रोटोकॉल का इस्तेमाल किया जा रहा होगा, है ना। अलग अलग दोनों जगह प्रोटोकॉल्स हैं नहीं, तो बेसिकली यहाँ जो डेटा है ना उसको इधर समझाना है ना, क्योंकि ये नेटवर्क अलग प्रोटोकॉल्स पर काम कर रहा है, और यहाँ का डेटा इधर समझाना क्योंकि ये नेटवर्क भी अलग प्रोटोकॉल्स पर काम कर रहा है। तो उस केस में ये गेटवे बेसिकली क्या कर रहा है, प्रोटोकॉल कन्वर्टर का ही तो काम कर रहा है, है या नहीं भाई? इस प्रोटोकॉल से संबंधित जो डाटा होगा उसे यहाँ समझाना और यहाँ पर प्रोटोकॉल से संबंधित डाटा होगा उसे यहाँ समझाना। तो एक तरीके से बीच में कन्वर्टर का काम भी तो कर रहा है प्रोटोकॉल के बीच में, क्योंकि प्रोटोकॉल दोनों जगह अलग अलग हैं, इसलिए हमारा यहाँ आंसर हो जाएगा that is gateway. Is that clear और नॉट? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़ते हैं। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं, इस क्वेश्चन को भी पढ़ते हैं और देखते हैं कि इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा। 104 क्वेश्चन, इसमें कह रहा है dash are the rules that exist at several levels in a telecommunication connection, यानी डैश वे नियम है जो दूर संचार कनेक्शन में कई स्तरों पर मौजूद होते हैं।
मैंने आपको बोला ना पहले कि हमारे क्वेश्चन में ना कुछ पर्टिकुलर कीवर्ड्स होते हैं, उससे पता चल जाता है कि सही आंसर क्या होगा। जैसे कि टेलीकम्युनिकेशन कनेक्शन कह दो, इंटरनेट कनेक्शन कह दो, एक ही बात है। और वहां पर है ना रूल्स की बात चल रही है, वहां पर नियमों की बात चल रही है, नियम की। तो ये बात ध्यान रखना कि इंटरनेट नेटवर्किंग, टेलीकम्युनिकेशन सभी जगह जो सेट ऑफ रूल्स होते हैं, नियम्स होते हैं, उनको प्रोटोकॉल के नाम से जाना जाता है। ठीक है भाई, आगे देखो नेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़िए। ये बोल रहा है कि which of the following font effect is not available in the MS Word 2010 font dialog box. यानी निम्नलिखित में से कौन सा font effect MS Word 2010 font dialog box में उपलब्ध नहीं होता है। पहले तो ये ध्यान रखना कि फॉन्ट डायलॉग बॉक्स है ना ओपन कैसे होता है, तो आपको है ना एम एस वर्ड में कंट्रोल के साथ डी दबाना है, इससे आपके सामने फॉन्ट डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। फॉन्ट डायलॉग बॉक्स में बेसिकली फॉर्मेटिंग टूल्स होते हैं, जैसे अगर आप किसी भी शब्द के ऊपर एम एस वर्ड में bold, italic, underline, colour, font का साइज छोटा बड़ा, सुपर स्क्रिप्ट, सब स्क्रिप्ट, ये सब चीज़ें जब करते हैं ना तो ये सब चीज़ें फॉर्मेटिंग टूल कहलाती हैं। और ये फॉर्मेटिंग टूल आपको है ना एक बॉक्स के अंदर मिल जाएंगे जिसको फॉन्ट डायलॉग बॉक्स कहते हैं। तो इस फॉन्ट डायलॉग बॉक्स के अंदर बेसिकली फॉन्ट इफेक्ट्स होते हैं। अब जैसे यहाँ लिखा है ना सुपर स्क्रिप्ट, ये भी एक फॉन्ट इफेक्ट है। स्मॉल कैप, ये भी एक फॉन्ट इफेक्ट है। डबल स्ट्राइक थ्रू, ये भी एक फॉन्ट इफेक्ट है। बट इक्वलाइज कैरेक्टर हाइट, ये फॉन्ट इफेक्ट नहीं होता है। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। और भी कोई फॉन्ट इफेक्ट होते हैं? हाँ होते हैं, जैसे superscript, subscript, strike through, double strike through, emboss, engrave, है ना, स्मॉल कैप, ऑल कैप, ये ऐसे ढेर सारे फॉन्ट इफेक्ट होते हैं। ठीक है, चलिए आगे देखें। ये कह रहा है dash can either be malware or hardware. The main purpose of this malware is to record the keys pressed by the user on the keyboard. Dash या तो मालवेयर है या हार्डवेयर हो सकता है, और इस मालवेयर का मुख्य उद्देश्य कीबोर्ड पर उपयोगकर्ता द्वारा दबाए गए कुंजियों को रिकॉर्ड करना है। देखो सिंपल सा मीन समझ लो कि अगर आप है ना कीबोर्ड से कुछ भी प्रेस कर रहे हैं और इसे अगर कोई रिकॉर्ड कर रहा है, आप नहीं करना चाहते, कोई और रिकॉर्ड कर रहा है, तो उन्हें जनरली स्पाईवेयर कहा जाता है। जो आप इसे ऐसा समझा जाता है कि आपकी कोई जासूसी कर रहा है। और स्पाईवेयर के एग्जाम्पल में आता है एक नाम, that is की लॉगर। ये की लॉगर नाम के ना सॉफ्टवेयर्स हो सकता है, हार्डवेयर हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, जिसके द्वारा ना आप की जो कीबोर्ड टाइपिंग है उसको कहीं ना कहीं रिकॉर्ड कराया जा रहा होगा। जनरली कीबोर्ड टाइपिंग आप जो कर रहे होंगे ना तो आपके सामने जो फाइल होगी उसी पे तो होगा रिकॉर्ड, मतलब उसी पे ही टाइपिंग चल रही होगी, बट आपकी टाइपिंग को कोई और भी कहीं स्टोर करा रहा है कि आप जो लिख रहे हैं वो कहीं और भी स्टोर हो रही है, तो इसको जनरली स्पाईवेयर एक्टिविटी कहा जाता है। और स्पाईवेयर का एग्जाम्पल होता है की लॉगर, इसके द्वारा जनरली ये काम किया जाता है।
अगला question, dash port transmit one bit of byte at a time as a single stream of bits and it means for transmitting slow data over the long distance. यानी डैश एक पोर्ट एक बार में एक बाइट के एक बिट को बिट्स की एकल स्ट्रीम के रूप में संचालित करता है। यह लंबी दूरी पर धीमी गति से डेटा संचारित करने के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है। देखो बेटा, यहाँ पर बात चल रही है पोर्ट एंड कनेक्टर्स की, जिसके द्वारा डेटा को स्थानांतरित किया जाता है। तो ये ध्यान रखना, ये सीरियल पोर्ट या सीरियल कनेक्टर होते हैं जिसमें एक बार में एक ही बिट करके डाटा भेजा जाता है, एक एक बिट करके, और ये बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग होता है, बहुत धीमे धीमे डाटा जाता है, ठीक है ना। बाकी जैसे पैरेलल है, इसमें डेटा ज़्यादा मतलब ज़्यादा भेज सकते हैं एक ही समय पर। यूनिवर्सल सीरियल बस तो आज के समय हाई डाटा ट्रांसफ़र करने के लिए हाई स्पीड में इस्तेमाल में लाया जाता है, पर सीरियल वे में डेटा बहुत धीमे धीमे जाता है। Next question, dash which of the following is also known as flash drive. निम्न में से किसे फ्लैश ड्राइव के रूप में जाना जाता है? तो बेटा इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, यानी कि पेन ड्राइव को। देखो आपको पता होना चाहिए कि पेन ड्राइव को है ना एक और नाम से जाना जाता है, that is U S B F D. इसका पूरा नाम होता है या फुल फॉर्म होती है universal serial bus flash drive, ये भी बोलते हैं इसको। तो पेन ड्राइव है ना बेसिकली एक फ्लैश ड्राइव होती है। अब आप बोलेंगे सर फ्लैश ड्राइव क्या होती है? तो बेटा फ्लैश ड्राइव का सिंपल सा मतलब होता है फ्लैश मेमोरी से, और फ्लैश मेमोरी वो मेमोरी होती है जो flash double E P ROM memory पर आधारित है। मतलब डबल ई पी रोम अगर आपने नाम सुना हो, जिसको electrically erasable programmable read only memory कहा जाता है, उसी का एक आगे का पार्ट होता है flash double E P ROM, तो उसी को फ्लैश मेमोरी भी कह देते हैं। ये कह रहा है which of the following keyboard shortcut key is used to close a M S Word 365 document, यानी एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट को है ना आपको क्लोज करना है, बंद करना है, तो इसके लिए कौन सी शॉर्टकट की इस्तेमाल में लाई जाती है? तो बेटा इसका सही आंसर होगा ऑल्ट प्लस एफ फोर, यानी अगर आप ऑल्ट वाली की के साथ एफ फोर फंक्शन की दबा देंगे तो आपकी एम एस वर्ड एप्लीकेशन या एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट बंद हो जाएगा। ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है which among the following is incorrect about the cache memory, यानी कैशे मेमोरी के रिगार्डिंग इनमें से कौन सा कथन गलत है, ये बताना है आपको। तो पहले एक बार हिंदी में और देख लो। कैशे मेमोरी के रिगार्डिंग है ना कोई कथन है जो गलत है वो बताना है हमको, है ना। चलो पढ़ लेते हैं इसको। ये कह रहा है कि फर्स्ट ऑप्शन में it is slower than the main memory, main memory यानी रैम से स्लो होती है कैशे मेमोरी, नहीं फास्ट होती है, तो ये गलत है। और हमें क्या बताना है, इनकरेक्ट ही बताना है, तो शायद हमें आंसर मिल चुका है। चलो और भी देख लेते हैं। It keeps the program that can be run in the short amount of time, ये सही है, यानी कि कम समय के लिए डाटा को रखा जाता है कैशे मेमोरी में।
ये कह रहा है it act as a high speed buffer between CPU and main memory, यानी कि ये एक हाई स्पीड टेम्पररी मेमोरी या बफर भी कह सकते हैं जिसको के रूप में काम करता है सीपीयू और मेन मेमोरी यानी रैम के बीच में। हाँ ये बात भी सही है। और कह रहे हैं it store data in the temporary use, यानी कि अस्थायी उपयोग के लिए डाटा इसमें रखा जाता है, तो ये बात भी सही है। इसका मतलब हमें आंसर मिल चुका था ऑप्शन ए। क्या बोल रहा था, it is slower than the main memory, यानी कि रैम से स्लो होती है, नहीं फास्ट होती है, ये ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि which among the following keyboard shortcut key can be use to open Windows Explorer. ये शायद कई बार रिपीट हो गया क्वेश्चन। निम्नलिखित में से किस कीबोर्ड शॉर्टकट की का उपयोग विंडोज एक्सप्लोरर खोलने के लिए किया जाता है? Answer is window plus E का इस्तेमाल करता है। Next question, dash is a networking device that filters network traffic while connecting the multiple computers और कम्युनिकेटिंग डिवाइसेस। डैश एक नेटवर्किंग डिवाइस है जो कई कंप्यूटर्स या संचार उपकरणों को जोड़ते समय नेटवर्क ट्रैफिक को फिल्टर करता है। नेटवर्क ट्रैफिक को फिल्टर करके डाटा भेज रहा है। अच्छा, फिर तो इसका आंसर स्विच होगा। ठीक है, इसको समझा देता हूँ क्या मीनिंग है। कह रहा है ना नेटवर्किंग डिवाइस, तो ये सारी की सारी नेटवर्किंग डिवाइसेज ही हैं। जनरली स्विच, राउटर, रिपीटर तो है ही, डिस्ट्रीब्यूटर ये नहीं होगा, ये ऐसे लिख दिया है। तो networking device that filter the network traffic while connecting multiple computer और कम्युनिकेटिंग डिवाइस, मतलब इसका मीनिंग ये है, मैं समझा देता हूँ कि अगर मान लो बहुत सारे कंप्यूटर्स कनेक्टेड हैं नेटवर्क में, तो ये चेक करना कि किस कंप्यूटर का डाटा है, तब डाटा भेजेगा उस कंप्यूटर को, है ना। फिल्टर करने का मतलब यही होगा ना कि जिसको भेजना है उसी को भेजे, तो ये काम स्विच कर देता है। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि dash server act as a set of component accessible to the software developer through an API defined by the platform itself. यानी डैश सर्वर प्लेटफॉर्म द्वारा परिभाषित एपीआई के माध्यम से सॉफ्टवेयर डेवलपर के लिए सुलभ घटकों के एक सेट के रूप में कार्य करता है। यानी मोटा मोटा आप इसे ऐसे समझ लो कि यहाँ पर बेसिकली किसी सर्वर कंप्यूटर की बात चल रही है और वो सर्वर कंप्यूटर क्या कर रहा है, जो सॉफ्टवेयर डेवलपर होते हैं through an API defined by the platform itself. हाँ देखो इसका सही आंसर होगा बेटा application server, option A is the right answer. इसको आप ऐसे समझ लो कि कोई एक एप्लीकेशन सर्वर है, ये क्या है बेटा, एक एप्लीकेशन सर्वर है ना, और ये एप्लीकेशन सर्वर है ना बेसिकली जैसे मान लो ये कोई कंप्यूटर है, है ना, और ये एक अलग कंप्यूटर हो गया जो बैकएंड हो सकता है जहाँ पर डाटा स्टोर किया जा रहा हो, बैकएंड बोलते हैं इसको, ठीक है। तो बेसिकली इन दोनों के बीच में काम कर रहा होगा ये एप्लीकेशन सर्वर, मतलब किसी कंप्यूटर का डाटा है ना बीच में अपने पास से लेते हुए ये दे देगा किसी बैकएंड पर स्टोर करा देगा किसी डाटाबेस में, ठीक है ना। और अगर यहाँ ज़रूरत है तो डाटा उठाया भी जा सकता है। तो ये बीच में एप्लीकेशन सर्वर्स होते हैं जो इस काम को करने में हेल्प करते हैं, ठीक है जी। एक बार फिर से पढ़ लेते हैं, set of component accessible to the software developers and through an API defined by the platform itself.
ठीक है, ये एप्लीकेशन सर्वर ही आंसर होगा इसका। और बेसिकली यहाँ इस कंप्यूटर पे जो लोग काम कर रहे हैं ना, वो सॉफ्टवेयर डेवलपर होते हैं बेसिकली। आप और हम जैसे लोगों की बात नहीं चल रही यहाँ पर, ये ध्यान रखना कि आप और हम जैसे लोगों को तो यूजर कहा जाता है, यानी कि उपयोगकर्ता, जो नॉर्मल कंप्यूटर पर काम करते हैं ना। बट यहाँ जो ये बात कही जा रही है ना, सॉफ्टवेयर डेवलपर्स की की जा रही है, जो सॉफ्टवेयर वगैरह बनाते हैं, तो वो बीच में किसी ना किसी एप्लीकेशन सर्वर का इस्तेमाल करके डाटाबेस को एक्सेस कर रहे होते हैं, ये मीनिंग है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये कह रहा है dash is a contiguous contiguous program. कह रहा है dash is a contiguous program और code that attach itself to another piece of software and then reproduce itself when that software is run. एक संक्रामक प्रोग्राम या कोड है जो खुद को सॉफ्टवेयर के दूसरे भाग से जोड़ता है और फिर उस सॉफ्टवेयर को चलाने पर खुद को पुनः पेश करता है, ये बोल रहा है। तो पहली बात तो देखो बेटा, कीवर्ड क्या आ गया यहाँ पर, कीवर्ड आ गया इस पूरे क्वेश्चन में, दैट is reproduce itself. तो मैंने आपको बताया ही है, मालवेयर की बात चल रही है, रिप्रोड्यूस इटसेल्फ की अगर हम बात करें तो दो नाम आते हैं, वायरस और वॉर्म। वायरस नॉर्मल आंसर है या नॉर्मल केस में आएगा, और वॉर्म आएगा नेटवर्क के केस में। तो यहाँ पर कहीं पर नेटवर्किंग का या नेटवर्क का कोई कॉन्सेप्ट है नहीं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी वायरस। वायरस ही तो रिप्रोड्यूस इटसेल्फ करता है, वो किसी के साथ भी अटैच हो जाता है, किसी के साथ आगे बढ़ जाएगा, खराब करेगा सिस्टम को, है ना। अगला question, which among the following keyboard shortcut key open the properties for the selected item on the Windows 10 home screen? यानी बेसिकली अगर आप किसी भी है ना, कोई भी फाइल है या कोई भी फोल्डर है और उसकी प्रॉपर्टी चेक करना चाहते हैं, प्रॉपर्टी देखना चाहते हैं, प्रॉपर्टी समझ गए क्या होता है? प्रॉपर्टी का मीन आप ऐसे समझ लो जैसे कोई फाइल है उसका साइज क्या है, है ना, वो कितने कितनी बड़ी फाइल है, ये सब है ना अगर आपको पता करना है तो बेसिकली इसके लिए एक शॉर्टकट की का इस्तेमाल भी किया जा सकता है, और वो है बेटा ऑल्ट प्लस एंटर। आप है ना, option C is the right answer. आप है ना किसी भी फाइल या फोल्डर पर क्लिक करो और वहां पर ऑल्ट प्लस एंटर दबा दो तो अपने आप है ना प्रॉपर्टी खुल के आ जाएंगे। वैसे प्रॉपर्टीज खोलने के लिए काम किया जा सकता है किसी भी फाइल पर माउस से राइट क्लिक करना, तो आपके सामने एक लिस्ट खुल के आएगी जिसे कॉन्टेक्स्ट सेंसिटिव मेन्यू या कॉन्टेक्स्ट मेन्यू भी कहा जाता है, और उसमें सबसे लास्ट में प्रॉपर्टीज लिखा होगा, उस पर क्लिक कर दो और प्रॉपर्टीज खुल जाएंगे। अदरवाइज शॉर्टकट की यूज कर लो। Next question, which of the following shortcut key is used to quickly create a new या blank workbook in MS Excel 2010? MS Excel 2010 में नई और खाली वर्कबुक को जल्दी से बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है? बेटा इसका आंसर होना चाहिए कंट्रोल प्लस एन। आप जैसे ही कंट्रोल प्लस एन दबाएंगे एक नई वर्कबुक आपके सामने खुल जाएगी। एम एस वर्ड में नई डॉक्यूमेंट क्रिएट करने के लिए भी यही शॉर्टकट की है, और एम एस पावर पॉइंट में भी प्रेजेंटेशन फाइल बनानी है आपको नई, तो उसके लिए भी यही शॉर्टकट की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्या बोल रहे हैं? ये बोल रहा है कि dash is a reading device that read the printed text by scanning it character by character. Dash एक रीडिंग डिवाइस है जो प्रिंटेड टेक्स्ट को अक्षर दर अक्षर स्कैन करने करके पढ़ता है।
देखो बेटा इसमें सही आंसर होगा OCR, optical character reader है, इसमें शॉर्ट में OCR कहते हैं। इस टेक्नोलॉजी को बेसिकली डेवलप किया गया था हैंड राइटिंग रिकॉग्निशन के लिए, यानी कि अगर इंसानी लिखावट लिखी जा रही है तो उसे रीड करने की टेक्नोलॉजी को OCR कहते थे। पर आजकल जो OCR है ना उसका इस्तेमाल प्रिंटेड टेक्स्ट यानी किताब में जो प्रिंटेड टेक्स्ट होता है छपा हुआ उसे भी रीड करने के लिए किया जाता है, ठीक है। कह रहा है consider the following statement about the match function of MS Excel 2010। Hindi में पढ़ लीजिए पहले एक बार, इसे देख लीजिए फिर मैं इसको समझाता हूँ। देखो हमें पता है कि एक्सेल में ना फंक्शंस होते हैं ढेर सारे, और उनमें एक फंक्शन का नाम मैच फंक्शन भी होता है। वो किस तरीके से काम करता है वो हमें यहाँ पर बताना है, ठीक है। पहले मैं आपको सही आंसर बता दूँ यहाँ पर, फिर उसे समझा भी दूंगा कि कैसे काम करता है वो। देखो ये कह रहा है it searches for the specific item in the range of cells. Range of cells का मतलब क्या होता है बेटा पता है? जैसे कि सेल रेंज दे रखी है आपको A1 से लेकर A5 तक, ये होती है सेल रेंज या रेंज ऑफ सेल्स, यानी A1 से लेकर A5 तक सारे सेल को आप सेलेक्ट कर लो। And then returns the relative position of that item in the range, यानी इस रेंज में किसी भी आइटम की रिलेटिव पोजीशन को बताता है। तो बेटा ये आंसर है सही है, ठीक है। मैच फंक्शन बेसिकली पोजीशन को बताता है। फिर कह रहा है the match function syntax is match, यानी मैच फंक्शन जो है ना वो ऐसे ही लिखा जाता है, मैच के बाद लुकअप वैल्यू, फिर लुकअप एरे, फिर मैच टाइप। हाँ ये सही है, यानी क्यू ऑप्शन भी हमारा ठीक है। फिर कह रहा है all the arguments in the match function are required, यानी जितने भी आर्गूमेंट लिखे हुए हैं यहाँ पर, यानी लुकअप वैल्यू, लुकअप एरे और मैच टाइप, ये सभी की रिक्वायरमेंट पड़ती है हमको, हाँ सबकी पड़ेगी। तो इसका मतलब कौन से ऑप्शन सही है हमारे? All, P Q R is the right answer. सारे के सारे ऑप्शन हमारे, सारे के सारे स्टेटमेंट हमारे सही है यहाँ पर, ठीक है भाई, सभी पी क्यू आर सही है। और इसका मीनिंग क्या है वो मैं समझा देता हूँ। देखो एक्चुअली होता क्या है, जैसे मान लीजिए सपोज that कि कोई सेल एड्रेस है A1 जहाँ पर वैल्यू लिखी है 5, सेल एड्रेस A2 जहाँ पर वैल्यू लिखी है 10, और ये सेल एड्रेस है A3 जहाँ वैल्यू लिखी है 15, ऐसे लिखा हुआ है, ठीक है। अब आपने एक फंक्शन लगाया मैच, इक्वल टू का साइन लगा के आपने लिखा बेटा मैच, ठीक है। और इसके बाद आपको है ना वैल्यू देनी पड़ेगी, लुकअप वैल्यू, और मान लीजिए वो दे दिया आपने 10। फिर आपको लुकअप एरे लिखनी है तो आप लिख देंगे यहाँ पर A1 से लेकर A3, ठीक है, A1 से लेकर A3 में मैच करो, और यहाँ लिख दिया बेटा 0 और एंटर दबा दीजिए। तो जिस सेल में आपने ये फंक्शन लिखा होगा वहाँ पर है ना आंसर आ जाएगा बेटा 10 है ना, तो ये आंसर आ जाएगा that is 2, ये आ जाएगा। समझ में आ रहा है क्या मतलब है इसका? मीनिंग ये है ना कि जो नंबर आप मैच करा रहे हो, नंबर कौन सा मैच कराना है आपको 10, ये इस पूरी सीरीज में कौन सी स्थान पर है, कौन सी पोजीशन पर है, तो दूसरी पोजीशन पे ही तो है, तो दो आंसर आ जाएगा। समझ में आ गया? ऐसा भी हो सकता है अगर इक्वल टू का साइन लगाकर है ना हमने यहाँ पर मैच लिखा और अब यहाँ लिख दीजिए that is 13 और लिख दीजिए A1 से लेकर A3 में ये मैच करे और यहाँ लिख दीजिए that is 1, ठीक है, ऐसे एंटर कर दो। तो इसमें क्या होगा, बेसिकली थर्टीन को देखेगा ये, ये वन है ना, एक तरीके से आर्गूमेंट होता है बेसिकली कि जो आपको आंसर चाहिए वो इसके आधार पर आएगा, ठीक है। जीरो जो होता है ना वो एग्जैक्ट मैच पोजीशन के लिए होता है, ये ध्यान रखना, एग्जैक्ट मैच पोजीशन यानी कि दस आपको एग्जैक्टली दिख रहा है तभी आंसर देगा, और आंसर है टू। वन है ना, ये क्या करता है, जैसे थर्टीन आपने पूछा कि ये कौन सी पोजीशन पर है इस सीरीज में, है ना, तो थर्टीन तो है नहीं, फाइव टेन और फिफ्टीन लिखा हुआ है यहाँ पर, तो थर्टीन है ना जो वैल्यू है उससे छोटी वैल्यू थर्टीन आएगी यहाँ पर दस और पंद्रह के बीच में, तो थर्टीन से छोटी वैल्यू कौन सी है बेटा, दस। थर्टीन से छोटी वैल्यू कौन सी है, दस, है ना। तो ये दस की जो पोजीशन है वो दे देगा, यानी यहाँ पर भी आंसर कितना आ जाएगा, टू ही आंसर आ जाएगा। बट यहाँ पर थर्टीन लिखा है, यहाँ टेन लिखा है। वन जो आता है ना यहाँ पर आर्गूमेंट, इसका मीनिंग ये होता है कि ये जो वैल्यू आप मैच कराने की पूछ रहे हो ना, वो पूरी सीरीज में अगर नहीं दिख रहा तो उससे जस्ट छोटी वैल्यू जहां पर है वो आंसर दे देगा ये आपको, ठीक है, ये इसका मीनिंग है, ठीक है जी। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, वो हो गया था ना क्वेश्चन हमारा, हाँ पी क्यू आर सारे के सारे स्टेटमेंट सही थे। ये कह रहा है which among the following statements in is incorrect about the central processing unit. Hindi में कहा जाएगा सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के रिगार्डिंग इनमें से कौन सा कथन इनकरेक्ट है, यानी कि गलत है, ये पूछ रहा है। हिंदी में ही पढ़ लो एक बार इसको, एक बार हिंदी में पढ़ लीजिए इस क्वेश्चन को। चलिए इसको देख लेते हैं एक बार। ये कह रहा है कि which among the following statement is incorrect about the central processing unit, यानी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के रिगार्डिंग इनमें से कौन सा कथन गलत है, इनकरेक्ट है, ये हमें बताना है। एक एक करके पढ़ते हैं। कह रहा है control unit control the order in which instruction enter and leave the processor and how the instruction are executed. यानी कंट्रोल यूनिट बेसिकली हर एक इंस्ट्रक्शन जो आ रही है सीपीयू के अंदर या जा रही है उनके ऊपर कंट्रोल करने का काम करता है, तो आंसर है जी, तो ये तो सही है भाई, ये गलत नहीं है। कंट्रोल यूनिट बेसिकली हमारे सीपीयू का एक छोटा दिमाग समझ लीजिए। फिर कह रहा है अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट, यानी ALU is responsible for taking the input, converting into the signal and sorting it for further processing. गड़बड़ लग रही है। आगे देखो, arithmetic logic unit is also known as the mathematical brain of computer, ये सही है, यानी एएलयू को है ना कंप्यूटर का मैथमेटिकल ब्रेन के नाम से भी बोला जाता है। और फिर कह रहा है control unit directs and manages the operation sequences. Control unit है ना direct and manages the operation sequence, यानी जो भी सीपीयू के अंदर ऑपरेशंस हो रहे हैं उनको डायरेक्ट कर डायरेक्शन देता है, दिशा निर्देश देता है, प्रबंधन का कार्य करता है, तो आंसर है ये भी, ये भी ठीक है।
तो देखो तीन स्टेटमेंट तो सही हो गया हमारा, यही गलत है फिर। Arithmetic logic unit is responsible for taking the input, यानी इनपुट लेता है और उनको सिग्नल में बदल देता है, नहीं ये गलत है। तो जो इनकरेक्ट बताना है ना वो हमारा होगा option B, B is the right answer. समझ में आ गया सभी को? चलो अगला क्वेश्चन देखिए, which among the following register in the instruction cycle hold the last instruction fetch. आपको बताया था थोड़ी देर पहले एक क्वेश्चन कि जो सीपीयू के अंदर सबसे पहले इंस्ट्रक्शन आती है जिसको अभी प्रोसेसिंग के लिए आगे नहीं ले जा रहे, तो वो तो रखी जाती है आईबीआर या एमबीआर या एमडीआर रजिस्टर में, तीनों का मतलब सेम है। और जिस इंस्ट्रक्शन को बिल्कुल लेके जा रहे होते हैं कि अब इसकी प्रोसेसिंग हो रही है, होने जा रही है, तो उसको रखते हैं आईआर में। इसी आईआर को यानी इंस्ट्रक्शन रजिस्टर को सीआईआर यानी कि करंट इंस्ट्रक्शन रजिस्टर के नाम से भी बोला जाता है। ठीक है, देख रहा है in Gmail what do you use when you receive an mail and want to send the mail in response of the same mail and to the original sender only. Gmail में जब आप एक मेल प्राप्त करते हैं और उसी मेल के जवाब में आपको केवल मूल प्रेषक को मेल भेजना चाहते हैं तो आप क्या उपयोग करेंगे? देखो इसका सिंपल सा मीनिंग ये है कि अगर किसी की ईमेल आई आपके पास और आप उसी को ईमेल का रिप्लाई देना चाहते हैं, उसका जवाब देना चाहते हैं, तो कौन सा टूल इस्तेमाल में लाया जाता है? Answer is reply. केवल रिप्लाई वाले बटन पर क्लिक कर दो आप, है ना, फिर आपके सामने वो ऑप्शन खुल जाएगा कि आप क्या लिख कर भेजना चाहते हैं, क्या रिप्लाई देना चाहते हैं, फिर रिप्लाई कर दो। ठीक है जी। फॉरवर्ड वगैरह तो तब आता है जब आप एक ईमेल जो आपके पास आई है वो किसी और को भेजना चाहते हैं, आगे भेजना चाहते हैं, वो फॉरवर्ड होता है। ये कह रहा है which of the following is not a magnetic disc, निम्नलिखित में से कौन चुंबकीय डिस्क नहीं है? ये मैग्नेटिक डिस्क या चुंबकीय डिस्क हमारे कंप्यूटर की हार्ड डिस्क में लगी होती है। ठीक है, तो देखो डिस्क पैक ये भी एक मैग्नेटिक डिस्क का एग्जाम्पल है, विंचेस्टर डिस्क ये भी एक मैग्नेटिक डिस्क का उदाहरण है, और जिप डिस्क ये भी मैग्नेटिक डिस्क का उदाहरण है। डीवीडी है ना मैग्नेटिक डिस्क नहीं होती है, इसलिए यही हमारा सही आंसर होगा। और ये ध्यान रखिए कि डीवीडी है ना एक ऑप्टिकल डिस्क होती है जो लेजर लाइट के कॉन्सेप्ट पर काम करती है। सीडी, डीवीडी और बीआरडी ये तीनों ही ऑप्टिकल डिस्क होती हैं। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं, ये कह रहा है which of the following button are present in the quick access tool bar by default in MS Word 2010। ये तो आ चुका है पहले क्वेश्चन है ना, एमएस वर्ड 2010 में क्विक एक्सेस टूल बार में डिफॉल्ट रूप से निम्नलिखित में से कौन सा बटन मौजूद है? तो अंडू, रीडू और सेव ये होना चाहिए, सेव, अंडू, रीडू, ये रहा, option D is the right answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहा है which among the following statement is incorrect, यानी इनमें से कौन सा स्टेटमेंट गलत है ये बताना है। तो एक बार इसको ना हिंदी में भी पढ़ लो, ठीक है, फिर इसको समझते हैं क्या कह रहा है।
चलिए पढ़ लेते हैं इसको, हमें इनकरेक्ट बताना है ना। ये कह रहा है memory is required in the web server to downloading anything. Memory की आवश्यकता पड़ती है, memory is required in the web server, यानी जो वेब सर्वर होते हैं ये वो सर्वर कंप्यूटर होते हैं जहां पर हमारा डाटा रखा जाता है, ठीक है, और इंटरनेट के द्वारा इन वेब सर्वर से डाटा हमारे कंप्यूटर पर आता है। तो ये कह रहा है memory is required in the web server to downloading anything, मतलब memory is required in the web server ये तो समझ में आ रहा है, बट टू डाउनलोडिंग एनीथिंग ये क्या मतलब हुआ इसका? किसी चीज को डाउनलोड करने के लिए तो वेब सर्वर पर डाउनलोड क्यों करेंगे? वेब सर्वर तो डाटा रखा जाता है जिसे हम डाउनलोड करेंगे अपने कंप्यूटर पर। चलो और देखते हैं, कह रहा है uploading is the procedure for copying data from the device to the web server, यानी अगर हम अपनी डिवाइस से किसी वेब सर्वर पर डाटा डाल रहे हैं तो उसे अपलोडिंग कहा जाता है। हाँ ये तो ठीक है। फिर कह रहा है data travels from the user device to the web server while uploading, यानी कि अगर वही बात जो ऊपर लिखी है वही नीचे लिख दी है, data travel from the user device, यानी यूजर डिवाइस से अगर वेब सर्वर पर डाटा डाला जा रहा है तो उसे अपलोडिंग कहते हैं। हाँ ये भी ठीक है। और कह रहा है downloading is the procedure of copying file from the web server to machine, यानी अगर किसी वेब सर्वर से वेब सर्वर से हमारी मशीन यानी कंप्यूटर पे डाटा अगर लाया जा रहा है तो उसे डाउनलोडिंग कहते हैं। हाँ ये भी ठीक है। तो ये तीन स्टेटमेंट तो हमारे सही हो गए, तो एक स्टेटमेंट गलत हो गया और जो स्टेटमेंट गलत हुआ है वही हमारा सही आंसर होगा, क्योंकि हमें इनकरेक्ट बताना था। ठीक है बेटा, ये सही आंसर है। पढ़िए अगला क्वेश्चन, कह रहा है which of the following internet protocol specify how data is exactly नहीं एक्सचेंज। फिर से पढ़ देता हूं, which of the following internet protocol specifies how data is exchange over the internet and how it should be broken into IP packets. निम्नलिखित में से कौन सा इंटरनेट प्रोटोकॉल निर्दिष्ट करता है कि इंटरनेट पर डेटा का आदान प्रदान किया जाता है, कैसे किया जाता है और इसे आईपी पैकेट में कैसे तोड़ा जाना चाहिए। देखो सिंपल सी बात ध्यान रखना बेटा, ये बात आपको पता चल चुकी है कि इंटरनेट में डेटा हमारा पैकेट्स की फॉर्म में मूव करता है। अब उन पैकेट्स को बनाया किसके द्वारा जाता है, तो ये ध्यान रखना कि पैकेट्स को बनाया जाता है एक प्रोटोकॉल के द्वारा जिसे टीसीपी कहते हैं, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, और हर एक पैकेट पर एड्रेस डाला जाता है आईपी प्रोटोकॉल के द्वारा ताकि ये पैकेट्स करेक्ट डेस्टिनेशन यानी गंतव्य स्थान पर पहुंच पाएं। तो इसीलिए इन दोनों प्रोटोकॉल के कॉम्बिनेशन को इंटरनेट की स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल के नाम से भी बोला जाता है। क्या बोल देते हैं? स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल, यानी कि मानक प्रोटोकॉल भी कह देते हैं, मानक प्रोटोकॉल। समझ में आ गई बात? तो यहाँ पर है ना एड्रेस देने की बात तो चल नहीं रही, केवल ये बोल रहा है कि पैकेट किसके द्वारा बनाए बनाए जाते हैं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी कि टीसीपी के द्वारा। ठीक है, चलो अगला question, dash is a networking device that filters network traffic while connecting multiple computers और कम्युनिकेटिंग डिवाइसेस। डैश एक नेटवर्किंग डिवाइस है जो कई कंप्यूटर या संचार उपकरणों को जोड़ते समय नेटवर्क ट्रैफिक को फिल्टर करता है। ये तो अभी करा था हमने, आंसर is switch.
ये कह रहा है which of the following is not a Libre Office software suite program. निम्नलिखित में से कौन सा Libre Office software suite program नहीं है, ये क्वेश्चन पूछ रहा है ना। तो देखो आपको ये पता होना चाहिए कि बेसिकली लिब्रे ऑफिस ये क्या होता है। ये बेसिकली एक ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर होता है, यानी कि एक तो ये फ्री में आपको मिलेगा यूज़ करने को, पैसे कभी नहीं लिए जाएंगे इसके। और दूसरी बात है इसके लिए कि अगर ये आप जानना चाहते हैं कि बना कैसे तो वो भी जान सकते हैं, इसलिए इनको ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर कहा जाता है। तो इसमें अच्छा, जैसे एम एस ऑफिस है ना, वो ओपन सोर्स नहीं है, वो क्लोज सोर्स सॉफ्टवेयर है। तो क्लोज सोर्स सॉफ्टवेयर में एक तो पहली कंडीशन कि वो फ्री में नहीं मिलता, दूसरी बात कि वो, वो कैसे बना हुआ ये भी नहीं बताया जाएगा आपको, है ना। तो जैसे एम एस ऑफिस में एम एस वर्ड होता है ना, ऐसे यहाँ पर होता है लिब्रे ऑफिस राइटर, तो ये तो ठीक है। ऐसी एम एस ऑफिस में एम एस एक्सेल होता है, यहाँ पर होता है लिब्रे ऑफिस कैल्सी। और ऐसे ही एम एस ऑफिस में होता है पावर पॉइंट, यहाँ होता है लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस। तो यानी ये ऑप्शन हमारा सही है कि लिब्रे ऑफिस एक्सेल के नाम से कोई भी एप्लीकेशन मौजूद नहीं होती है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि which among the following is not a magnetic storage. निम्नलिखित में से कौन चुंबकीय भंडारण नहीं है, मैग्नेटिक स्टोरेज नहीं है, ये बताना है, ठीक है ना। तो मैग्नेटिक टेप तो होगा ही भाई, नाम में मैग्नेटिक है। फ्लॉपी ड्राइव या फ्लॉपी डिस्क मैग्नेटिक डिस्क ही होती है। विंचेस्टर डिस्क मैग्नेटिक डिस्क का उदाहरण है। यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा मेमोरी कार्ड, क्योंकि मेमोरी कार्ड है ना, मैग्नेटिक मेमोरी का एग्जाम्पल नहीं है, ये एक इलेक्ट्रिकल मेमोरी का एग्जाम्पल है। इसको इलेक्ट्रिकल मेमोरी यानी कि विद्युतीय मेमोरी के नाम से आप बोल सकते हैं। समझ में आ गया सभी को? चलिए, which among the following type of computer is also known as notebook. निम्नलिखित में से किस प्रकार के कंप्यूटर को नोटबुक के, के रूप में भी जाना जाता है? बेटा देखो इस क्वेश्चन का सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन ए, यानी कि माइक्रो कंप्यूटर, ठीक है ना। देखो आज के समय हम जो भी कंप्यूटर इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि लैपटॉप हो गया, डेस्कटॉप कंप्यूटर हो गया, टैबलेट हो गया, स्मार्टफोन इवन, या कोई साइंटिफिक कैलकुलेटर, इन सभी को माइक्रो कंप्यूटर ही कहा जाता है। ऐसे एक कंप्यूटर होता है नोटबुक, बिल्कुल लैपटॉप जैसा ही है, ठीक है ना। कई बार तो लैपटॉप और नोटबुक दोनों को सेम ही कह दिया जाता है, ठीक है, बट ये सब माइक्रो कंप्यूटर की कैटेगरी में आते हैं, ठीक है, तो ये बात ध्यान रखना। इसके बाद कह रहा है dash is the bit rate of available और consume information capacity express typically in metric multiples of bits per second. यानी डैश उपलब्ध या उपभोग की गई सूचना क्षमता की बिट रेट है जिसे आमतौर पर प्रति सेकंड बिट्स के मीट्रिक गुणकों के में व्यक्त किया जाता है। अच्छा देखो इसका सिंपल सा आंसर है, मैं बता दूं आपको, that is bandwidth, option D. Bandwidth क्या होता है? देखो बैंडविड्थ बेसिकली कहा जाता है एक बिट रेट को, एक दर को जो किसी नेटवर्क पर स्थानांतरित की जा रही है। इस बात को समझना, जैसे मान लो अब हम इंटरनेट कनेक्शन लेते हैं और इंटरनेट कनेक्शन में हमें ये बताया जाए कि आपकी जो अपलोडिंग और डाउनलोडिंग स्पीड है वो 100 Mbps की रहेगी, यानी 100 हंड्रेड एमबीपीएस, यानी कि 100 मेगाबिट्स पर सेकेंड। तो इसका सिंपल सा मीनिंग ये हुआ कि 100 मेगाबिट्स पर सेकंड की रफ्तार से जो हमें नेटवर्क से जोड़ा गया है उसमें डाटा आएगा या जाएगा। तो इसी को क्या बोल देते हैं, इसी को दर बोलते हैं, रेट बोलते हैं, यानी कि बैंडविड्थ। ये कह रहा है that hold the address of the active memory location, यानी डैश और सक्रिय मेमोरी स्थान का पता रखता है। ये बेटा रजिस्टर से ही पूछा जा रहा है क्वेश्चन, और एड्रेसेस है ना रजिस्टर में कहाँ स्टोर होते हैं, मेमोरी एड्रेस रजिस्टर में, एमएआर के अंदर। सीपीयू के अंदर सात रजिस्टर होता है ना, उन सातों रजिस्टर में एक रजिस्टर का नाम होता है एमएआर, मेमोरी एड्रेस रजिस्टर। तो सीपीयू के अंदर जो डेटा आ रहा होता है ना, उसका एड्रेस मेमोरी के अंदर क्या है वो रखा जाता है इस रजिस्टर के अंदर। सीपीयू को पता होना चाहिए ना कि जो डेटा अभी सीपीयू के पास आया है उसका वो मेमोरी की किस लोकेशन से आया है, किस एड्रेस से आया है, तो वो एमएआर के अंदर रखा होता है। ठीक, next question, which of the following shortcut key is used to select all cells of the current row in the MS Excel 2010 worksheet. MS Excel 2010 worksheet में वर्तमान पंक्ति की सभी कोशिकाओं को, अब देखो कोशिकाएं शब्द लिख दिया हिंदी में जबकि ये गलत है, यहाँ पर सेल ही आना चाहिए था, चलो कोई नहीं। इसका मीनिंग क्या है वो मैं समझा देता हूँ। देखो एक्चुअली क्या कह रहा है कि अगर आप एम एस एक्सेल में काम कर रहे हैं और आपको पूरे के पूरे कॉलम के अंदर आने वाले सेल को सेलेक्ट करना है तो क्या शॉर्टकट की यूज़ की जाए, या फिर है ना अगर आप किसी एक्सेल की शीट में पूरी की पूरी रो यानी पंक्ति में जितने सेल आ रहे हैं उनको अगर आप सेलेक्ट करना चाहते हैं तो इसके लिए क्या करना होगा आपको। तो बेसिकली यहाँ पर रो की पूछी है, मैं कॉलम की भी बता दूंगा आपको, ठीक है। रो यानी पंक्ति की पूछी है कि पंक्ति में जितने भी सेल्स हैं उन सभी को सेलेक्ट करना है। तो बेटा इसका सही आंसर हो जाएगा शिफ्ट के साथ स्पेस बार, ऑप्शन डी। और जो ये लिखा है ना कंट्रोल प्लस स्पेस बार, ये कॉलम के लिए होता है, ये होता है बेटा कॉलम्स के लिए, यानी किसी भी कॉलम में सारे के सारे सेल्स को अगर सेलेक्ट करना है तो आप वहां पर basically control plus space bar दबा दो किसी भी सेल पर क्लिक करके, किसी भी कॉलम के किसी भी सेल पर क्लिक करके। और अगर आप किसी भी रो यानी पंक्ति के किसी भी सेल पर क्लिक करके शिफ्ट प्लस स्पेस बार दबा देते हैं तो पूरी की पूरी रो सेलेक्ट हो जाती है, ठीक है। ये कह रहा है dash record everything you type on your PC in order to obtain your log in name, password and other sensitive information. यानी डैश आपके द्वारा आप अपने पीसी पर टाइप किए गई हर चीज को रिकॉर्ड करता है ताकि आपका लॉगिन नाम, पासवर्ड और अन्य संवेदनशील जानकारी प्राप्त की जा सके। देखो अभी इसी से रिलेटेड मैंने आपको बताया था की लॉगर, यानी आप जो टाइप कर रहे हैं उसे अगर कहीं पर रिकॉर्ड करा जा रहा है, उसे कहीं पर स्टोर कराया जा रहा है, तो उन्हें जनरली स्पाईवेयर कहा जाता है। और स्पाईवेयर का उदाहरण होता है की लॉगर, यानी आप जो भी टाइप करेंगे वो कहीं ना कहीं स्टोर करा दिया जाएगा, फिर उसका मिसयूज भी किया जा सकता है।
ये कह रहा है crypto locker, crypto locker is a form of which of the following. ये क्रिप्टो लॉकर क्या है, निम्नलिखित में से किसका एक रूप है? बेटा ये ध्यान रखना, क्रिप्टो लॉकर है ना एक रैंसमवेयर होता है। रैंसमवेयर क्या होता है? रैंसमवेयर बेसिकली वो मालवेयर होते हैं, वो मैलिशियस प्रोग्राम या सॉफ्टवेयर होते हैं जो आपके कंप्यूटर में आ जाएंगे और आपके कंप्यूटर पर लॉक लगा देंगे और फिर बोलेंगे अगर आप इस लॉक को खोलना चाहते हैं तो हमें पैसे दीजिए, पैसे पे करो, तब जाके ये लॉक खुलेगा। रैंसम बेसिकली हिंदी में कहा जाता है फिरौती को, और फिरौती पैसे के लिए ही तो मांगी जाती है कि आप पैसे दे दो अपने बच्चे को छुड़ा लेना, तो उसी तरीके का यहाँ पर सिस्टम है। तो रैंसमवेयर का एक एग्जाम्पल है क्रिप्टो लॉकर के नाम से। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें कह रहा है which of the following is a web browser created and developed by the Microsoft, यानी निम्नलिखित में से माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के द्वारा जनरेट किया गया, बनाया गया वेब ब्राउजर का नाम बताइए। तो ये बात बेटा हमें पता होनी चाहिए कि माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने बनाया है एज के नाम से, इसका पूरा नाम होता है माइक्रोसॉफ्ट एज। तो ये आपको मिलता है विंडोज विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर, और विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर है ना ये माइक्रोसॉफ्ट एज नाम का वेब ब्राउजर लाया गया था विंडोज टेन में। और विंडो टेन से पहले है ना जो भी विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम के वर्जन या संस्करण थे उनमें इसी वेब ब्राउजर को, यानी इसके पिछले वाले वर्जन को इंटरनेट एक्सप्लोरर यानी आई ई के नाम से बोला जाता था। ये कह रहा है in M S Word three sixty five control plus E is the keyboard shortcut key. देखो बेटा control plus E shortcut key का इस्तेमाल किया जाता है एम एस वर्ड में सेंटर अलाइनमेंट के लिए। इसका मीनिंग ये होता है कि जो भी आप टेक्स्ट लिखेंगे ना उसको बिल्कुल बीचों बीच में लाना है आपको, या बीचों बीच में ही लिखना है आपको, तो सेंटर अलाइनमेंट के लिए यूज किया जाता है control plus E. Left alignment के लिए control plus L, right alignment के लिए कंट्रोल प्लस आर और जस्टिफाई अलाइनमेंट के लिए कंट्रोल प्लस जे का इस्तेमाल करते हैं। ये कह रहा है consider the following statement regarding line spacing of the paragraph in MS Word 2010 यानी 2010। लाइन स्पेसिंग के बारे में पूछ रहा है ना, कौन सा स्टेटमेंट सही है? पहले एक बार हिंदी में पढ़ लो आप, फिर मैं इसका आंसर बताता हूँ। देखो लाइन स्पेसिंग के बारे में बोल रहा है, पहले तो ये समझ लीजिए कि एमएस वर्ड में जब आप टाइपिंग करते हैं ना तो हर दो लाइनों के बीच में जो स्पेस होता है ये बेसिकली लाइन स्पेसिंग कहलाता है ना। तो कह रहा है line spacing determine the amount of vertical space between the line. Vertical space ही तो होता है ये ऊर्ध्वाधर स्पेस, तो ये स्टेटमेंट तो हमारा सही है। ठीक है, line spacing determine the amount of diagonal space, कोई तिरछा स्पेस डिटरमाइन करता है? नहीं, ये गलत है। क्यों गलत है? तो कौ, कौन सा सही हो गया हमारा? Option A is the right answer, यानी ओनली पी, क्योंकि लाइन स्पेसिंग में ना डायगोनल स्पेस थोड़ी कंसीडर करते हैं, केवल वर्टिकल स्पेस को कंसीडर किया जाता है।
ठीक है बेटा, अब आगे देखो, ये कह रहा है which one of the following folders is used to store deleted email, यानी निम्नलिखित में से कौन सा फोल्डर डिलीट किए गए ईमेल को स्टोर करने के लिए उपयोग में लाया जाता है। जब आप जीमेल वगैरह ओपन करते हैं ना तो वहां आपको एक फोल्डर मिलेगा जिसे ट्रैश कहते हैं। कई बार ट्रैश की जगह बिन भी लिखा हुआ आ सकता है। तो बेसिकली जो भी आप ईमेल वगैरह डिलीट करते हैं वो सब ट्रैश या बिन में चली जाती हैं। ठीक है, अगला question, which among the following ports is also called the mouse port, यानी निम्नलिखित में से किस पोर्ट को माउस पोर्ट के नाम से भी जाना जाता है। अभी थोड़ी देर पहले बताया था आपको, माउस और कीबोर्ड के लिए पहले P S by two port का इस्तेमाल किया जाता था, जिसमें टोटल छह पिन का इस्तेमाल करते थे डाटा को स्थानांतरित करने के लिए। ठीक है, personal system by two port कहते हैं इसको। ये कह रहा है dash displays the list of utility configure the computer system and install software and hardware. Dash उपयोगिता की एक सूची प्रदर्शित करता है, कंप्यूटर सिस्टम को कॉन्फ़िगर करता है और सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर इंस्टॉल करता है। देखो सिंपल सा आंसर है इसका, that is control panel. ये बात मैंने आपको पहले भी बताई थी कि कंट्रोल पैनल है ना विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर बेसिकली आपके कंप्यूटर की कंप्यूटर के सभी हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर की इंफॉर्मेशन को एक जगह रखता है। वहां से आप चेक कर सकते हैं कंट्रोल पैनल में जाके कि हमारे कंप्यूटर में कौन सा हार्डवेयर या कौन सा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया गया है, डाला गया है। अगला question, dash was the first browser to display the image images in line with text instead of displaying images in a separate window. यानी डैश पहला ब्राउजर था जो छवियों को एक अलग विंडो में प्रदर्शित करने की बजाय टेक्स्ट के साथ इनलाइन प्रदर्शित करता था। ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। देखो इसमें कुछ अलग नहीं है, मोटा मोटा यही पूछा जा रहा है कि कौन सा वेब ब्राउजर था जिसमें इमेज वगैरह ये सब चीज़ें दिखाई गई पहली बार, है ना। तो इसका आंसर होना चाहिए that is option B, यानी कि मोज़ेक। क्लियर है? मोज़ेक ही है ना, वो बेसिकली सबसे पहला वेब ब्राउजर था जिसमें इमेजेस वगैरह को दिखाया गया था। ठीक है, अच्छा पहला कौन सा वेब ब्राउजर था जिसमें केवल टेक्स्ट वगैरह दिखता था, केवल टेक्स्ट, कोई इमेज ग्राफिक्स वगैरह नहीं दिखती थी। तो इसका सही आंसर था that is या that was W W W, है ना, वर्ल्ड वाइड वेब। आप बोलेंगे वर्ल्ड वाइड वेब तो सर ग्लोबल नेटवर्क का नाम होता है, जैसे वेबसाइट में लिखा होता है W W W dot Facebook dot com. तो बेटा वर्ल्ड वाइड वेब अगर लिखा हो आपके सामने तो इसके दो मीनिंग हो सकते हैं। एक तो वर्ल्ड वाइड वेब के बीच में स्पेस अगर दे रखा है, वर्ल्ड फिर वाइड फिर वेब, स्पेस देकर, तो ये तो ग्लोबल नेटवर्क का नेम है जो ये दर्शाता है कि पूरी दुनिया एक ही नेटवर्क से कनेक्टेड है। और अगर वर्ल्ड वाइड वेब तीनों शब्दों को चिपका दिया जाए, कोई गैप ना हो, तो ये दुनिया का सबसे पहला वेब ब्राउजर है जिसमें पहली बार टेक्स्ट केवल दिखाई दिया, कोई इमेज नहीं, कोई ग्राफिक्स नहीं। ये टिम बर्नर्स ली के द्वारा बनाया गया था, जिसको फिर बाद में नाम चेंज करके नेक्सस कर दिया गया। और ऐसे ही ये सबसे पहला वेब ब्राउज़र था जिसमें इमेज वगैरह दिखाई दी आपको, मोज़ेक, और इसमें है ना आपको टेक्स्ट के साथ साथ इमेजेस दिखी। खैर इसका नाम भी चेंज करके बाद में नेटस्केप नेविगेटर कर दिया गया था।
आगे देखो, ये कह रहा है dash are the set of wires which carries a group of bits in the parallel and has the associated control scheme. It provides the communication path between the two or more devices of the computer system. Dash तारों का एक सेट है जो समानांतर में बिट्स के एक समूह को ले जाता है। इसको याद रखना समानांतर को, इसी से शायद हमें पता चल जाएगा आंसर क्या है, यानी पैरेलल शब्द से, है ना। इसमें एक संबंध नियंत्रण योजना होती है, यह कंप्यूटर सिस्टम के दो या अधिक उपकरणों के बीच में संसार संचार पथ प्रदान करता है। ऑप्शन क्या है? बसेस, कंट्रोल यूनिट, रजिस्टर और कैशे। देखो कैशे तो मेमोरी होती है, ये तो हो ही नहीं सकता। रजिस्टर भी एक स्टोरेज के लिए या मेमोरी के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है। कंट्रोल यूनिट का ये नहीं है, इसका सही आंसर होगा बसेस। एक बार फिर से देख लेते हैं क्वेश्चन। कह रहा है dash are the set of wires. अच्छा वायर भी था यहाँ पर। देखो ये ध्यान रखना कि हमारे कंप्यूटर में जो बसेज है ना वो दो फॉर्म में मौजूद हैं, दो रूप में देखी जाती हैं। एक तो मदरबोर्ड के ऊपर या किसी पीसीबी के ऊपर जो टेढ़ी मेढ़ी लाइनें आपको दिखती हैं वो बसेस कहलाती हैं, वो भी है ना डाटा को ट्रैवल करती हैं एक कंपोनेंट से दूसरे कंपोनेंट तक। या फिर जो कंप्यूटर के अंदर वायर यानी तार लगे होते हैं उनको भी बसेस बोल देते हैं, है ना। तो ये यही बोल रहा था कि एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस तक का डाटा भेजा जा रहा है तो किसके थ्रू भेजा जाएगा, बसेस के द्वारा। अगला क्वेश्चन ये कह रहा है what will be the function given below written in the M S Excel 2010, यानी एम एस एक्सेल 2010 में नीचे दिया गया फंक्शन क्या लौटाएगा। अच्छा देखो मैच वाला फंक्शन ही पूछ लिया यहाँ पर। देखो मैच लिखा है, इसके बाद लिखा है बारह ट्वेल्व, फिर ये हमें सीरीज दे दी है या फिर सेल रेफरेंस दे दिए हैं, और यहाँ क्या लिख दिया वन। वन का मतलब पता है आपको, समझाया था मैंने, अगर वन लिखा हुआ है तो इसका मीनिंग ये होता है कि जो वैल्यू आपको दी गई है अगर वो एग्जैक्ट उसकी एग्जैक्ट पोजीशन नहीं पता चल रही या नहीं दिख रही आपको, यानी जो बारह लिखा है ना वो इस रेंज में अगर नहीं है, एग्जैक्टली नहीं है, तो इससे जस्ट छोटे वाले की पोजीशन बता दो। बारह कहाँ पर आएगा, दस और तेरह के बीच में आएगा, तो बारह से जस्ट छोटा कौन है, दस। दस की पोजीशन क्या है सीरीज में, पहली, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ये आंसर है इसका, ठीक है। अगला क्वेश्चन ये कह रहा है which among the following statement is incorrect for input devices. एक बार हिंदी में पढ़ लो इसको, फिर इसको डिस्कस करते हैं। देखो ये कह रहा है which among the following statement is incorrect for input devices, यानी इनपुट डिवाइसेस जैसे कीबोर्ड, माउस इनपुट डिवाइस होती है, तो इनके रिगार्डिंग कोई कथन या स्टेटमेंट ऐसा है जो इनकरेक्ट है, गलत है। देखते हैं, इनपुट डिवाइसेस को पेरीफेरल डिवाइस के नाम से बोला जाता है, तो आंसर है जी हाँ बोलते हैं। पेरीफेरल डिवाइस का सिंपल सा मतलब होता है वो डिवाइसेस जो कंप्यूटर सिस्टम में बाहर से कनेक्ट की जा रही हो। तो इनपुट डिवाइस जैसे कीबोर्ड और माउस जैसी डिवाइसेस बाहर से कनेक्ट होती हैं, हाँ। Input devices accept the user data, input device user data को एक्सेप्ट करती हैं।
अच्छा आगे देखो, input device help the computer in receiving data. अच्छा आगे देखो, optical mark reader is an input device, हाँ ये भी सही है। ऑप्टिकल मार्क रीडर जिसे ओएमआर कहा जाता है, ओएमआर डिवाइस, वो एक इनपुट डिवाइस है, हाँ इनपुट डिवाइस होती है। अब दो ऑप्शन है हमारे पास, input device accept the user data या input device is help computer in receiving data. तो इनपुट डिवाइसेस का इस्तेमाल है ना कंप्यूटर को डाटा देने के लिए तो किया जा रहा है ना भाई। अगर मैं कंप्यूटर को डाटा देना चाहता हूँ, कुछ टेक्स्ट लिख कर देना चाहता हूँ, कोई नंबर लिख कर देना चाहता हूँ, तो इसमें इनपुट डिवाइस बीच में काम करेगी ना। तो इनपुट डिवाइस हेल्प कर रही है ताकि डाटा कंप्यूटर तक दिया जा सके। तो input device help computer in receiving data, data को रिसीव करने में हेल्प करती है। तो यही हो गया सही हमारा। बाकी यहाँ लिखा है input devices accept user data. देखो देखने में तो ये भी ठीक ही लग रहा है वैसे कि इनपुट डिवाइस है ना यूजर से डाटा को एक्सेप्ट करती है। अगर इस ऑप्शन में ना ऐसे लिखा होता है user device, input device user से डाटा लेकर कंप्यूटर को देती है, तो ये ज़्यादा बेटर होता है। अब यहाँ क्या लिखा है, यूजर से है ना डाटा को ले रही है, बस इनपुट ले रही है, इनपुट डिवाइसेस यूजर से डाटा ले रही है, फिर क्या कर रही है उसका, तो ये भी तो क्लियर करना चाहिए था ना। तो या तो कुछ मिस्टेक हुई है, हो सकता एग्जैक्टली अगर यही लाइनें लिखी हुई आई थी SSC के एग्जाम में तो उन्होंने मिस्टेक करी है, या कोई टाइपिंग मिस्टेक हो सकती है, समझ रहे हैं ना भाई। एक बार फिर से समझ लो कि input devices accept the user data, भाई इनपुट डिवाइस यूजर के डाटा को एक्सेप्ट करती है, ये कहना चाह रहा है। तो एक्सेप्ट करती हैं तो उसे क्या, किस लिए एक्सेप्ट कर रही हैं, आगे कुछ देने के लिए ना, तो कथन या स्टेटमेंट तो पूरा लिखना चाहिए हमें, ठीक है। ये तो चलो ठीक लग रहा है ना, input devices help the computer in receiving data, यानी इनपुट डिवाइसेस कंप्यूटर में डाटा रिसीव करने के लिए हेल्प करती है, तो ठीक है। जैसे मैं मान लो कंप्यूटर को डेटा लिख के देना चाहता हूँ तो इनपुट डिवाइस के थ्रू दे दूंगा। चलो कुछ मिस्टेक होगी इसमें ना। आगे देखो, कह रहा है which among the following statement is incorrect, यानी कि इनमें से कोई एक ऐसा कथन है जो गलत है। एक बार हिंदी में पढ़ लो पहले, फिर मैं इंग्लिश में देखकर आपको बताता हूँ। एक्चुअली पता है मैं इंग्लिश वाले सेक्शन को इसलिए एक्सप्लेन कर देता हूँ क्योंकि इंग्लिश है ना वाला जो सेक्शन होता है ना, उसमें शब्दों को देखकर, इंग्लिश स्टेटमेंट को देखकर ईजिली समझ में आ जाता है। हिंदी वाले स्टेटमेंट में ना हिंदी बहुत ज़्यादा टफ लिखी हुई आती कई बार समझ नहीं आता कि क्या पूछ रहा है। खैर आप चिंता मत कीजिएगा, आपके तो पेपर में जब आप पेपर में क्वेश्चन देखेंगे तो हिंदी और इंग्लिश दोनों ही भाषा में लिखा हुआ आएगा, तो आपको जो सही लगे आप उसमें पढ़ के आंसर दे दीजिए, ठीक है भाई। देखो ये कह रहा है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, यानी गलत बताना है। ये कह रहा है a magnetic tape consist of vertical column called frame. एक मैग्नेटिक टेप की बात कर रहा है, चुंबकीय टेप की, और उसमें जो वर्टिकल कॉलम्स होते हैं, जैसे ये मान लो कोई मैग्नेटिक टेप है, इसमें जो वर्टिकल कॉलम्स होते हैं उनको फ्रेम कहा जाता है। हाँ ये तो सही है।
एक magnetic tape consist of horizontal rows called the channel और ट्रैक, यानी कि अगर कोई मैग्नेटिक टेप है और उसमें आपको है ना ऐसे चैनल दिखाई दे रहे हैं जो कि हॉरिजॉन्टल रो की फॉर्म में है, तो उनको चैनल या ट्रैक कहते हैं। हाँ ये भी ठीक है। ये कह रहा है magnetic tape drivers are not suitable for storage of data that need to be access randomly. Randomly नहीं आना चाहिए था ये शब्द। मतलब देखो एक मैं आपको बताता हूँ, जो मैग्नेटिक टेप होती है ना उसके अंदर डाटा को एक्सेस करने का जो तरीका है ना वो सीक्वेंशियली होता है। मतलब डाटा को अगर डाल रहे हैं तो वो भी एक एक सीक्वेंस में ही डाला जाएगा, और जब रीड करना होगा यानी निकाला जाना होगा डाटा तो वो भी सीक्वेंस से ही निकाला जाएगा। तो मैग्नेटिक टेप के केस में ना रीड और राइट ऑपरेशन यानी डेटा को डाला जाना निकाला जाना, राइट का मतलब डाला जाना, रीड का मतलब निकाला जाना, ये दोनों ही सीक्वेंस में होते हैं, रैंडमली हो ही नहीं सकता। तो यही हमारा इनकरेक्ट होगा। बाकी चौथा क्या कह रहा है, ये कह रहा है there is no addressing in the magnetic tape. जब सब कुछ एड्रेस, जब सारे के साम, सारे के सारे काम सीक्वेंस में होंगे तो फिर एड्रेसिंग की क्या जरूरत पड़ रही है, तो ये भी हमारा करेक्ट है। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। सही है ना। ये ध्यान रखना कि जब अगर हम है ना किसी जगह सारे काम को सीक्वेंस में कर रहे हैं तो फिर एड्रेस की क्या जरूरत पड़ रही है। ये वैसे समझ लो जैसे बैंक में ना लोग पैसा जमा करने या निकालने गए हैं, उन्होंने है ना किसी काउंटर पर किसी खिड़की पर अपने आप ही लाइन लगा ली है, सीक्वेंस में खड़े हो गए हैं सारे लोग, तो फिर उन्हें टोकन देने की क्या जरूरत है। ऐसा ना बहुत बैंक की जो बहुत बड़ी बड़ी ब्रांच होती हैं वहाँ कई बार लोगों को टोकन दे दिया जाता है, कहता है बैठ जाओ कहीं जहाँ जगह मिले, जब टोकन नंबर बोले तब आना। तो ये तभी तो दिया जाता है जब कोई सीक्वेंस में नहीं लगा हुआ है, कहीं भी बैठा हुआ है, तब टोकन नंबर है, अपना नंबर सुनेगा आ जाएगा। और जब सारे लोग लाइन से ही खड़े हुए हैं, सीक्वेंस में खड़े हुए हैं, तो वो फिर उन्हें टोकन देने की या कोई नंबर देने की या कोई एड्रेसिंग देने की क्या जरूरत पड़ रही है। तो मैग्नेटिक टेप में किसी भी प्रकार की एड्रेसिंग का इस्तेमाल नहीं होता है। समझ आ गया बेटा? चलिए, तो ये है ना जो क्वेश्चन मैंने आपको समझाए वो आपको है ना क्लियरली समझ में आ गए होंगे। ठीक है जी। तो देखिए ये जो जितने भी क्वेश्चंस मैंने आपको समझाए आज के सेशन में, ये सारे क्वेश्चन है ना ssc में पूछे गए क्वेश्चन है। सी एच सी एच एस एल का एग्जाम हो, सी जी एल का एग्जाम हो, सभी ssc के एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन थे जो मैंने आपको समझाए। और I hope so, मैं आशा करता हूँ कि आपको क्लियरली समझ में आए भी होंगे। बाकी एक बात मैं फिर से बोलूँगा आप सभी लोगों को, देखो क्वेश्चन प्रैक्टिस करना ये तभी है ना फ़ायदेमंद होता है ना जब आपने प्रॉपर तरीके से पहले सब कुछ पढ़ रखा हो। अब कोई सब्जेक्ट आप पढ़ने जा रहे हैं, कोई टॉपिक आप पढ़ने जा रहे हैं, सीधे एमसीक्यूज थोड़ी कर सकते हो उसके, उसकी थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट को जानना भी तो ज़रूरत होता है, ज़रूरी होता है। तो इसलिए ना हमारी जो लेटेस्ट और लाइव क्लासेस हैं उनको आप ज्वाइन कीजिए ताकि आपको है ना ये सब पॉइंट्स पता चलें, जिसमें जिसके चैप्टर्स के थ्रू, टॉपिक्स के थ्रू आपको ये सारी बातें पता चल जाएंगी। फिर आप एमसीक्यूज प्रैक्टिस करेंगे तो डेफिनेटली आपके आंसर्स ज़रूर आएंगे, है ना, सही होंगे आंसर्स। तो लेटेस्ट लाइव बैचेस को ज्वाइन कीजिए। और फिर भी मैं लास्ट में जाते आते यही बोलूँगा कि अगर कोई दिक्कत, डाउट, परेशानी हो तो आप मुझे व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। एंड मेरा व्हाट्सअप नंबर है eight double four double eight three two nine eight seven. ठीक है, तो मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में और फिर कभी एम एस, फिर कभी है ना इस कंप्यूटर के एम सी क्यूज़ को प्रैक्टिस करेंगे और क्लासेस में। ठीक है, थ्योरी ज़रूर पढ़िए एक बार पहले, ये मैं सभी को रिकमेंडेशन दूंगा, रिकमेंड करूंगा कि थ्योरी पढ़िए, थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट सुनेंगे, पढ़ेंगे, जानेंगे, तभी है ना एमसीक्यूज आपको क्लियरली समझ में आएंगे और आप उनके आंसर भी दे पाएंगे। तो मिलेंगे जल्दी ही फिर से किसी सेशन में, तब तक के लिए नमस्कार सभी को, जय हिंद, वंदे मातरम।